Hi everyone, in this video we are going to discuss upon very much important topic that is organic chemistry basic foundation class. So before starting organic chemistry मैं चाहता हूँ कि ये चीज़ आप देख लो, ठीक है। एज ये FOUNDATION CLASS है, this is for 11th standard, 12th standard, NEET और JEE aspirants और फर्दर आप BSc, MSc, UPSC, SSC, CGL किसी भी की तैयारी कर रहे हो, आपको ये FOUNDATION CLASS should be require. क्यों? क्योंकि आपको FOUNDATION बनाना है। This is the class from which आप ये सारे चीज़ों को अगर कंसिडर कर लेते हो देन आप कोई भी रिएक्शन को सॉल्व करने के लिए इजीली कैपेबल रहोगे। यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि Get a Reaction हमारा टेलीग्राम पे चैनल है, आप वहाँ पे ज्वाइन हो सकते हो। इस लेक्चर का पीडीएफ भी वहाँ से आप ज्वाइन करके डाउनलोड कर सकते हो। Hand written note, previous year questions और बहुत सारे पीडीएफ्स वहाँ पे अवेलेबल हैं। सो ट्राई करना Get a Reaction टेलीग्राम पे, आप वहाँ से हमें सर्च करके ज्वाइन कर सकते
ये स्टार्ट करते हैं हम लोग कार्बन की कहानी। ये पूरी कहानी चलने वाली है। यहाँ पे मैं बेसिक FOUNDATION आपको करा रहा हूँ। प्लीज़ इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा that if you are watching this video, आपका इंटेंशन जो होना चाहिए वो ये होना चाहिए कि मुझे कैसे भी करके कोई भी लेवल का, if you are in 11th standard, 12th standard, NEET और JEE, कोई भी चीज़ के लिए आप प्रिपरेशंस कर रहे हो और फर्दर आप बीएससी लेवल पे हो, एमएससी लेवल पे हो, इस वीडियो को देख सकते हो। एज फ्यूचर में जब भी आप organic chemistry को पढ़ोगे ये बेसिक FOUNDATION आपको काम आएगा। इतने डिटेल में मैं एक एक चीज़ों को चालू करूँगा। एक चीज़ मैं क्लियर कर देता हूँ दैट बेसिक हम लोग चालू कर रहे हैं मतलब organic chemistry का, तो हम लोग बहुत ज़ीरो लेवल से स्टार्ट करेंगे and we will go further कि 100 लेवल तक हम लोग पहुँचे, ठीक है। तो ये हमारा होगा। आप ऐसा मत सोचिएगा स्टार्टिंग जैसे ही वीडियो स्टार्ट हो गया आप ऐसा मत सोचिए कि ये बेसिक लेवल ये तो मुझे आता है। जैसे जैसे फर्दर हम वीडियोस में इंक्रीज़ करते चले आएँगे लेंथ, आपको पता चलते चला जाएगा कि क्या क्या चीज़ें क्यों है। स्टार्टिंग के FOUNDATION जो मैं करा रहा हूँ ज़ीरो लेवल से, वो समझने की ज़रूरत है आज। क्यों? क्योंकि जाके वो आगे आपको लिंक करेगी। इसलिए पूरा वीडियो अगर देख रहे हो तो पूरा वीडियो देखिए, अदरवाइज़ अगर नहीं देखना है, आप सिर्फ चाहते हो कोई पार्ट देखना है तो कोई मतलब नहीं है वीडियो देखने का। आप जाके मेरे चैनल पे विजिट करके टॉपिक वाइज चीज़ों को देख सकते हो, अलग-अलग दिया गया है। यहाँ पे मैं एक एडवांस लेवल का ज़ीरो टू एडवांस हर एक चीज़ organic रिलेटेड बताना चाहता हूँ आपको, ठीक है। So let's start. Okay, so यहाँ पे हम लोग चालू करने वाले हैं organic chemistry का FOUNDATION। अब देखिए ये जो मैं पीडीएफ प्रोवाइड कर रहा हूँ, जो चीज़ें मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगी, उससे आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो और फ्यूचर रेफरेंसेस के लिए आप इस चीज़ को रख सकते हो अपने पास, ठीक है।
सो, पहले हम लोग देखने वाले हैं कि organic chemistry होता क्या है। सो organic कंपाउंड्स जो होते हैं they are which compounds which are derived from directly living organisms. आप 11th स्टैंडर्ड में होगे तो पहला डेफिनेशन ये आपको मिला होगा, ठीक है। अब जैसे कि एग्जांपल्स कुछ ले लेते हैं तो प्रोटीन्स, अमीनो एसिड, ये सब हमारे बॉडी में होता है, कार्बोहाइड्रेट प्लांट्स में होता है और ह्यूमन बॉडीज़ में होता है। तो ये सब क्या है, आपके लिविंग ऑर्गेनिज्म से डिराइव हो रहे हैं और उनको आप क्या बोल रहे हो, organic compounds. Same goes with inorganic compounds. Inorganic compounds are those compounds which are derived from non-living organisms. So basically इतना हमें पता चल जाता है कि लिविंग से आया है कोई चीज़, that is organic compound, and if it is derived from non-living then it is known as inorganic compounds. Examples ले लो, that is NaCl. NaCl you are knowing that ये इसको हम क्या बोलते हैं, rock salt, derived from rock, ठीक है। तो ये नॉन लिविंग से आया है तो उसको हम इनऑर्गेनिक बोलेंगे। सेम गोज विथ ऐसा कुछ होता है कि इनको हम कन्वर्ट भी कर सकते हैं, जैसे कि आप organic कंपाउंड्स को इनऑर्गेनिक में कन्वर्ट कर सकते हो और उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, mineralisation. That process is known as mineralisation, ठीक है। जैसे कि फर्स्ट कंपाउंड हम लेते हैं यूरिया। अब यूरिया आपको पता होगा that it is use as an fertiliser. Urea is organic compound, urea is a organic compound. अब एज अ फर्टिलाइज़र आप इसको क्या, अ, प्लांट करते हो, प्लांट के ऊपर से आप स्प्रे करते हो, चलो हम इतना सपोज करते हैं, एंड प्लांट्स इस चीज़ को एब्जॉर्ब करता है, ठीक है। फर्टिलाइज़र की तरह यूज़ किया जाता है प्लांट्स में। अब पहला याद रखना, फिक्सेशन प्रोसेस के थ्रू ये क्या होता है, अमोनिया में कन्वर्ट होगा urea and then nitrogen form में कन्वर्ट होकर प्लांट्स उसको एब्जॉर्ब करेंगे। आपको पता चलेगा that organic compound which was urea that is converted into inorganic compound. Basically that process is known as mineralization. And same goes with inorganic compounds are converted into organic compound, उसको हम क्या बोलते हैं, that process is known as demineralization. Okay, that was basic. And yes, ये सब चीज़ें आपको बताई जाती हैं, आई थिंक इतना आपको पता होगा बेसिक लेवल पे। सो, एक क्वेश्चन आपके दिमाग में आना चाहिए, what is the reason for large number of organic compounds? As till now जहाँ तक मैं जानता हूँ, और आप भी नेट पे सर्च करना, आपको मिलेगा दैट 10 मिलियन कंपाउंड्स जो हैं अभी के लिए, 10 million plus compounds are organic compounds. So इतने ज़्यादा amount, large number of organic compounds क्यों फॉर्म होते हैं? The reason is catenation property. This is a specific property which carbon is carrying. Carbon के पास एक स्पेसिफिक प्रॉपर्टी होती है that is known as catenation property.
It means is self linking property. It has a property, वो खुद से ही अपने आप को लिंक कर लेता है, and that is known as catenation property. इसीलिए आप चेन में भी पाओगे तो carbons are link with each other, उसको हम क्या बोलते हैं, कैटेनेशन प्रॉपर्टीज के थ्रू आपको अलग-अलग कंपाउंड्स मिलेंगे, ethane, methane, propanes and all आपने पढ़ा होगा। Same goes with ring form में आपको मिल जाते हैं। कार्बन की एक खासियत है that it is a tetravalency compound. उसकी वैलेंसी जो होती है वो चार होती है, उसको वो कंप्लीट करनी पड़ती है। जैसे ये देखिए, अभी चार कैसे होती है आपको पता होगा, फोर कार्बन की वैलेंसी कैसे होती है। Carbon is atomic number is six, so अगर हम लोग ऑक्टेट रूल वाइज लिखेंगे तो टू एंड फोर, और आपको पता होगा बेसिकली ऑक्टेट रूल क्या होता है, two eight eight eighteen eighteen thirty two and all आपने पढ़ा होगा। सो सेकंड नंबर पे क्या आना चाहिए, एट आना चाहिए, but it is having four. So ये क्या करता है, चार इलेक्ट्रॉन्स को ऐड करवाता है अपने ऊपर, and that the reason carbon having tetravalency. ये बेसिक था। ओके, सो वो मे भी शायद डबल बॉन्ड बना लेते हैं, कभी ट्रिपल बॉन्ड बना लेते हैं, कभी सिंगल बॉन्ड बना लेते हैं। यहाँ आप देख रहे होगे सिंगल बॉन्डेड से उसने चार इलेक्ट्रॉन्स अपने आप रखे हुए हैं और उसकी एट जो हमने जस्ट अभी देखा था टेट्रावेलेंसी की वजह से उसने अपने एक इलेक्ट्रॉन को फुलफिल किया है। This was basic, I think इतना सबको क्लियर होगा। ये हम जीरो लेवल पे हैं, प्लीज़ याद रखिएगा जीरो लेवल वाला हम सीख रहे हैं। क्यों? क्योंकि ये सब चीज़ें काम आएंगी आगे अभी जस्ट। फिर बात करते हैं organic chemistry जो होता है, जनरली organic chemistry जो होता है उसके अंदर कार्बन एंड हाइड्रोजन्स आप ज़्यादा देखोगे और इसका नाम भी रखा जाता है हाइड्रोकार्बन। एंड उसके साथ कुछ आपको मिल जाएंगे ऑक्सीजन, आपको हीलियम मिल जाएंगे, सल्फर मिल जाएगा, नाइट्रोजन मिल जाएगा एंड सेम गोज फॉस्फोरस। तो ये याद रखना हेलोजन ग्रुप वाला जो पार्ट है एक्स वाला, जिसमें आते हैं क्लोरीन, फ्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, जितने भी पार्ट्स आते हैं ये पूरे पार्ट्स ऑक्सीजन से लेकर फॉस्फोरस तक, इनको हम एक्स्ट्रा एलिमेंट बोलते हैं। एट दी एंड मैं ये बोलना चाहता हूँ organic chemistry मेनली क्या होता है, hydrogen and carbon. I hope इतना क्लियर होगा आपको। बेसिक है, 11th में आपने पढ़ा होगा, फर्स्ट chapter जब organic चालू किया जाता है तो इतना आपको पढ़ाया जाता है। नेक्स्ट हम इसके आगे बढ़ते हैं तो organic कंपाउंड्स जो हमें समझ में आ चुका है। अब organic कंपाउंड्स का नेचर क्या होता है, what is the nature of organic compounds, वो समझने की हम ट्राई करते हैं। सो बेसिकली आपको इतना पता रहना चाहिए कि आयोनिक कैरेक्टर्स शो होते हैं organic कंपाउंड्स में, कितने शो होते हैं। अब यहाँ पे मैं आपको फॉर्मूला नहीं सिखाने वाला हूँ आयोनिक कैरेक्टर कैसे निकालते हैं, बट मैं यहाँ पे प्रूफ करके दिखाने वाला हूँ। देखिए ध्यान से, यहाँ पे हम ले लिया है सी एच फोर। अभी के लिए हम बात करते हैं सिर्फ कार्बन एंड हाइड्रोजन, आप इतना समझिए, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम लोग आयोनिक कैरेक्टर्स निकालते हैं कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड का, तो ये कितना निकलता है देखिए, अराउंड 5% निकलता है। Around 5% दैट मीन्स 95% क्या है, C H bond is covalent. तो हमेशा याद रखना कोवेलेंट बॉन्ड मिलते हैं, बट यस 5% इनऑर्गेनिक कैरेक्टर्स भी वो शो कर रहे हैं, and that is the general rule. इससे हमें ये चीज़ पता चलता है that it means carbon hydrogen bond bonding electrons are present in between. Just आप देखिए carbon and hydrogen has electronegativity है ही नहीं, क्यों? आयोनिक कंपाउंड्स कैरेक्टर्स शो ही नहीं कर रहे हैं, और ionic character is very much low as 95% dominate कौन कर रहा है, कोवेलेंट कैरेक्टर्स। सो इलेक्ट्रॉन्स कहाँ पे रहेंगे, they are between carbon and hydrogen. So carbon और हाइड्रोजन का जब बा-, बात करोगे आप, सी एच फोर की बात करोगे, that is a non polar compound. Why it is non polar? The reason is very much simple, as 95% is covalent characters and covalent characters हैं तो इलेक्ट्रॉन प्रॉपरली बीच में शेयर हो रहे हैं, and that's the reason sharing proper नहीं हो पा रही है, किसी की तरफ ज़्यादा नहीं जा रहा है। अगर कोई एक्सेप्ट करेगा तो आपको पता ही होगा कि वो क्या हो जाएगा, नेगेटिव साइन हो जाएगा, और अगर कोई डोनेट कर रहा है तो पॉजिटिव हो जाएगा, पर ऐसा यहाँ पे नहीं दिखता, ठीक है। इस चीज़ों को और फर्दर हम लोग बात करेंगे इन फ्यूचर, ठीक है। बट अभी के लिए इतना आपको समझ में आ चुका होगा कि कार्बन और हाइड्रोजन जो रहता है उसके बीच में आपको ये चीज़ें देखने को मिल जाती हैं, ठीक है। एक मैं एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाने की ट्राई करता हूँ, प्लीज़ इस चीज़ को समझिएगा, इसको हम अप्लाई करते हैं। एक मैं रिएक्शन आपके सामने लिख रहा हूँ, सी एच फोर रिएक्ट करना है आपको with N A O H. Is it possible कि ये रिएक्शन पॉसिबल होगा क्या? नहीं, ये रिएक्शन पॉसिबल नहीं है। The reason is C H four is non polar and bond बनाने के लिए पोलैरिटी की ज़रूरत है, प्लीज़ इस चीज़ को याद रखिएगा। C H four is non polar, just देख के आए 95% character is covalent, so electron is in centre, electron donate ही नहीं होगा, और डोनेट नहीं होगा तो पॉसिबल ही नहीं है कि ये ओ एच अटैक कर पाएगा। बट यही एग्जाम्पल को थोड़ा सा और मॉडिफाई करके हम समझने की ट्राई करें तो ये कुछ ऐसा बन जाएगा। देखिए सी एच थ्री सी एल, ठीक है, सी एच थ्री सी एल, इसका रिएक्शन हम एन ए ओ एच से कराएँ तो हो जाएगा क्या रिएक्शन? यस, 110% हो जाएगा। यहाँ पे आपको समझ में आ रहा होगा कि ये तो क्या हो गया, नॉन पोलर वाला पार्ट हो गया, carbon hydrogen, but chlorine is having an higher electronegativity, so bond का डायरेक्शन क्या होगा, बॉन्ड डायरेक्शन यहाँ पे होगा, chlorine will be partially negative and carbon will be partially positive. As negative and positive is formed, so OH group जो है वो अटैक कर पाएगा एंड यहाँ पे रिएक्शन जो है आपको इतना समझ में आ रहा होगा C S three O H हो जाएगा। इसको हम क्या बोलते हैं, मिथेनॉल। बेसिक सा फंडा है, बेसिक सा आपको ये चीज़ समझना चाहिए, रिएक्शन कब होगा, रिएक्शन कब नहीं होगा। ओके, यहाँ से हम थोड़ी अपनी गाड़ी के रेस को जस्ट मैं अभी स्पीड बढ़ाने वाला हूँ। देखिए बेसिक हमें समझ में आ गया। अब इस चीज़ों को अप्लाई करते करते हमें आगे बढ़ते हुए चलना है। फर्स्ट चीज़ हम जो पढ़ने वाले हैं that is known as electronic effect. अब ये जो आपने देखा ना पॉजिटिव और नेगेटिव का ट्रांसफ़र जो हो रहा था इलेक्ट्रॉन्स का, जस्ट मैं अभी आपको बताया हूँ, तो उसको ही हम बोलते हैं इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट। देखिए यहाँ पे displacement of electron towards electronegative item either permanently और टेम्पररी, इसको ही हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट। जस्ट हम देखें क्या देखे थे अभी, just example we have shown that, या देखिए C S three and C S three में आप देखिएगा प्रीडोमिनेंटली किसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, क्लोरीन का है। अब क्लोरीन का नेगेटिविटी ज़्यादा है, एट मीन्स इलेक्ट्रोनेगेटिव ज़्यादा है, दैट मीन्स ये जो सेंटर पे इलेक्स के इलेक्ट्रॉन्स थे ये कैसे बन जाएँगे बेटा, कैसे बन जाएँगे, ये सेंटर वाले इलेक्ट्रॉन्स उठ के कहाँ पे चले जाएँगे, किसके पास चले जाएँगे, कौन अट्रैक्ट कर रहा है, क्लोरीन अट्रैक्ट कर रहा होगा। यहाँ पे हम क्लोरीन सपोज कर लें तो क्लोरीन अट्रैक्ट कर रहा होगा और ये डेल्टा नेगेटिव बन जाएगा और ये डेल्टा पॉजिटिव बन जाएगा। इस चीज़ को आप समझिए और इसको ही हम क्या बोलते हैं, इसी को हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट बोलते हैं। बस अब ये दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट की दो कैटेगरीज हैं। The first one is known as permanent effect and second is temporary effect. Okay, permanent effect and temporary effect. Permanent effects क्या होते हैं पहले वो देखते हैं। देखिए परमानेंट इफेक्ट में पहला आता है इंडक्टिव इफेक्ट। एक एक करके हम पूरा पढ़ेंगे एक एक चीज़ों को, मैं हर हंड्रेड परसेंट में आपको लेके जाना चाहता हूँ। मैं बता दूंगा, याद रखिएगा इस चीज़ को, अगर ये वीडियो आप देख रहे हो दैट मीन्स आपसे organic chemistry में कुछ भी नहीं छूटेगा, एवरीथिंग मैं आपको सिखा दूंगा कि आप रिएक्शंस को कैसे पहचान सकते हो और कैसे उसको आगे प्रोसीड करना चाहिए, क्या-क्या फैक्टर्स आपको देखने चाहिए। First is inductive effect, mesomeric effect and hyperconjugation. These three characters is known as permanent electronic effect. अब आपको मैंने समझाया, क्या समझाया कि ये जो इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र है, इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र है जो यहाँ पे अभी जस्ट हम देख के आ चुके हैं, इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र जो है बिकॉज ऑफ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, अगर इलेक्ट्रॉन डिस्प्लेस हो रहा है and it is transfer for permanent, मतलब उसके पास ही रह जाएगा, कभी वापस नहीं आएगा। तो ये तीन ही इफेक्ट्स में आपको देखने मिलते हैं, that is inductive effect, mesomeric effect and hyperconjugation. इसको याद कैसे करना है, परमानेंट के लिए आप याद रखना H I am. H I am आपने बहुत देखा होगा, एच आई वी नाम सुना होगा, ऐसे ही याद रखिए एच आई एम। और नहीं याद कर सकते हो हिम लिख देना आप, हिम, हिम, ठीक है।
क्या है? Hyper conjugation, inductive effect, mesomeric effect. Clear? Temporary effect. Temporary effects are those effect, they are just for some time. This is because of some reagents. Because of some reagents ये होता है, because of some reagents ये होता है। Reagents जब निकल जाएंगे, जब reagent, reagents को हम रिमूव कर देंगे रिएक्शन से, then temporary effect जो है वो नॉर्मल कंडीशंस में आ जाएगा। मतलब ये फॉर टाइम बीइंग ही होते हैं, परमानेंटली नहीं बन पाते। इसमें दो टाइप है, एक है इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट। अब प्लीज़ यहाँ पे ध्यान दीजिए, this is known as electromeric, और जो हम पढ़ रहे हैं वो है इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट। प्लीज़ याद रखना, यहाँ स्टूडेंट्स को कन्फ्यूजन होता है, इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट का टाइप है इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट, हम पढ़ेंगे। ओके, एंड टॉटोमेरिक इफेक्ट, एक एक चीज़ों को हम समझने की ट्राई करेंगे। बट यस, आपको इतना समझ में आ चुका होगा that permanent effects are those effect once it is introduced that exist till the compound is exist. इतना याद रखो, जब तक कंपाउंड रहेगा तब तक परमानेंट इफेक्ट आपको देखने मिलेगा। और जैसे ही आप कंपाउंड को हटाते हो, मतलब C L, C L को आप रिमूव कर लो, तो नॉर्मली वो बिहेव करने लगेगा। टेम्पररी इफेक्ट, टेम्पररी इफेक्ट क्या होगा? Is the only present under the influence of reagent, and reagents को आप रिमूव करोगे तो टेम्पररी इफेक्ट भी रिमूव हो जाएगा। बेसिक था, बेसिक था। ओके, अब हम बात करते हैं इंडक्टिव इफेक्ट के लिए। Inductive effect just we have seen that permanent effect का टाइप है, इलेक्ट्रॉनिक का इफेक्ट का टाइप है, मतलब डिस्प्लेसमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे ही होंगे। कहाँ होंगे? इलेक्ट्रोनेगेटिव आइटम के थ्रू होंगे। बस इस चीज़ को ध्यान में रखना। पढ़ते हैं हम लोग इंडक्टिव इफेक्ट। इंडक्टिव इफेक्ट क्या है? It is defined as a relatively permanent displacement of sigma, और इसको हम बोल सकते हैं बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन। अभी के लिए याद रखो, जो बॉन्ड बना के रखा हुआ है ना इलेक्ट्रॉन, जस्ट हम देख के आ चुके हैं, bonding electron is displaced towards electronegative atom, towards electronegative atom, and this forms the inductive effect. Basic सा कंपाउंड है। अब आपको समझ में आएगा, ये कंफ्यूजन होगा, सर ये तो इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट ही हो गया, ये तो इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट हो गया। नहीं बेटा, यहाँ पे देखने की ट्राई करो, जस्ट ये समझने की ट्राई करो। फर्स्ट हमने लिया है क्या, कार्बन और हाइड्रोजन। जस्ट मैं आपको सिखा के आ चुका हूँ that it is 95% predominantly covalent bond, so electron will be at the centre, no movement of electron, so no bond formation, no reaction. But अगर हम लोग, क्योंकि यहाँ पे देखिए इलेक्ट्रोनेगेटिविटी आपको दिख रही होगी, इसका है 2.1 एंड इट इज़, दूसरे का जो है वो देखने की ट्राई करो, इट इज़ अराउंड 2.4, तो डिफरेंसेस ज़्यादा नहीं है। बट अगर मैं हाइड्रोजन को फ्लोरीन से रिप्लेस कर दूं, अब यहाँ पे देखिए फ्लोरीन की electronegativity is very much high, it is 4.1 around, और इसकी क्या है 2.4। सो आपको पता चलेगा ये इलेक्ट्रॉन जो था that will move towards higher electronegative atom. So ये देखिए मोमेंट आपको दिख गया होगा। एंड इलेक्ट्रॉन जो एक्सेप्ट कर रहा है इतना तो आपको पता होगा, उसके ऊपर चार्ज कौन सा लगा देते हो, नेगेटिव। तो ये क्या बन जाएगा, फ्लोरीन क्या बिहेव करेगा, माइनस आई इफेक्ट की तरह बिहेव करेगा, हैज इलेक्ट्रॉन इज एक्सेप्टेड। अभी के लिए सिर्फ इतना याद रखना, electron is accepted by any group. अगर कोई ग्रुप इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर रहा है that means that will be behaving as minus I effect. This introduction of partial negative charge, यहाँ पे पार्शियल नेगेटिव चार्ज बना हुआ है and that partial negative charge कहाँ पे बनेगा, फ्लोरीन पे, and it is showing as fluorine is acting as minus और माइनस आई इफेक्ट। क्लियर हुआ इतना? इतना याद रखिएगा, इलेक्ट्रॉन अट्रैक्टिंग ग्रुप्स को हम बोलते हैं माइनस आई इफेक्ट शो करेंगे। ओके, सेम गोज विथ अगर हम लोग बात करते हैं कार्बन के ऊपर कौन सा चार्ज आया, पॉजिटिव चार्ज आ चुका है and it is acting as plus I effect. Basic सा था। इंडक्टिव इफेक्ट क्या है, जो इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट किया that is minus I effect, and जिसने इलेक्ट्रॉन डोनेट किया that is plus I effect. Basic. Okay, इस चीज़ को और डिफ्रेंशिएट करते हुए चलते हैं तो देखिए ध्यान से, दो टाइप के आपको इफेक्ट्स पता चल चुके हैं, plus I effect and minus I effect. ठीक है, अब प्लस आई इफेक्ट जो होता है वो अनइम्पॉर्टेंट होता है फॉर आर पर्पस। क्यों? क्योंकि हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, जब भी आप पढ़ोगे तो इतना पता चला होगा कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की तरफ जाता है, इलेक्ट्रॉन डिस्प्लेस होता है, उसको ही हम काउंट करते हैं, और इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी की तरफ जाएगा तो उसको हम क्या बोलते थे, थे माइनस आई इफेक्ट। तो हमें ज़्यादा करके माइनस आई इफेक्ट देखना होता है रिएक्शंस में, ना कि प्लस आई इफेक्ट। ठीक है, तो ये अनइम्पॉर्टेंट होता है। पर प्लस आई इफेक्ट कौन शो करेंगे, आपको पता चल चुका होगा, that electron donating groups, electron donating group जो इलेक्ट्रॉन डोनेट करेंगे। यहाँ पे मैंने कुछ एग्जांपल्स आपके लिए लिखे हैं। The first one is O minus. O minus जो है वो इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा क्योंकि इसके पास एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स है। सेम गोज विथ डीकार्बोक्सिलेशन, आपको पता होगा सी डबल ओ माइनस, इसको बोलते हैं decarboxylation. That will also donates an electron, so इसको हम क्या बोलेंगे, प्लस आई इफेक्ट शो करेगा। Same goes with C R three, इसको हम बोलते हैं टर्शरी मिथाइल। प्लीज़ याद रखना ये purely plus I effect show करता है, ऐसा कुछ होता है, आपने देखा होगा बहुत बार, that is C S three, C S three and C S three, this is acting as purely plus I effect show करेगा। Same goes with C H R two, just मैंने आपको लिखा था ये सेकेंडरी मिथाइल हो चुका है एंड ये प्राइमरी मिथाइल है, और बेसिकली उसके बाद एट दी एंड आपको मिल जाएगा हमारा methyl group. So these are the groups which are showing plus I effect. अभी भी कोई भी रिएक्शंस आप करोगे तो वहाँ पे ये चीज़ें आपको देखनी पड़ेंगी। हम पढ़ेंगे, हम पढ़ेंगे, टेंशन मत लो, एक एक चीज़ मैं कराऊंगा, कहाँ देखनी है, क्यों देखनी है, ठीक है।
आप बस वीडियो के फ्लो के साथ चलिए, आप सोचिए कि आपके दिमाग में कुछ नहीं था, आप जस्ट फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं इस चीज़ों को। Next is minus I effect. It is very much important, just मैं सिखा चुका हूँ क्योंकि इंडक्टिव इफेक्ट का ही मतलब होता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की तरफ इलेक्ट्रॉन्स का डिस्प्लेसमेंट, परमानेंट डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। तो माइनस आई इफेक्ट जो होता है is very much important because nearly all the functional group are associated with it. जितने भी फंक्शनल ग्रुप हैं एक्सेप्ट आपके आर ग्रुप, जस्ट हम पढ़ के आ चुके हैं मिथाइल ग्रुप एंड ऑल के बारे में, उनको छोड़ के except R group all functional group are related to showing minus I effect. Here are examples, N plus R three, N H three, S R two, और यहाँ पे क्लोरीन, फ्लोरीन, ब्रोमीन और जितने भी फंक्शनल ग्रुप्स होते हैं सब आपको देखने मिल जाएंगे। और ये सब क्या शो कर रहे हैं, they are showing minus I effect. So इतना याद रखना, जितने भी फंक्शनल ग्रुप हैं except R group is showing minus I effect. बस ये किसके कंपैरिजन में आप इनको मेज़र करते हो, एच के कंपैरिजन में हम मेज़र करते हैं। तो याद रखना H is zero effect, neither positive nor negative. Okay, अब हम कुछ फैक्टर्स को समझने की ट्राई करते हैं कि माइनस आई इफेक्ट जो है, सिर्फ यहाँ पे हम किसको समझ रहे हैं, जो हमारा इंपॉर्टेंट वाला फैक्टर था, प्लीज़ इस चीज़ को याद रखना। माइनस आई इफेक्ट किस किस चीज़ों पे डिपेंड करता है उस चीज़ को समझते हैं, ठीक है। माइनस आई इफेक्ट किस किस चीज़ों पे डिपेंड करता है उसको समझते हैं। द फर्स्ट वन इज, ये किस पे डिपेंड करेगा, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पे डिपेंड करेगा। जस्ट हम समझ चुके हैं इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जितना ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन का मोमेंट सेंटर में से उसके पास जाएगा, ठीक है। सो इसी चीज़ को हमें समझना है। यहाँ पे मैंने आपको चार्ट दे दिया है, आपको पीडीएफ में मिल जाएगा। आप प्लीज़ इतने ही चार्ट के इलेक्ट्रोनेगेटिविटी याद रखोगे, आपका organic में काम बन जाएगा। एज इतने ही से ही फंक्शनल ग्रुप सारे बन रहे हैं आपके, देख लेना थोड़ा ऊपर, आपको समझ में आ जाएगा। सो कार्बन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है, 2.4 है। ऐसे ही हाइड्रोजन की 2.1 है, ऑक्सीजन की 3.8 है, फ्लोरीन की 4.1 सबसे ज़्यादा है, क्लोरीन की 3.8, ब्रोमीन की आपको 2.8 मिल जाएगा। Same goes with iodine 2.6, nitrogen 3.1 and sulphur 2.58। Basically इतना याद कर लो। अब इसका याद रखना कि ये इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अगर हाई हो रही है तो माइनस आई इफेक्ट भी, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करने की प्रॉपर्टी भी उनकी हाई हो जाएगी। एग्जाम्पल्स देखिए, फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, सो अगर ये किसी से अटैक, अच्छे यहाँ पे देखते हैं हम, ये समझिए, एंड यहाँ पे मैंने एक एग्जाम्पल सेम लिया हुआ है सी एल। तो माइनस आई इफेक्ट किस में सबसे ज़्यादा देखने मिलेंगे, as fluorine is more electronegativity, उसके पास इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, so fluorine is having more electronegativity एंड इसकी वजह से क्या होगा, इलेक्ट्रॉन्स जो हैं उसकी तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट होंगे एज कंपेयर टू क्लोरीन, ठीक है। Both are showing minus I effect, पर उसमें भी कंपैरिजन जब करने आएगा तो आपको देखना है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, ठीक है। यहाँ पे मैंने कुछ एग्जांपल्स देखे हैं, देखिए fluorine, O H and N H two, तो यहाँ पे आपको पता होगा नाइट्रोजन का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है, यहाँ पे मैंने लिखा हुआ 3.1, as goes with oxygen, oxygen का मैंने लिखा है 3.8, और इतना ही समझ में आ रहा होगा कि फ्लोरीन का सबसे ज़्यादा है, तो आप समझ सकते हो कि कौन सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी शो करेगा। बेसिक सा है फंडा, आप देख लेना इस चीज़ को, पीडीएफ में भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं, ध्यान से देखने की ट्राई करो। N F two, N H two, N H R और एन आर टू। ये समझ में आ रहा होगा आपको कि अरे भाई ये तो जैसे जैसे अटैच हो रहा है वैसे वैसे चीज़ें ख़त्म हो रही हैं। देखिए जैसे जैसे आर ग्रुप सब्सटीट्यूट बढ़ते चला जा रहा है ना, इलेक्ट्रॉन क्या इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग पावर उनकी ख़त्म हो रही है। समझिए इस चीज़ को, जैसे कि मैंने लिखा नाइट्रोजन, फ्लोरीन और फ्लोरीन, इन सब की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, ठीक है। सो ये इलेक्ट्रॉन्स कैप्चर करेंगे अपनी तरफ, that means plus minus I effect को ये शो करेंगे, मतलब इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग पावर शो करेंगे, स्ट्रॉन्ग होती चली जाएगी। पर यही चीज़ को मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से देखने की ट्राई करना, इस चीज़ को समझिए। ये देखिए, अब यही चीज़ मैं थोड़ा सा रिप्लेसमेंट अपने हिसाब से कर दूँ, मैं यहाँ पे ऐसा कुछ कर देता हूँ कि दो आर ग्रुप ज्वाइंट कर देता हूँ। तो दो आर ग्रुप आपको पता होगा कि ये जस्ट हम सीख के आ चुके हैं, मिथाइल ग्रुप समझो मैंने यहाँ पे ज्वाइंट कर दिया, तो इनका पावर क्या होता है, इलेक्ट्रॉन डोनेट करने का काम है। ये इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहे हैं भैया, तो ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट ही नहीं कर पाएगा उतना, समझ रहे हो, और इतना नहीं कर पाएगा तो ये ज़्यादा करके प्लस आई इफेक्ट की तरफ चल देंगे। मतलब जितने ही सब्सटीट्यूट बढ़ते चले जाएँगे उतनी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कौन से टाइप की हम पढ़ रहे हैं, माइनस आई इफेक्ट कम होते चला जाएगा, ठीक है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। सेकेंड पॉइंट आपको क्या देखना है जब भी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पढ़ोगे तो माइनस आई इफेक्ट हम पढ़ रहे हैं, main important. Minus I effect किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, यहाँ पे ध्यान दीजिए, पॉजिटिव ऑक्सीडेशन स्टेट्स पे शो कर रहा है। अब आपके दिमाग में आना चाहिए कि पॉजिटिव ऑक्सीडेशन स्टेट से क्या मतलब निकलता है सर। देखिए किसी भी कार, किसी भी चीज़ पे जब पॉजिटिव ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ेगा, देखिए यहाँ पे ऑक्सीजन कनेक्ट है, यहाँ पे हाइड्रोजन कनेक्ट है, ऑक्सीडेशन स्टेट अगर इसका निकालोगे तो किसका ज़्यादा होगा, इसका ज़्यादा होगा। क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन ज़्यादा कैप्चर कर चुका है। इसको सिंपली मैं समझाने के लिए ऐसा कुछ बताता हूँ आपको। देखिए दो कंपाउंड्स हम ले रहे हैं, एक ऑक्सीजन मैंने यहाँ पे लिया है और यहाँ पे सेम गोज विथ यहाँ पे भी मैंने एक ऑक्सीजन ले लिया है और यहाँ पे OH ले लिया है, ठीक है। और इसका ही कंपैरिजन मैं किसके साथ कर रहा हूँ समझिए, सल्फर डबल बॉन्ड ओ के साथ कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो सल्फर का ऑक्सीडेशन स्टेट इस वाले कंपाउंड में आपको मिलेगा प्लस फाइव और इस वाले कंपाउंड में आपको मिल जाएगा प्लस टू। अब देखिए प्लस का मतलब क्या होता है, plus is indicating that it is having deficiency of electron. जब उसके पास कमी है इलेक्ट्रॉन की तो वो कैप्चर करने की ज़्यादा ट्राई करेगा ना भैया, और वो ज़्यादा कैप्चर करने की ट्राई करेगा मतलब वो ज़्यादा क्या शो करेगा, माइनस आई इफेक्ट शो करेगा। इतना समझ गए। सो जैसे जैसे ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ता है, as positive oxidation state increases, minus I effect is also increases. आप एग्जाम्पल्स को देख लीजिए, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा आई थिंक, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग जाते हैं, ये एस कैरेक्टर्स पे ही भी शो करता है, एस कैरेक्टर्स पे भी शो करता है। जैसे देखिए एस कैरेक्टर्स में मैं आपके लिए लिखता हूँ सी एन, और यही सेम टू सेम मैं आपके लिए लिख दे रहा हूँ यहाँ पे सी एस थ्री। ये चीज़ समझ में आ रहा होगा कि सी एन कैसा होगा। देखिए सी एन कैसा होगा, सी ट्रिपल बॉन्ड एन। तो ये जो एस कैरेक्टर है यहाँ पे कोई एस कैरेक्टर्स आपको देखने नहीं मिल रहे हैं, और एस कैरेक्टर्स देखने भी जाते हो तो कौन सा कैरेक्टर आपको देखने मिलेगा भाई, यहाँ पे कौन सा कैरेक्टर देखने मिलेगा, इस चीज़ को समझो। एस पी टू, यही चीज़ अगर मैं बात करता हूँ, देखिए आपके लिए मैं इथेन ले लेता हूँ, यह समझिए हमने लिया एस पी, एस पी टू कोई कंपाउंड ले लिया है और एस पी थ्री कंपाउंड ले लिया। ये आपको पता होगा एस पी थ्री क्या होते हैं, सिंगल बॉन्डेड होते हैं, एस पी टू डबल बॉन्डेड होते हैं और एस पी ट्रिपल बॉन्डेड होते हैं। अब इतना चीज़ आपको समझ में आ रहा है, क्या समझ में आ रहा है कि एस पी का कैरेक्टर ज़्यादा है, इतना समझो ध्यान से, एस पी का कैरेक्टर ज़्यादा है, ट्रिपल बॉन्ड है। यही सेम मैं आपको बता रहा था, सी ट्रिपल बॉन्ड एन है तो मतलब ये क्या शो कर रहा है, एस पी शो कर रहा है। और जब एस पी शो कर रहा है तो एस कैरेक्टर्स कितना हुआ भाई, फिफ्टी परसेंट है। क्यों, कैसे, क्योंकि यहाँ पे दो ही कंपाउंड है तो मतलब टू है, और उसमें से कितना है, एस कैरेक्टर वन है, तो इसका क्या हो गया मतलब फिफ्टी परसेंट एस कैरेक्टर शो हो रहे हैं। क्लियर हुआ। यही अगर मैं बात कर देता हूँ कोई कंपाउंड ऐसा है जो एस पी टू है या एस पी थ्री है, हमने कंपैरिजन किसका किया था, सी एस थ्री का किया था। अब सी एस थ्री या सी एच फोर ले लो, इसमें क्या आप देखोगे, एस पी थ्री देखोगे। एस पी थ्री का मतलब क्या है, यहाँ पे परसेंटेज निकालोगे तो चार चीज़ है और इसमें से एस कैरेक्टर्स वन परसेंट है। इतना मतलब हमें समझ में आ रहा है कि ये किस तरफ चले जाएंगे भाई, ये तो शो ही नहीं कर रहे सही से। इतना याद रखना, एस कैरेक्टर्स जितना ज़्यादा है, जस्ट हम सीख के आ चुके, एस कैरेक्टर्स जितना ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा आपके नेगेटिविटी को कैप्चर करने की पावर होगी, मतलब माइनस आई इफेक्ट शो होगा। इस चीज़ को देखो ध्यान से, यहाँ पे एस कैरेक्टर्स दिख रहे हैं एस पी, यहाँ पे एस पी टू दिख रहे हैं और यहाँ पे एस पी थ्री दिख रहा है, ठीक है। Triple bond, double bond, single bond, मतलब यहाँ पे फिफ्टी परसेंट है एस कैरेक्टर, यहाँ पे थर्टी थ्री परसेंट है, थर्टी थ्री पॉइंट समथिंग, और यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं तो ये फोर्थ हो चुका है तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव परसेंट। ये समझ गए। तो एस कैरेक्टर किसका ज़्यादा है, एस पी का ज़्यादा है, दैट मीन्स ये ज़्यादा करके आपको क्या शो करने देगा, माइनस आई इफेक्ट। तो यहाँ पे माइनस आई इफेक्ट दिखेगा, यहाँ पे माइनस आई इफेक्ट दिखेगा, यहाँ पे तो प्लस इफेक्ट आई दिखेगा, मतलब प्लस आई इफेक्ट शो करेगा। कैसे, देखो बिलो 28% एस कैरेक्टर जब भी हो जाएँगे तो कौन सा इफेक्ट शो करने लगेगा, प्लस आई इफेक्ट शो करेगा, ठीक है। इतना समझ के अब यही चीज़ हम थोड़ा सा, बस थोड़ा सा ही बचा हुआ है, इंडक्टिव इफेक्ट को हम ख़त्म करने वाले हैं, मीजोमेरिक की तरफ चलने वाले हैं। मैं दो मिनट का आपको ब्रेक दे दूंगा, फिर दो मिनट आप ब्रेक ले लेना एंड देन उसके बाद वीडियो को कंटिन्यू करके देखना, ठीक है। देखिए जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ता है वैसे वैसे ये प्लस के लिए भी अप्लाई होता है और माइनस के लिए भी अप्लाई होता है, मतलब प्लस माइनस आई दोनों के लिए अप्लाई होता है। प्लीज़ याद रखना, यहाँ मैं इंडक्टिव इफेक्ट की बात कर रहा हूँ, ना कि प्लस और माइनस की। जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ता है वैसे वैसे प्लस माइनस आई इफेक्ट जो होते हैं वो कम होते हैं। जैसे कि देखिए यहाँ पे ये है, यहाँ पे क्या शो हो रहा होगा, प्लस आई इफेक्ट शो हो रहा है, और यहाँ पे कार्बन पे क्या शो होगा, माइन सॉरी यहाँ पे इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर रहा है ये, तो माइनस आई इफेक्ट शो होगा, मतलब माइनस डेल शो हो रहा है, और इसको ही हम बोलेंगे माइनस आई इफेक्ट। पर कार्बन तो डोनेट कर रहा है तो यहाँ पे डेल प्लस हो जाएगा, मतलब ये plus I effect, plus I effect, plus I effect. याद रखना तीन कार्बन तक आपको लेना है, उसके बाद प्लस आई इफेक्ट नहीं शो होता। बस यही मैं बोलना चाहता हूँ, जैसे जैसे डिस्टेंस इंक्रीज होगा, as distance increases inductive effect, inductive effect कम हो जाएगा। देखिए तीन कार्बन का आपको याद रखना है, ठीक है। इसके बाद हम समझने की ट्राई करते हैं what is the role of inductive effect in single organic compound. अब आपने देखा होगा organic कंपाउंड्स, हम तो इंडक्टिव इफेक्ट समझ चुके, हर एक चीज़ समझ गया, प्लस आई इफेक्ट क्या होता है, माइनस आई इफेक्ट क्या होता है, कब आपको चेक करना है, कैसे चेक करना है, समझ चुके। पर रोल क्या होता है organic कंपाउंड में, इनका organic कंपाउंड में क्या रोल प्ले करते हैं, बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। अगर देखिए, अगर ये होगा ही नहीं तो रिएक्शन ही नहीं होगा। देखिए यहाँ पे जस्ट मैंने आपको समझाया था पीछे भी रिएक्शंस में, देखिए सी एच फोर अगर आप लेते हो एन ए ओ एच के साथ तो रिएक्शंस नहीं होंगे, नो प्रोडक्ट। क्यों ऐसा? एज यहाँ पे प्लस और माइनस हो ही नहीं रहे हो, क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम और ज़्यादा नहीं है। इस चीज़ को समझ के बट अगर मैं यहाँ पे जस्ट यही चीज़ मैं समझा रहा हूँ, इलेक्ट्रॉन जो है वो बीच में ही रहेगा और चीज़ें चेंज नहीं होंगी, no reaction will be seen, और यहाँ पे अनस्टेबल रहेगा, ओ एच अटैक ही नहीं कर पाएगा। पर यही चीज़ कब चेंज हो जाती है, जब आप क्या ले लो सी एस थ्री सी एल। अब मैंने सी एस थ्री सी एल लिया है, आपको पता होगा कि सी एल जो है उसकी प्रॉपर्टी क्या है, इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करने की, तो क्या शो करेगा, माइनस आई इफेक्ट शो करेगा, और कार्बन के ऊपर क्या आ गया है, प्लस आई इफेक्ट आ गया है। और जब प्लस आई इफेक्ट आ चुका है तो यहाँ का जो माइनस वाला है ना भाई, वो प्लस पे इफेक्ट कर देगा, मतलब उसके साथ अटैच होने की ट्राई करेगा नेगेटिव चार्ज वाला, और यहाँ पे आपका रिएक्शन पॉसिबल है। That means inductive effect is very much important to carry forward a reaction. ठीक है, यहाँ पे जस्ट मैंने वही समझाने की ट्राई की है कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हो जाती है तो ये जो इलेक्ट्रॉन था, ये इलेक्ट्रॉन का शिफ्ट यहाँ पे आ जाएगा। क्लियर हुआ इतना? ओके, ये पहला रोल था और दूसरा रोल मैंने समझा दिया। अब देखिए मेन रोल जो है यही है, possibility of organic reaction. Inductive effect की वजह से ही organic reaction पॉसिबल हो पाते हैं, जस्ट हम पीछे सीख चुके हैं। दूसरा introduction of bond, introduction of bond moment. अब आपको समझना होगा कि बॉन्ड मोमेंट क्या होता है और डायपोल मोमेंट क्या होता है। दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं, टोटली अलग है, ठीक है, बट फिर भी सीखने की ट्राई करते हैं। देखिए यहाँ पे आपको समझ में आ रहा होगा क्यों, क्योंकि मैंने जस्ट सिखाया है कार्बन और हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑलमोस्ट सिमिलर है, सो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर नहीं होंगे, इंडक्टिव इफेक्ट शो नहीं करेगा, और इंडक्टिव इफेक्ट नहीं शो करेगा, so it is a non polar compound, no reaction will be carry forward. Okay, यही सेम टू सेम अगर हम बात करते हैं C S three C L, so yes it is an polar compound as polarity show होगी, ये डेल नेगेटिव बन जाएगा और ये कार्बन जो है वो डेल पॉजिटिव बन जाएगा। जस्ट हम देख के आ चुके हैं और रिएक्शंस आप कर सकते हो। सी सी एल फोर, अरे भाई सी सी एल फोर और सी एच फोर दोनों में सेम है, सिमिलैरिटीज़ क्या है जस्ट देखिए, कार्बन में आपने ऐसे कुछ कर लिया है, यहाँ पे सी एल लगाया, इस चीज़ को हम ऐसे पूरा ओवरऑल अगर अच्छे से आप देखते हो तो ऐसा कुछ बनेगा, ये सी एल है, ये सी एल है, ये भी सी एल रहेगा एंड ये भी सी एल रहेगा, ठीक है। ये सी एल जो है ऊपर खींच रहा है चीज़ों को, ये सी एल अपनी तरफ, ये सी एल अपनी तरफ, ये सी एल अपनी तरफ। एट दी एंड जो है, एट दी एंड आपको क्या मिलेगा, जस्ट मैंने यहाँ पे फिगर वाइज बताया हुआ है, एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे। सिमिलर आपको यहाँ पे भी देखने मिलता है। देखिए प्लीज़ याद रखना, ये नीचे बॉन्ड नहीं दिख रहा है, ये जो है टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर है, जितना फोर्स ऊपर लग रहा है उतना ही फोर्स नीचे लग रहा है, और एट दी एंड मोमेंट जो है, डाइपोल मोमेंट जो है वो ज़ीरो बन जाता है। और अभी के लिए सिर्फ इतना याद रखो, नॉन पोलर की तरह भी शो करेंगे, क्यों? क्योंकि चार्जेस का डिफरेंसेस उतने ज़्यादा देखने नहीं मिलते। क्लियर हुआ इतना? ओके, तो non polar, non polar, dipole moment नहीं होगा। हाँ, एक चीज़ हमें समझ में आ गया कि भाई ये तो हम नॉन पोलर पोलर तो हम बता सकते हैं इस चीज़ की वजह से, पर डाइपोल मोमेंट जो होता है ना, डाइपोल मोमेंट क्या होता है, बॉन्ड का मोमेंट, ठीक है। अभी याद रखना इलेक्ट्रॉन्स का मोमेंट या बॉन्ड का मोमेंट अभी के लिए समझो, उसको बोलते हैं डाइपोल मोमेंट। डाइपोल मोमेंट सिर्फ ये इंडक्टिव इफेक्ट जो होता है इंट्रोड्यूस करता है, ना कि डिसाइड करता है कि किसमें ज़्यादा है किसमें कम। एक चीज़ समझने की ट्राई करते हैं, मैं जस्ट अभी आपको समझाता हूँ, प्लीज़ इस चीज़ को देखना। C S three F same goes with C S three C L, C S three bromine और सी एस थ्री आई। आपको इतना पता चलता होगा कि बॉन्ड मोमेंट किसमें सबसे ज़्यादा होगा। यहाँ पे मैं बॉन्ड मोमेंट की बात कर रहा हूँ, मतलब कौन सबसे ज़्यादा अपनी तरफ खींचेगा। तो आपको पता है कि फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज़्यादा है, सो अपनी तरफ ज़्यादा खींचेगा और बॉन्ड मोमेंट सबसे ज़्यादा यहाँ देखने मिलेगा। ये तो हम समझ गए। पर डाइपोल मोमेंट इसमें ऐसा नहीं होता, डाइपोल मोमेंट की सीरीज चेंज हो जाती है। डाइपोल मोमेंट की सीरीज कैसे हो जाएगी, C S three C L जो है is more greater than C S three F. क्यों ऐसा हो रहा है, तो मैं बताता हूँ क्यों ऐसा हो रहा है। आपको पता होगा डाइपोल मोमेंट जो होता है, डाइपोल मोमेंट जिसको हम बोलते हैं म्यू से डोनेट कर, डिनोट करते हो, वो क्या होता है, क्यू इंटू डी होता है। क्यू मतलब होता है चार्ज एंड डी मतलब क्या है यहाँ पे, डिस्टेंस। आपको पता होगा fluorine is very much very very much stronger bond. Fluorine जब कभी भी किसी के साथ इतनी ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है, as it is forming always a strong bond, ठीक है, और strong bond is always a smallest bond, ठीक है। सो डिस्टेंस जो है वो कम हो जाएगा, और डिस्टेंस कम हो गया, चार्ज ज़्यादा हो गया, ये एक दूसरे को कंपनसेट कर देंगे और at the end dipole moment जो है वो फ्लोरीन का कम निकलेगा। फ्लोरीन का म्यू जो है वो कम रहेगा as compare to chlorine. Always remember this. But dipole moment की बात कर रहे हैं इसलिए ऐसा है। मैं बॉन्ड मोमेंट बोलूँगा, कौन सबसे तरह अपनी तरफ बॉन्ड को खींचेगा, तो ये जो है फिगर चेंज हो जाएगा, ये किसकी तरफ फिर हो जाएगा, फ्लोरीन की तरफ। इस चीज़ को अपने दिमाग में रखना हमेशा क्लियरिटी के साथ। ओके, सो हमने यहाँ तक अभी सीख लिया है कि बॉन्ड मोमेंट क्या होता है और डायपोल मोमेंट में डिफरेंस क्या होता है, दोनों कहाँ से प्रोड्यूस होते हैं ये भी आपको समझ में आ चुका होगा। इंडक्टिव इफेक्ट से होते हैं, प्लस माइनस आई इफेक्ट से ये जनरेट होते हैं। ओके, डीप में हमने समझ लिया इस चीज़ को, कंपैरिजन्स भी मैंने बता दिए हैं। अब चलते हैं हम एसिडिक कैरेक्टर्स की तरफ। एसिडिक कैरेक्टर्स कैसे चेक कर सकते हो इंडक्टिव इफेक्ट के बेसिस पे। इंडक्टिव इफेक्ट हमने स्टार्टिंग में चालू किया है, ये लास्ट पॉइंट है, मैं आपको जो समझाने वाला हूँ ध्यान से सुनने की ट्राई करना, क्योंकि इससे acidic character and basic characters कभी भी आप कोई भी कंपाउंड में चेक करना चाहते हो तो वहाँ पे इंडक्टिव इफेक्ट अप्लाई करके चेक कर सकते हो। कैसे देखते हैं, याद रखना अगर माइनस आई किसी का बढ़ेगा तो एसिडिक कैरेक्टर्स इंक्रीज हो गए। अपने दिमाग में इतना रख लीजिए, अगर माइनस आई कैरेक्टर्स बढ़ गए मतलब एसिडिक कैरेक्टर्स बढ़ गए, बस इतना अपने दिमाग में रखिए। तो यहाँ पे मैं कुछ एग्जांपल्स के तरीके से आपको बताने की ट्राई करूँगा, ध्यान से देखने की ट्राई करना। यहाँ पे मैंने लगाया हुआ है देखिए फॉर्मिक एसिड, और ये क्या है, एसिडिक एसिड, आपने पढ़ा होगा। अब ये जो एसिड है इसके साथ हमारा आर ग्रुप जॉइंट है। अब ये आर ग्रुप हम सीख के आ चुके हैं कि ये इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है, और डोनेट कर रहा है तो आर ग्रुप क्या काम कर रहा है, ध्यान से सुनने की ट्राई करना। ये प्लस आई इफेक्ट शो कर रहा है, ना कि माइनस आई। प्लस आई इफेक्ट शो क्या मतलब इसने एसिडिक कैरेक्टर्स को डिक्रीज कर दिया है, तो मतलब यहाँ पे सबसे ज़्यादा एसिडिक कौन होगा, फॉर्मिक एसिड होगा। सिंपल सा लॉजिक है। इसको कुछ और एग्जांपल्स के तरीके से समझने की ट्राई करते हैं। यहाँ पे देखिए यही चीज़ देखिए, मैं एच को रिप्लेस कर देता हूँ। यहाँ पे मैंने क्या ज्वाइन कर दिया है, एक इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप ज्वाइन किया हुआ है, जिसको हम ये क्या शो करेगा, माइनस आई इफेक्ट शो करेगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स अपनी तरफ खींच रहा है। इस चीज़ को आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा, हम ये चीज़ें देख के आ चुके हैं। अब इलेक्ट्रॉन शो कर रहा है, हमने देखा माइनस आई इफेक्ट शो करेगा, दैट मीन्स एसिडिक कैरेक्टर्स इसके अंदर ज़्यादा होंगे एज कंपेयर टू दिस, क्योंकि ये प्लस आई इफेक्ट शो कर रहा है। बस इतना देखोगे आप एसिडिक कैरेक्टर्स तुरंत पहचान सकते हो और पता कर सकते हो, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस आपको मिलेंगे एग्जाम्स में। ठीक है, यहाँ पे देखिए वही चीज़ मैंने आपको बताई हुई है, ध्यान से देखने की ट्राई करना, और ये पीडीएफ्स में भी आपको मिल जाएंगे अच्छे से, वहाँ से आप रिफ़र कर सकते हो। ये सी एन जो है वो माइनस आई इफेक्ट शो करेगा, दैट मीन्स ये मोर एसिडिक है। क्लोरीन भी माइनस आई इफेक्ट शो करेगा, ये मोर एसिडिक है। और यहाँ पे आर ग्रुप है तो मतलब ये प्लस आई इफेक्ट शो करेगा, ये लेस एसिडिक है। कंपैरिजन्स तुरंत ही हो जाते हैं। ओवरऑल हमें एक चीज़ पता चलती है, ध्यान से सुनने की ट्राई करना, inductive effect is a weak effect. भाई इतना पढ़ रहे थे, इतना पढ़ रहे थे, इतनी देर से हम पढ़ रहे थे, बट बाद में पता चलता है वो क्या है, वीक इफेक्ट है। हमने क्या चालू किया था, परमानेंट इफेक्ट में भी हमने तीन टाइप्स पढ़े हुए हैं, याद है क्या? हमने देखा था हिम याद रखना, तो मैंने आपको बोला था hyper conjugation, mesomeric and inductive. तो इंडक्टिव इफेक्ट जो है वो वीक है, वीक इफेक्ट है। तो स्ट्रॉन्ग इफेक्ट कौन सा है बेटा? स्ट्रॉन्ग इफेक्ट है हमारा मीजोमेरिक इफेक्ट, और ये मीजोमेरिक इफेक्ट को हमें आगे पढ़ना है। ठीक है, तो जब भी कोई स्ट्रॉन्ग इफेक्ट आता है, जैसे कि समझ लो कोई चीज़ पे, कोई स्ट्रक्चर पे मीजोमेरिक इफेक्ट भी लग रहा है और इंडक्टिव इफेक्ट भी लग रहा है, तो सबसे बेस्ट किसको माना जाएगा, कौन स्ट्रांग होगा, मीजोमेरिक। उसके हिसाब से आपको देखना है, ना कि इंडक्टिव। ये चीज़ मैं यहाँ पे क्लियर कर देना चाहता हूँ, क्योंकि हमने इंडक्टिव के बारे में हर एक चीज़ जान लिया है, क्या काम करता है वो। अब आगे बढ़ते हैं। अब ध्यान से देखना, बेसिक लेवल पे ये सिखाया जाता है कि जब अल्फ़ा इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है, अभी सिर्फ याद रखो अल्फ़ा इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं, अल्फा इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं? जो हेड ऑन हेड कोलिजन करते हैं। आपने देखा होगा हेड ऑन हेड कोलिजन्स होते हैं। ये ऐसा मैं कुछ स्ट्रक्चर्स बना रहा हूँ, आपको ये समझ में आ रहा होगा कि ये किसका स्ट्रक्चर है। ये किसका स्ट्रक्चर है बेटा, ये किसका स्ट्रक्चर है? ये है आपका इथेन। इथेन मतलब मैंने अभी जो बनाया था वो ये था, C S three C S three, मतलब ये सिग्मा इलेक्ट्रॉन है, समझ में आ रहा है, सिग्मा बॉन्ड है। और सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं वो हेड ऑन हेड कोलिजन करते हैं, और हेड ऑन हेड कोलिजन होता है मतलब उनका न्यूक्लियस, एक कार्बन का न्यूक्लियस दूसरे कार्बन के साथ इन्फ्लुएंस में है। ध्यान से देखना, सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स जो है मतलब एक कार्बन लिखा, दो कार्बन लिखा, ये सिग्मा बॉन्ड का जो इलेक्ट्रॉन हम बना रहे थे ना बीच में, ये जो है is under the influence of two nucleus, दिख रहा है, under the influence of two nucleus and they are localised. और इसकी वजह से सिग्मा बॉन्ड जितने भी बनते हैं वो क्या रहते हैं, जो हम पढ़ के आ रहे हैं इतनी देर से, ये क्या रहते हैं, लोकलाइज्ड। लोकलाइज्ड मतलब ये मूव नहीं कर सकते, समझ में आया? इसे प्लस और माइनस में बना रहे हैं पर उनको हम मूव नहीं कर पा रहे हैं। क्लियर हो रहा है? अभी के लिए सिर्फ इतना याद रखो प्लीज़। सिग्मा बॉन्ड्स होते हैं मतलब सिंगल बॉन्ड जो कनेक्ट कर रहा है वो कभी भी मूव नहीं करेगा, वो क्या है, लोकलाइज्ड है, it can't be move. Reasons मैं बता चुका हूँ, इलेक्ट्रॉन्स जो बीच में हैं बॉन्ड के वो इन्फ्लुएंस में है दोनों के न्यूक्लियस में, मतलब ये इलेक्ट्रॉन इससे थोड़ा अट्रैक्टेड है, इससे भी थोड़ा अट्रैक्टेड है, इसलिए बीच में खड़ा हुआ है, वो कहीं नहीं जा सकता। क्लियर हुआ इतना? Consider the case of ethene molecule. Ethene molecule क्या होता है? डबल बॉन्डेड वाला मॉलिक्यूल। देखिए यहाँ पे मैंने स्ट्रक्चर्स आपको डिनोट करके बताए हुए हैं, C H two double bond C H two. यहाँ पे एक सिग्मा बॉन्ड तो आप देखोगे, साथ में एक पाई बॉन्ड भी आपको देखने मिलेगा। देखिए एक सिग्मा बॉन्ड और एक पाई बॉन्ड देखने मिलेगा, ठीक है। इसको हम समझने की ट्राई करते हैं। यहाँ पे आपको हाइब्रिडाइजेशन जो मिलता है वो क्या मिलेगा, एस पी टू मिलेगा। क्यों? क्योंकि याद रखना हाइब्रिडाइजेशन में हम कभी भी सिग्मा बॉन्ड को काउंट नहीं करते, ठीक है। हाइब्रिडाइजेशन में अपने दिमाग में इस चीज़ को रखिए, हाइब्रिडाइजेशन में हम कभी भी, सॉरी सॉरी एक चीज़ मुझे बताना है, हाइब्रिडाइजेशन में हम कभी भी पाई बॉन्ड को नहीं काउंट करते। सॉरी सॉरी मैं गलती से बोल दिया ये चीज़, याद रखना। हाइब्रिडाइजेशन जब भी आप पढ़ोगे तो हाइब्रिडाइजेशन में हम कभी भी डबल बॉन्ड होगा तो ये जो पाई बॉन्ड है उसको इंक्लूड नहीं करते। एक एग्जाम्पल मैं देता हूँ, ध्यान से देखने की ट्राई करना। ये देखिए यहाँ पे मैं सिंपल सा ये आपको दिख रहा होगा, ये है आपका पाई बॉन्ड, ठीक है। तो ये जो पाई बॉन्ड है इसको इंक्लूड नहीं किया जाएगा और इसका हाइब्रिडाइजेशन निकालो तो क्या होगा, एक हो गया एस, ये हो गया एस, तो एस एस समझने की ट्राई करते हैं। देखो ये आपका हो गया, एक हो गया एस, दूसरा हो चुका है पी और ये हो जाता है पी। सिर्फ याद रखना, आपको सिर्फ सिग्मा बॉन्डिंग याद रखनी है, सिग्मा बॉन्डिंग ही हाइब्रिडाइजेशन देता है। तो ये हाइब्रिडाइजेशन क्या हो जाएगा, S P two. Pi bond कभी भी इन्फ्लुएंस में नहीं आते हैं हाइब्रिडाइजेशन के, इसको हम समझेंगे अभी क्यों, क्योंकि वो लोकलाइज नहीं होते। देखिए यहाँ पे देखने की ट्राई करो, ये है डबल बॉन्डेड, मैंने जस्ट यहाँ पे कार्बन का नंबर लिखा हुआ है। देखिए कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, दो में, टू एस में दो इलेक्ट्रॉन्स हो गए हैं और पी एम में अगर बात करते हैं तो दो इलेक्ट्रॉन्स हो गए हैं। अगर एक्साइटेड स्टेट में के लेके आ, आते हो तो ये एनर्जी का इलेक्ट्रॉन्स जो उठ के एनर्जी लेके पी ब्लॉक में आ जाएगा। इतना समझ में आ रहा है? ओके, तो पी ऑर्बिटल्स में ये इलेक्ट्रॉन जंप करके आ गया। बट आपको पता है कि जस्ट हम देख के आए, मैंने आपको जस्ट सिखाया है कि कोऑर्डिनेशन नंबर कितना होगा भैया। कोऑर्डिनेशन नंबर सिर्फ तीन होगा क्योंकि हम पाई बॉन्ड को काउंट नहीं करते कार्बन के। तो कोऑर्डिनेशन नंबर तीन है, मतलब तीन ही इलेक्ट्रॉन्स को आपको क्या रखना है हाइब्रिडाइजेशन में। एक जो टू पी वाई वाला है उसको आप काउंट नहीं कर रहे हो आप, क्योंकि हाइब्रिडाइजेशन में वो काउंट नहीं होता, और इसलिए हाइब्रिडाइजेशन इसका क्या हो गया, S P two. I think मैं बहुत यहाँ पे क्लियर हूँ, ठीक है। तो एस पी टू हमें समझ में आ चुका है। अब ये जो एस पी टू ऑर्बिटल्स है ना, वो सिग्मा बॉन्ड बना रहे हैं ना, उसमें जो सिग्मा बॉन्ड बना है and we will get one pi orbit. आपको पता है एक पाई ऑर्बिट बनते हैं। अब ये जो पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं वो पाई इलेक्ट्रॉन्स, प्लीज़ इस चीज़ को समझने की ट्राई करो, जो पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं उसमें भी चीज़ें अलग हो रही है। देखिए पाई इलेक्ट्रॉन्स हमेशा डम्बल शेप के होते हैं, आपको पता होगा शायद पाई बॉन्ड कैसे बनते हैं, डम्बल शेप होता है। जब डम्बल शेप है तो वो कार्बन के न्यूक्लियस के इन्फ्लुएंस में नहीं है, दिख रहा है, न्यूक्लियस के इन्फ्लुएंस में नहीं है। दैट मीन्स एक चीज़ हमें समझ में आ गई कि pi electrons are not under the influence of nucleus, और इसीलिए वो लोकलाइज्ड नहीं है। लोकलाइज्ड मतलब उनकी पोजीशन फिक्स नहीं होती। क्लियर हुआ? And they always tend to oscillate between two atoms. मतलब पाई इलेक्ट्रॉन्स को आप इजीली क्यों तोड़ पाते हो, मैं ऐसे लिखता हूँ तो कभी-कभी आपने देखा होगा कि ये इलेक्ट्रॉन को तोड़ दिया जाता है। क्या होता है, ये इलेक्ट्रॉन्स को तोड़ के प्लस माइनस बना देते हैं। क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि पाई इलेक्ट्रॉन्स क्या नहीं है बेटा, लोकलाइज्ड नहीं है। ये समझ के हम सिग्मा को क्यों नहीं तोड़ते, रीज़न यही है, ठीक है। आई थिंक मैं बहुत क्लियर होऊँगा मेरे कंसेप्ट के वाइज यहाँ पे आपको, ठीक है। सो ये इन्फ्लुएंस नहीं हो रहे हैं कार्बन के और इसीलिए ये टूट जाते हैं, ये परपेंडिकुलर होते हैं कार्बन के, दिखा हमेशा 90 डिग्री पे आपको मिलेंगे। क्लियर हुआ? ओके।
सो अनपेयर इलेक्ट्रॉन बॉन्ड होता है, देखो ऊपर वाला पॉजिटिव क्लाउड हो जाता है जिसको हाफ पाई बोलते हो, नीचे वाला नेगेटिव क्लाउड हो जाता है जिसको नेगेटिव पाई बोलते हो। आपने बहुत ही इस बार को पढ़ा होगा। एंड यस, यही चीज़ मैं अभी जस्ट सिखा के आया हूँ। और इस टेंडेंसी को देखिए, तो दो एटम्स होते हैं उनके बीच में ही ऑसिलेट करते रहते हैं। एक एग्जांपल के थ्रू मैं बताता हूँ, जल्दी से देखने की ट्राई करते हैं। हमने वही बॉन्ड लिया है, देखिए इथीन मॉलिक्यूल लिया है। हमें समझ में आया कि ये पाई बॉन्ड जो है वो तो फिक्स नहीं है भाई, उसको हम मूव कर सकते हैं, वो ऑसिलेट कर सकता है। And if you are able to oscillate that, then क्या करोगे आप? ये लिया मैंने, देखिए मैंने इसको ऑसिलेट किया, ये ऑसिलेट किया तो जिसने इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट किया उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज लगा दिया, और जिसने इलेक्ट्रॉन डोनेट किया था उसको मैंने पॉजिटिव चार्ज दे दिया। तो आपको ऐसा कुछ कंपाउंड मिल जाता है। और ऐसा जो फॉर्मेशन हो रहा है, जो डीलोकलाइजेशन ऑफ पाई इलेक्ट्रॉन कर रहे हो, उसको हम क्या बोलते हैं? मीसोमेरिज्म। अब आपको इंडक्टिव इफेक्ट मैंने बहुत डीप में समझाया, इंडक्टिव इफेक्ट का रियल कंसेप्ट क्या होता है वो मैंने आपको समझाया है। यहाँ पे मैं मीजोमेरिज्म क्या होता है, क्योंकि ये स्कूल्स लेवल पे नहीं सिखाया जाता, सो मैंने आपको समझाया, आपको ये पता रहना चाहिए, ठीक है। सो हमें मीजोमेरिज्म समझ में आ गया। अब मीजोमेरिज्म के भी टाइप्स होते हैं, वो चीज़ें हमें पढ़नी है, ठीक है। मीजोमेरिज्म रियल में क्या है वो चीज़ें हमें अब जानने को मिलेंगी, ठीक है। That is permanent displacement of pi electron towards electronegative atom. जो इलेक्ट्रोनेगेटिव आइटम है उधर पाई इलेक्ट्रॉन्स आपके परमानेंटली मूव हो जाए, उसको हम क्या बोलते हैं? मीजोमेरिक इफेक्ट बोलते हैं। जस्ट मैं सिखा क्या पाई इलेक्ट्रॉन्स क्यों मूव हो रहे हैं, क्योंकि वो डीलोकलाइज हो सकते हैं। पूरा कंसेप्ट आई थिंक क्लियर है। ओके, सो यहाँ पे एक एग्जांपल के थ्रू मैं बताता हूँ। देखिए ये रहा आपके पास, ये कीटोन वाला पार्ट है। अब कैसे समझ, समझने की हम ट्राई करते हैं, देखो ध्यान से। ये कार्बन रहा आपके पास और ये ऑक्सीजन है, दोनों में से इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है, हम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का सीरीज देख के आ चुके हैं। तो यहाँ पे ये जो है इलेक्ट्रॉन पाई इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट करने की ट्राई करेगा। अब जब ये पाई इलेक्ट्रॉन्स जो है ऊपर वाला पाई इलेक्ट्रॉन जो है मैं उसको मूव करवा देता हूँ, तो जिसने एक्सेप्ट किया उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ गया और जिसने एक्स डोनेट किया हुआ है उसके ऊपर पॉजिटिव आ चुका है। आई होप क्लियर, ठीक है। ओके चलिए नेक्स्ट यही चीज़ आगे हम कन-, आगे कंक्लूजन के थ्रू निकालें तो देखो आपके दिमाग में इतना आएगा, चलो सर यहाँ पे तो दो पाई बॉन्ड है, कभी-कभी होता है एसपी हाइब्रिडाइजेशन जब भी होगा तो वहाँ पे दो पाई बॉन्ड बनेंगे, तो ऐसा लगता है कि एक को मैंने तोड़ दिया, डीलोकलाइज कर दिया तो ये कंपाउंड बना, दूसरा पाई इलेक्ट्रॉन को तोड़ दूँगा तो ऐसा बन जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। माइनस टू चार्ज आप नहीं लेके आ सकते, प्लस टू चार्ज नहीं लेके आ सकते। प्लीज़ याद रखना ये सिंगल स्टेप ही होता है, ठीक है, मीजोमेरिक जो होता है वो सिंगल स्टेप ही होता है, वो शायद मूव कर सकता है पर सिंगल स्टेप ही होगा, इतना याद रखना। तो हमें मीजोमेरिज्म बहुत ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो गया, ठीक है। अब इस चीज़ को हम समझने की ट्राई करते हैं। आई थिंक एक चीज़ मैंने नहीं समझा, देखिए ये अगर एक्सेप्ट कर रहा है तो इसको प्लस एम बोलेंगे। किसको प्लस एम बोलोगे, किस पे प्लस एम दिख रहा है? ऑक्सीजन पे। और कार्बन के ऊपर क्या देखने मिलेगा? नहीं नहीं, सॉरी सॉरी, जो एक्सेप्ट करता है उसके ऊपर याद रखना नेगेटिव चार्ज आया और आप एम लगा देना। तो यहाँ ऑक्सीजन क्या शो कर रहा है? माइनस एम इफेक्ट। और कार्बन जिसने डोनेट किया उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है। समझ गए इस चीज़ को? जस्ट हम इंडक्टिव में जो पढ़ के आए ना वही कंसेप्ट यहाँ पे लगाना है। बट इतना सा याद रखना कि वहाँ पे हम क्या कर रहे थे, इंडक्टिव। इंडक्टिव इफेक्ट में क्या कर रहे थे, सिंगल बॉन्ड को आप चीज़ें तोड़ रहे थे इलेक्ट्रोनेगेटिव वाइज। समझ में आ रहा है? सिंगल बॉन्ड को हम ऑसिलेट कर रहे थे। ये आई थिंक बहुत क्लियर होगा। देखिए मैं जस्ट अभी वापस बता देता हूँ आपको, यहाँ पे देखने की ट्राई करते हैं। आई थिंक मैंने बताया है ये चीज़। हम्म, एक मिनट एक मिनट जस्ट देखिए। यस, ये देखिए, ये जो इलेक्ट्रॉन है सिग्मा इलेक्ट्रॉन, अगर यहाँ पे सी एल है तो ये इधर मूव हो रहा है, दिख रहा है। ये सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स का अगर ट्रांसफ़र होता है तो उसको हम प्लस आई और माइनस आई बोलते हैं। आपने यहाँ पे समझा है कि इधर आया तो ये माइनस आई, इसने डोनेट किया तो इसको प्लस आई। यही कंसेप्ट यहाँ पे लगाना है। बट कंसेप्ट में डिफरेंस क्या आ जाएगा? डिफरेंस यही आ जाएगा कि ये पाई इलेक्ट्रॉन्स का मोमेंट हो जाएगा, ना कि सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स का। बस शाबाश, समझ में आ गया हमें। अब इसी चीज़ को आगे बढ़ते हुए लेके चलते हैं। अगर एक्सटेंड कर देते हैं मीजोमेरिज्म को, ये ये एक ही मॉलिक्यूल पे हो रहा था, ध्यान से देखने की ट्राई करना। पर अगर इस चीज़ को मैं एक्सटेंड कर दूं, एक नई लेवल पे लेके चले आ जाऊं, क्यों? क्योंकि मीजोमेरिज्म जो है अगर एडजेसेंट, उसके बगल में अगर पाई इलेक्ट्रॉन लगा हुआ है, मतलब पाई बॉन्ड बना हुआ है, पॉजिटिव चार्ज है, नेगेटिव चार्ज है, लोन पेयर है या ऑड इलेक्ट्रॉन है, एक एक करके मैं समझाऊंगा। पीडीएफ भी आपको मिलेगी, डाउनलोड कर सकते हो आप, ठीक है। इसको समझते हैं, इन सब की वजह से आपको अगर मीजोमेरिज्म एक्सटेंड होते हुए दिखेगा तो उसको हम बोल देते हैं कॉन्जुगेशन। जस्ट मैं ऊपर यहाँ पे एक एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाने की ट्राई करता हूँ। देखिए ये रहा हमारा पॉइंट। अब यहाँ पे देखने की ट्राई करना, यहाँ पे डबल बॉन्डेड थे, यहाँ पे डबल बॉन्ड है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, ध्यान से देखने की ट्राई करो। यहाँ से मैं इलेक्ट्रॉन्स इसको देता हूँ और यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स इसको देता हूँ, मतलब एट दी एंड सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है? ऑक्सीजन। तो ऑक्सीजन ने खींचा तो इसके ऊपर आ गया नेगेटिव चार्ज, और ये बॉन्ड का मैंने पॉजिटिव, क्योंकि हमेशा याद रखना एक बॉन्ड पॉजिटिव और नेगेटिव से ही बनता है। एक बॉन्ड हमेशा पॉजिटिव और नेगेटिव से बनता है, और नहीं तो दो इलेक्ट्रॉन साथ आते हैं तो बॉन्ड बनता है। तो ये मैंने क्या किया, इस बॉन्ड को मैंने तोड़ा और एक तोड़ के तुझे दे दिया नेगेटिव, क्योंकि वो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव था, और इसको मैंने दे दिया पॉजिटिव। आई थिंक इतना क्लियर हुआ आपको। ओके, यही सेम टू सेम बॉन्ड को मैंने तोड़ा हुआ है, यहाँ पे मैंने रखा पॉजिटिव, क्योंकि नेगेटिव खींच रहा है तो यहाँ पे भी आ जाएगा नेगेटिव, इस चीज़ को समझिए। और यहाँ पे आपने पॉजिटिव रखा था, यहाँ पे नेगेटिव रखा था। आई होप ये साइन आपको बहुत अच्छे से समझ में आया। अब ये पॉजिटिव नेगेटिव को हम एक साथ मिक्स कर देंगे, देखिए ध्यान से, तो एक और कंपाउंड हमें मिल जाएगा। दिखा, यहाँ पे डबल बॉन्ड बन जाएगा पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव का, सॉरी पॉजिटिव एंड नेगेटिव का। और यहाँ पे आपको नेगेटिव चार्ज के साथ और पॉजिटिव चार्ज के साथ अलग-अलग चीज़ें मिल जाएंगी। ये एक नया, देखो ये एक्सटेंड हो रहा है, ये कौन सा है, इसको हम बोलते हैं, ध्यान से सुनने की ट्राई करना, this type of mesomerism is known as conjugation. क्यों ये? क्योंकि ये एक्सटेंड कर रहा है, किसके बेसिस पे डिपेंड हो रहा है, पाई इलेक्ट्रॉन्स के। इसके लोग क्या बोलेंगे इसको, पाई पाई कॉन्जुगेशन बोलेंगे। अब याद रखना मीसोमेरिक इफेक्ट सिर्फ यही होता है, पाई इलेक्ट्रॉन्स का ट्रांसफर, बस उसको ही मीसोमेरिक आप बोलते हो, बस और कुछ नहीं है। बट उसमें भी एडवांस क्या है, अगर बगल में पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं, पाई की वजह से हो रहा है तो उसको हम बोलेंगे पाई पाई कॉन्जुगेशन। क्लियर हुआ? यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने पॉजिटिव चार्ज रखा हुआ है तो ये क्या हो जाएगा, जस्ट हम सीख चुके हैं, पाई बॉन्ड का मैंने समझा दिया, कॉन्जुगेशन होता है, पॉजिटिव चार्ज की वजह से भी हो सकता है। देखिए इधर ये बॉन्ड जो है पॉजिटिव नेगेटिव बनाएगा, यहाँ पे पॉजिटिव पहले ही से था तो मैंने यहाँ पे नेगेटिव बना लिया, ध्यान से देखिए, और यहाँ पे मैंने पॉजिटिव कर दिया, ठीक है। अब ये नेगेटिव और पॉजिटिव करके यहाँ पे डबल बॉन्ड बना देगा और यहाँ पे हमारा पॉजिटिव रह के रह ही जाएगा। यही हो रहा है, इसको ही हम क्या बोल रहे हैं, कॉन्जुगेशन बोल रहे हैं। कॉन्जुगेशन में इतना याद रखिएगा, डबल बॉन्ड जो है ना वो डीलोकलाइज हो रहा है, मतलब अपनी पोजीशन चेंज कर रहा है। बस अब इतना याद रख लीजिए, permanent displacement of pi electron, आपको पाई इलेक्ट्रॉन मूव करना है। अगर किसके पॉजिटिव के इन्फ्लुएंस में हो रहा है तो उसको हम क्या बोल देंगे, पॉजिटिव चार्ज पाई कॉन्जुगेशन। ऐसे यहाँ पे हो रहा था तो पाई पाई कॉन्जुगेशन बोला गया। नेक्स्ट वाला देख लो तो यहाँ पे लोन पेयर की वजह से हो रहा है, वही कंसेप्ट लगाया हूँ मैं, तो इसको हम क्या बोल देंगे, ध्यान से देखना, conjugation on the behalf of negative charge, ठीक है। देखिए देखिए यहाँ पे देखिए, ये नेगेटिव चार्ज था, ये ऑक्सीजन जो है इसको कैप्चर करने की ट्राई किया, मतलब बॉन्ड थे, आपको पता होगा इलेक्ट्रॉन्स में पॉजिटिव एंड नेगेटिव स्पिन्स आते हैं। अभी के लिए सिर्फ इतना समझो, बॉन्ड जो है एक पॉजिटिव और नेगेटिव से बना हुआ है, ठीक है। इस बॉन्ड को मैं ब्रेक करता हूँ तो नेगेटिव साइन कौन ले लेगा, चार्ज कौन आ जाएगा, ऑक्सीजन पे आ जाएगा। आई होप ये सब चीज़ें आपको बहुत क्लियर होंगी, ठीक है। तो ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव डाल दिया आपने, ऊपर क्या रह जाएगा बेटा, पॉजिटिव रह जाएगा, एंड पॉजिटिव नेगेटिव साथ में मिलके क्या बना लेंगे, डबल बॉन्ड बना लेंगे। आई होप इतना क्लियर है।
पर जब बेंजीन में आते हो, जब बेंजीन में आते हो तो चार रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स आपको मिलते हैं कॉन्जुगेट करते हुए, और इसलिए बेंजीन वाले जितने भी, याद रखना, जितने ज़्यादा कॉन्जुगेशन उतना ज़्यादा स्टेबिलिटी, जितना ज़्यादा कॉन्जुगेशन उतना ज़्यादा स्टेबिलिटी। अभी के लिए सिर्फ इतना याद रखो, एज कॉन्जुगेशन इंक्रीज मतलब कितना आप रेजोनेट करवा पा रहे हो उतना ज़्यादा उसकी स्टेबिलिटी बढ़ते हुए जा रही है। इस चीज़ को समझ जाइए, ठीक है। ओके, यहाँ पे भी वही चीज़ मैं समझाने की ट्राई किया हूँ, इसको मैं नेक्स्ट फिगर के थ्रू आपको समझाता हूँ। देखिए अब मीजोमेरिज्म हमें समझ में आया कि मीजोमेरिज्म क्या था, दैट इज पाई इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र था वन प्लेस टू अनदर, मतलब डिस्प्लेसमेंट, और उसको ही हम क्या बोल रहे थे, मीजोमेरिज्म। मीजोमेरिज्म से ही हमने कॉन्जुगेशन को सीख लिया, क्योंकि ये बड़े एक्सटेंट पे मीजोमेरिज्म मतलब एक मॉलिक्यूल पे ही नहीं ट्रांसफ़र हुआ, दूसरे तीसरे पे भी चला जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखिए हमें ऐसा लगना चाहिए कि वन टू वन टू, वन से टू पे चला गया, वन से टू पे चला गया, तो इसको मीजोमेरिज्म बोलोगे। पर देखिए ये हुआ है वन टू वन टू, चार्ज आना चाहिए था टू पे, चला गया है फोर पे। तो ऐसा जब हो जाए, जैसे कि यहाँ पे देखिए नेगेटिव चार्ज, तो पॉजिटिव कहाँ पे आना चाहिए था, यहीं पे आना चाहिए था, पर पॉजिटिव चार्ज फोर्थ पे आ गया, तो इसको हम कॉन्जुगेशन बोलते हैं। ये एक एक्सटेंशन हो चुका है, समझ रहे हो, तो उसको हम कॉन्जुगेशन बोल रहे थे। यहाँ पे मैंने वही कॉन्जुगेशंस को आपको समझाया हुआ है। यहाँ पे मैंने लिखा होगा लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, साथ में ऑड इलेक्ट्रॉन्स भी लिखे होंगे, तो ये ऑड इलेक्ट्रॉन्स वाला कंसेप्ट मैंने यहाँ पे समझाने की ट्राई की है। आई थिंक आपको क्लियर होगा। दो बॉन्ड दो इलेक्ट्रॉन से बनते हैं, इसको मैंने तोड़ दिया तो मतलब यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन आ गया और यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन आ गया है, डबल बॉन्ड बना चुके हैं, और ये जो इलेक्ट्रॉन था ये यहीं पे बच चुका है, ठीक है। सिंपल सा कंसेप्ट है, आप लगाओगे आपको समझ में आएगा, बट आपको पता रहना चाहिए ये हो क्यों रहा है, कैसे डबल बॉन्ड को ट्रांसफ़र कर रहे हो, मीजोमेरिज्म के थ्रू हम कर रहे हैं, ठीक है। बट एक प्रॉब्लम है, मीजोमेरिज्म जब बेंजीन की बात आती है तो does not operate at meta position. ये तो नया कंसेप्ट है। जब भी मेटा पोजीशन पे कुछ लगा हो, समझो ऐसा कुछ है, ठीक है, यहाँ पे आपने ओ एच लगाया हुआ है और यहाँ पे सी एच थ्री लगाया हुआ है, तो यहाँ पे आप चाहे जितने कंसेप्ट लगा लो, ठीक है, आप यहाँ पे इंडक्टिव इफेक्ट का कंसेप्ट लगाओगे, ये क्या लगाओगे, ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है कि डोनेट करता है, डोनेट करता है, तो डोनेट कर रहा है तो ये प्लस आई इफेक्ट शो करेगा, इतना हमें समझ में आ रहा है, ठीक है। पर यहाँ पे आप मीजोमेरिक इफेक्ट नहीं लगा सकते। क्यों नहीं लगा सकते? द रीज़न इज, मैं यही बता रहा हूँ, मेटा पोजीशन पे मीजोमेरिक इफेक्ट एक्टिवेटेड नहीं होता, ठीक है। तो आपके दिमाग में आना चाहिए सर ऐसा कैसे आप बोल सकते हो, कुछ तो रीज़न होगा कि वहाँ पे एक्टिवेट क्यों नहीं है, वो चीज़ बताओ। तो यस, हमारे पास उसका भी आंसर है। देखिए मैंने यहाँ पे सिर्फ एक टॉलविन लिया हुआ है, देखिए, जिसको हम मिथाइल बेंजीन भी बोलते हैं। अब यहाँ पे देखिए, अगर मैं ये बॉन्ड तोड़ के इसको रेजोनेट कराने की ट्राई करता हूँ, ध्यान से देखने की ट्राई करना, ये फिगर आप देख लेते हो तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखिए या हाइड्रोजन से मैं एक इलेक्ट्रॉन उठाता हूँ, देखिए ये बॉन्ड को मैंने ब्रेक किया हुआ है और यहाँ से एक हाइड्रोजन उठाया हुआ है, यहाँ पे डबल बॉन्ड, समझिए ये रहा, सॉरी सॉरी यहाँ पे अभी के लिए सिर्फ उतने अच्छे से मैं फिगर नहीं बना पा रहा हूँ क्योंकि स्क्रीन छोटी है, बट अभी के लिए इतना याद रखिए, यहाँ पे आपको रेजोनेट नेगेटिव चार्ज देते हुए दिखेगा, मतलब ऑर्थो पोजीशन पे, पैरा पोजीशन पे दिखेगा, and same goes with ortho पे पोजीशन पे। जब भी आप रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनाते हो, आई थिंक आप 12th में होगे तो आपको इतना पता होगा, जब भी हम रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनाते हैं ना, तो जो चार्ज का आप डिस्ट्रीब्यूशन करा रहे हो, फिर वो प्लस हो या माइनस हो, कुछ भी चार्ज का आप डिस्ट्रीब्यूशन जो करा रहे हो ना, तो मेटा पोजीशन पे चार्जेस नहीं आते, दिख रहा होगा आपको, सिर्फ ऑर्थो पोजीशन पे आया है, पैरा पोजीशन पे आया है एंड ऑर्थो पोजीशन पे आया है, ठीक है। और इसीलिए, और दैट्स इज द सिंपल रीज़न जिसकी वजह से मीजोमेरिज्म कहाँ पे एक्टिवेट नहीं होता, मेटा पोजीशन पे एक्टिवेट नहीं होता, क्योंकि वहाँ पे कुछ अटैच नहीं हो रहा है। इस चीज़ को समझिए। यहाँ पे भी मैंने दूसरा फिगर बनाया हुआ है, आप देख सकते हो इस चीज़ को, यही सेम है। आपको जब फिगर्स देखने चलोगे तो यहाँ पे एक ऑर्थो पे मिल जाएगा, एक पैरा पे मिल जाएगा, एक ऑर्थो पे मिल जाएगा, बट यहाँ पे मेटा पोजीशंस पे आप रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जब घुमा रहे हो ना, मीजोमेरिज्म बेंजीन में कर रहे हो, तो आपको नहीं दिखेगा कि चार्ज वहाँ पे आ रहा है। That means mesomerism meta position पे एक्टिवेट नहीं होता। आई होप बहुत मैं यहाँ पे क्लियर होऊँगा, ठीक है। अब चलिए कुछ सिम्बॉल्स के बारे में हम सीख लेते हैं। सिम्बॉल्स क्या होते हैं, कैसे टाइप के होते हैं, उसको समझने की ट्राई करते हैं, क्योंकि ये कहीं ना कहीं आपको मिल जाएगा और काम आता है। तो देखिए ऐसा सिंबल जो होता है जिसमें ऐसा एरो लगा हुआ है, तो इसको हम बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट ऑफ टू इलेक्ट्रॉन, क्योंकि ये एरो जो है फुल्ली ऐसा है, समझ रहे हो, तो दो इलेक्ट्रॉन। और ऐसा एरो हो या ऐसा एरो हो तो यहाँ पे हाफ इलेक्ट्रॉन, मतलब एक ही इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र हो रहा है, ठीक है। इस चीज़ को याद रखना। इतने देर से हम लोग क्या कर रहे थे, दो इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफ़र करा रहे थे, इसीलिए मैंने यहाँ पे फुल्ली बनाया हुआ है, देखा आपने। सेम कभी कभी आप देखोगे इसका मतलब, ये एरो का मतलब होता है रिएक्शन प्रोसीड हो रहा है, आगे फॉरवर्ड बढ़ रहा है। अगर रिएक्शन ऐसा करके मैं यहाँ पे क्रॉस कर दूँ, दैट मीन्स रिएक्शन जो है आगे टेक प्लेस नहीं होगा, मतलब रिएक्शन प्रोसीड नहीं होगा। जस्ट हमने एक चीज़ देखा था, मैंने आपको बताया होगा, ऐसा कुछ सी एच फोर ऐसा बताया होगा और इसका रिएक्शन एन ए ओ एच के साथ करा रहा हूँ मैं, तो ये पॉसिबल नहीं है, तो मैं यहाँ पे क्रॉस कर सकता हूँ। क्यों? क्योंकि मैंने आपको बोला था ये कोवेलेंट है, चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है ही नहीं, तो प्लस माइनस आई कुछ इफेक्ट नहीं देखने मिलेगा और यहाँ पे आपका ये जो है ओ एच वो अटैक भी नहीं कर पाएगा। तो ये समझ में आया होगा।
रिवर्सिबल, इरिवर्सिबल, जिसको हम इक्विलिब्रियम भी बोलते हैं, आपने देखा होगा, ये भी पढ़ा होगा, तो ये भी देख लेना चार्ज। अगर मैं स्टेप्स को ऐसे ऐसे लिख रहा हूँ दैट मीन्स ये मल्टीपल स्टेप है। तो कभी आप देखोगे एल्डोल कंडेंसेशन और रिएक्शंस लिखते हो ना, तो कभी डायरेक्ट आप रिएक्टेंट लिखो और डायरेक्ट प्रोडक्ट बनाना है उसका, कभी-कभी हो जाता है क्योंकि डायरेक्ट प्रोडक्ट्स हमें बनाने पड़ते हैं। बड़े लेवल की मैं बात कर रहा हूँ, बीएससी में आओगे, एमएससी, यूपीएससी, कुछ भी एग्जाम्स देते हो वहाँ पे ये लिखते हो तो याद रखना मल्टीपल जब स्टेप्स होते हैं ना तो हम ये डायरेक्टली बना के प्रोडक्ट बना देते हैं, ना कि हर एक चीज़ को क्लासीफाई करके और अच्छे से लिखने बैठते हैं, ठीक है। अभी आता है कि how will how will achieve this conversion. अब यहाँ पे कन्वर्जन ही डायरेक्टली आपको बताना है, तो ये मल्टीपल स्टेप वाला ही बताया गया। देखो ध्यान से, मैंने ये बताया, डायरेक्टली ये बता दिया है। दो स्टेप रिएक्शन में याद रखना, दो स्टेप रिएक्शन था तो दो एरो करके मैंने डायरेक्टली प्रोडक्ट लिख दिया है, ना कि दोनों स्टेप्स बताए हैं। तो ये एरोज का भी मतलब कुछ होता है। ये देखिए, ये एरो ऐसा कुछ निकाल दिया जाए, इसका मतलब क्या होता है, रीअरेंजमेंट रिएक्शन, जिसको हम क्या बोलते हैं, inversion of configuration during reaction. कभी-कभी रीअरेंजमेंट रिएक्शन करना है तो आप ऐसे करके बताओगे रीअरेंज हो रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये आपने देखा होगा, इसको बोलते हैं मीजोमेरिज्म। इतनी देर से जो हम कर रहे थे, यहाँ पे देख के समझ में आया होगा कि ये चार्ज वापस ऐसे डिस्ट्रीब्यूट होकर यहाँ पे आ सकता है, तो इसको हम क्या बोलोगे, मीजोमेरिज्म। मैं बहुत अच्छे से समझा चुका हूँ आई थिंक। और इसको बोलते हैं, ऐसा डॉटेड डॉटेड आपको मिलता है, तो इसको हम बोलते हैं प्रपोज स्टेप। आई थिंक इतना क्लियर होगा। सारे साइंस जो थे वो मैंने बता दिए हैं, क्योंकि जैसे जैसे मैं आगे बढ़ता चलूँगा ये चैप्टर्स जो है थोड़ा हार्ड होते चलेगा। मतलब हम लेवल धीरे से चालू किए थे, आपको पता चला होगा, और बढ़ते हुए जा रहे हैं, ठीक है। तो एक एक चीज़ें करते हुए चलेंगे, ऐसा नहीं होगा कि आपको नहीं समझ में आएगा। Next is essential condition for conjugation. Conjugation मतलब मीजोमेरिज्म की ही हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो मीजोमेरिज्म या कॉन्जुगेशन के लिए क्या चाहिए होता है, तो पहला तो चाहिए आपको पता होगा शिफ्टिंग ऑफ पाई इलेक्ट्रॉन्स कर रहे हो, मतलब क्या होना चाहिए, एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन होना चाहिए। इतना समझ में आ रहा है क्या आपको? इतना मैं क्लियर हूँ क्या? ओके, चलिए प्लेनरिटी की बात करते हैं। तो प्लेन में होना चाहिए, प्लेन में होना चाहिए मतलब ध्यान से देखने की ट्राई करो, रिपल्शंस ज़्यादा नहीं होनी चाहिए दो मॉलिक्यूल के बीच में कि वो बाहर निकल जाए, ठीक है। यहाँ पे देखोगे तो आपको समझ में आएगा। देखिए ये, अब यहाँ पे जस्ट हम सीखे थे कि पॉजिटिव नेगेटिव बना दो, बॉन्ड पे पॉजिटिव नेगेटिव बना दो एंड पॉजिटिव बना दो, ठीक है, ये हम देख चुके थे। अब कैसे कन्वर्जेंस करोगे, कन्वर्जेंस करने की बारी जब आएगी, देखिए एक मिनट, हाँ ओके, अब देखिए ये पॉजिटिव नेगेटिव जो है वो टूट चुका है, तो यहाँ पे इन लोगों ने क्या किया है, देखिए एक नेगेटिव बनाया, यहाँ पे एक पॉजिटिव बनाया है, ठीक है।
फिर ये बॉन्ड को तोड़ा हुआ है उन लोगों ने, यहाँ पे पॉजिटिव रख दिया और यहाँ पे नेगेटिव बना दिया, पॉजिटिव नेगेटिव ज्वाइंट हो चुका है, दिखा आपको, और एक डबल बॉन्ड बन चुका है यहाँ पे और यहाँ नेगेटिव रह गया। इतना आप समझिए, पॉजिटिव नेगेटिव आप करने बैठोगे अच्छे से आपको समझ में आएगा। बस एक कंसेप्ट क्लियर रखना, एक बॉन्ड पॉजिटिव और नेगेटिव से बनता है बस, ठीक है। पर सेकंड रिएक्शन देखिए, सेकंड में कॉन्जुगेशन नहीं देखने मिलेगा, क्यों? क्योंकि ये sp2 हाइब्रिडाइज थे सब, दिख रहा है sp2, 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 but यहाँ पे आपको sp3 हाइब्रिडाइजेशन देखने मिल रहा है। sp3 में कभी पॉसिबल ही नहीं है कि कॉन्जुगेशन हो जाएगा, so conjugation is not possible, मतलब mesomerism it's not possible. Okay, planarity condition just मैं आपको वही बताया कि सेटिस्फाई होना चाहिए कॉन्जुगेशन के लिए, वन एंड से दूसरे एंड तक पूरा, मतलब ऐसे ऐसे जब आप लेके आ रहे हो ना, पूरा चलना चाहिए। कंटिन्यूएशन में है चार्ज, मोमेंट चल रहा है तो मतलब कॉन्जुगेशन होता रहेगा, पर बीच में अगर sp3 ऐसे कुछ आ गया तो कॉन्जुगेशन नहीं होगा। बस इतना याद रखिए, दैट्स इनफ। यहाँ पे वही फिगर्स के थ्रू मैं आपको समझाने की ट्राई किया हूँ कि sp3 कभी भी कॉन्जुगेशन नहीं करता, sp2 और sp कर सकते हैं, double bond and triple bond, ठीक है। Okay, if conjugation is due to lone pair, अगर कॉन्जुगेशन सिर्फ लोन पेयर से हो रहा है then orbital energy must be same, इस चीज़ को याद रखते हैं। कॉन्जुगेशन अगर लोन पेयर से हो रहा है तो ऑर्बिटल एनर्जी सेम होनी चाहिए। देखिए ऑर्बिटल एनर्जी मतलब क्या होता है, ये टू पी ऑर्बिट का है, ये थ्री पी ऑर्बिट का है। आपको पता होगा क्लोरीन, पहले फ्लोरीन आता है फिर क्लोरीन आता है, तो ये थ्री पी ऑर्बिट का आता है, ठीक है, और ये जो है ये टू पी ऑर्बिट का। इतना आपको बहुत अच्छे से क्लियर होगा, ठीक है। तो सेम ऑर्बिट्स के होने चाहिए, ठीक है, सेम ऑर्बिट्स के होंगे तो सबसे ज़्यादा इफेक्टिव कॉन्जुगेशन देखने मिलेगा। और इनइफेक्टिव के लिए याद रखना, इनइफेक्टिव कब कॉन्जुगेशन हो जाता है, अच्छे से कॉन्जुगेशन कब नहीं हो पाता, जब सिर्फ एक ही चीज़ में देख रहे हैं, ये चीज़ याद रखना लोन पेयर में, तो ये पॉसिबल नहीं है। देखिए कैसे हो रहा है, इसको मैं समझाने की ट्राई करता हूँ आपको, आई थिंक क्लियरली समझ में आ जाएगा। जस्ट ये यहाँ पे कन्वर्ट होगा, ये यहाँ पे होगा, और सेकंड आप स्टेप करके बना सकते हो, इतनी देर से हम वही सीख रहे थे, आप इजीली कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आपको एक चीज़ देखने मिलेगा कि सेम है ऑर्बिट, कॉन्जुगेशन इफेक्टिव, नहीं सेम है कॉन्जुगेशन नॉट इफेक्टिव। बट इतना याद रख लो, इनफ है, आपके लेवल पे चल जाएगा। आगे बढ़ते हैं। Orbital energy is equal conjugation due to lone pair inversely related to electronegativity. इसका मतलब क्या हुआ, आपके दिमाग में आना चाहिए, अरे भाई ये क्या बता दिया आपने। तो कॉन्जुगेशन जो होता है ना, किसकी बात कर रहे हैं अभी तक हम लोन पेयर की बात कर रहे हैं। कॉन्जुगेशन कब इफेक्टिव होगा, किसके बेसिस पे चेक करते हो आप? इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। अभी सोचो कोई इलेक्ट्रोनेगेटिव कंपाउंड है, अपने तरफ डबल बॉन्ड को बहुत अच्छे से खींच के रखा है, तो आप उसको मूव करा पाओगे क्या? नहीं, तो कॉन्जुगेशन पॉसिबल नहीं है। जितना ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा एटम उतना कम कॉन्जुगेशन हो जाएगा। आई थिंक इतना क्लियर होगा। देखिए यहाँ पे मैंने नाइट्रोजन लिया है दैट इज़ एन एच टू, और यहाँ पे ओ एम ई लिया हूँ, मतलब ये आई थिंक आपको समझ में आया होगा, ठीक है। नेक्स्ट फ्लोरीन लिया है, यहाँ पे नाइट्रोजन की हमको पता है कितना होता है, दैट इज़ 3.1, 3.8 एंड 4.1। क्या है ये? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी सबसे ज़्यादा है? फ्लोरीन की। तो ये देखिए कॉन्जुगेशन इसमें सबसे मिनिमम होगा। क्यों ऐसा? क्योंकि ये बोलेगा ही नहीं कि डबल बॉन्ड मेरा ट्रांसफ़र करो। समझ में आ रहा है? डबल बॉन्ड आप ट्रांसफ़र नहीं कर पाओगे क्योंकि वो पहले से ही इलेक्ट्रॉन खींच रहा है, ठीक है। बट यहाँ पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है, नाइट्रोजन जो है वो थ्री फ्रीली पाई बॉन्ड्स को मूव करवा सकता है, मतलब इसके जो लोन पेयर है इसको यहाँ पे मूव कराओगे आप, डबल बॉन्ड बनाओगे और यहाँ पे नेगेटिव चार्ज बनाओगे। ये सिंपली हो सकता है, पर यहाँ पे पॉसिबल है, यहाँ पे नहीं पॉसिबल है। आप इतना ही याद रखना, conjugation is inversely proportional to electronegativity. Okay, I hope इतना क्लियर होगा आपको अच्छे से। अब हमने कॉन्जुगेशन समझ लिया, मीजोमेरिज्म बहुत अच्छे से समझ लिया। मीजोमेरिज्म मतलब पाई इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र, पाई इलेक्ट्रॉन का एक हद से ट्रांसफ़र होता है, मतलब कुछ एक्सटेंट से ट्रांसफ़र होता है, जैसे कि because of pi bond, because of lone pair, because of positive charge और ऑड इलेक्ट्रॉन्स, तो उसको हम बोलते हैं कॉन्जुगेशन। आई होप इतना क्लियर होगा। अब ये रोल क्या है, रोल क्या है? इतने देर से जो कॉन्जुगेशन पढ़ रहे हो सर, इसका रोल क्या है? जैसे कि हमने इंडक्टिव इफेक्ट में पढ़ा था कि उसका रोल क्या है, उसकी वजह से ही रिएक्शन प्रोसीड हो पाता है, प्लस माइनस बनेगा ही नहीं तो रिएक्शन नहीं हो पाएगा, इतना तो हमने पढ़ लिया था। ऐसे ही रोल क्या है, कॉन्जुगेशन का रोल क्या निकलता है, उस चीज़ को समझते हैं। तो फर्स्ट देखिए, यहाँ पे मैंने लिया है जो, ये देखिए, ये बॉन्ड लेंथ है, ठीक है। तो सिंगल बॉन्ड लेंथ कितना होता है, carbon carbon single bond length होता है 154 पिकोमीटर। प्लीज़ ध्यान से देखने की ट्राई करना, एक्सपेरिमेंट्स वैल्यू है, ए थ्योरेटिकल वैल्यू है, सॉरी थ्योरेटिकल वैल्यू है, बुक्स में दिया गया है। सिंगल सिंगल बॉन्ड लेंथ कितना होता है 154, मैं यहाँ अप्लाई करना दिखा रहा हूँ, प्लीज़ ध्यान से देखना। Double bond carbon carbon double bond कितना होता है 134 picometre, and carbon carbon triple bond कितना होता है 121 पिकोमीटर। सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट कौन सा होता है आपको पता होगा, सबसे stable single bond sigma bond होता है। ओके, अब यहाँ पे देखिए एक कंपाउंड बनाया हुआ है, इसको क्या बोलते हो आप, बहुत ध्यान से बोलते हो कि दैट इज इथीन, ठीक है। यहाँ पे मैंने एक्स लिया, सेम गोज विथ यहाँ पे कंपाउंड्स मैंने बताए हुए हैं, डबल बॉन्ड को मैंने क्या बोल दिया एक्स और सिंगल बॉन्ड को वाई बोल दिया। तो आपको क्या लगता है ये जो सिंगल बॉन्ड है इसका बॉन्ड लेंथ क्या होना चाहिए? आपके दिमाग में क्या आएगा? सर आपने ही तो जस्ट ऊपर बताया सिंगल बॉन्ड का बॉन्ड लेंथ कितना होता है 154 पिकोमीटर, मतलब ये कितना होना चाहिए 1.54 आर्मस्ट्रॉन्ग होना चाहिए, यही होना चाहिए। डबल बॉन्ड कितना होना चाहिए, देखिए डबल बॉन्ड कितना होना चाहिए, देखिए डबल बॉन्ड कितना मतलब वाई जो ये कितना होना चाहिए 134 मतलब 1.34 आर्मस्ट्रॉन्ग होना चाहिए, यही होना चाहिए था। पर ये थ्योरेटिकल वैल्यू है, जब इसको एक्सपेरिमेंट किया गया ना, जब इसको हमने एक्सपेरिमेंट किया तो ये वैल्यूज़ चेंज मिले हमें, ठीक है। कैसे चेंज मिले ज़रा समझने की ट्राई करते हैं कैसे चेंज मिला। तो ये 1.34 होना चाहिए था क्या डबल बॉन्ड, बट ये कितना निकलता है डबल बॉन्ड, देखो 1.346। इसका मतलब ये समझ में आता है कि double bond length directly proportional to conjugation है। जब कॉन्जुगेशन कोई कंपाउंड में बढ़ेगा, क्योंकि डबल बॉन्ड है तो कॉन्जुगेशन करा पाओगे आप, जब भी कॉन्जुगेशन होगा तो डबल बॉन्ड लेंथ जो है वो इंक्रीज हो जाता है। थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट में आपको इंक्रीज मिलेगा, क्यों? क्योंकि इसका हम स्ट्रक्चर बना सकते हैं। समझ में आ रहा है ये चीज़? देखिए इसका स्ट्रक्चर्स आप बना सकते हो, यस इजीली पॉसिबल है, जस्ट यहाँ पे मैंने बनाया है, आप देख लो। मतलब कॉन्जुगेशन पॉसिबल है, कॉन्जुगेशन हो रहा है, दैट मीन्स कुछ ना कुछ बॉन्ड लेंथ में चेंज आता है, इतना हम समझ गए। तो डबल बॉन्ड लेंथ कैसे याद रखना है आपको, डबल बॉन्ड लेंथ जब भी होता है ना तो हमेशा कॉन्जुगेशन के साथ बढ़ता है, मतलब कॉन्जुगेशन हुआ तो डबल बॉन्ड लेंथ बढ़ जाएगा, बॉन्ड लेंथ बढ़ जाती है डबल बॉन्ड की। पर सिंगल बॉन्ड का कम हो जाता है। देखिए ये सिंगल बॉन्ड वाई की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, हम पढ़ चुके हैं 1.54 आर्मस्ट्रॉन्ग होना चाहिए था, बट रियल में क्या निकलता है ये 1.51, ना कि 4, तो ये कम हो चुका है। अब सर आप बोलोगे सर ये तो बहुत कम है, चलता है इतना तो, यस क्यों चल रहा है, क्योंकि यहाँ पे देखो वेरी हाई कंट्रीब्यूशन नहीं है सेकेंड आइटम का, मतलब ये आइटम और ये आइटम में डिफरेंस नहीं है, दोनों कार्बन है, इसीलिए ज़्यादा कंट्रीब्यूशन नहीं हो रहा है। पर इसी चीज़ को पहले ये याद रख लेना आप, double bond is directly proportional to conjugation, अच्छे से समझना, अभी जस्ट मैं सिखाया हूँ। Single bond is inversely proportional to conjugation, क्योंकि कॉन्जुगेशन हुआ सिंगल बॉन्ड का तो सिंगल बॉन्ड का होना चाहिए था 1.54, ये हो चुका है 1.51, मतलब कम होता है। ये क्लियर हुआ आपको, बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब यही चीज़ हम थोड़ा कंसीडर करने की ट्राई करते हैं, ध्यान से देखने की ट्राई करना। यहाँ पे मैंने आपको तीन कंपाउंड्स दिए हैं, देखिए C S three, C S two, C H two double bond C H and C L. यहाँ पे मैंने लिखा है एक्स, यहाँ पे लिखा है वाई, यहाँ पे लिखा है जेड। अब ये बताओ कौन सा बॉन्ड है, सिंगल है कि डबल बॉन्ड है? सब सिंगल बॉन्ड है। तो सिंगल बॉन्ड वाला कंसेप्ट लगाइए आप, सिंगल बॉन्ड कॉन्जुगेशन। तो कॉन्जुगेशन जिसमें कम होगा, सिंगल बॉन्ड सबसे अच्छा माना जाएगा उसमें। बॉन्ड लेंथ प्लीज़ याद रखना, यहाँ बॉन्ड लेंथ की बात रही है। बॉन्ड लेंथ किसका सबसे ज़्यादा होगा यहाँ पे, जिसमें सबसे कम कॉन्जुगेशन होगा। देखते हैं, चलिए चलिए देखते हैं। यहाँ पे एक चीज़ हमें समझ में आ रहा है कि ये जो पहला कनेक्टेड है, देखिए ये पहला, ये दूसरा, ये तीसरा, तो तीस दूसरे वाले स्ट्रक्चर में ये जो कनेक्शन है, यहाँ पे बगल में आपको एडजेसेंट साइड पे आपको डबल बॉन्ड नहीं मिल रहा है, मतलब ये किससे कनेक्टेड है, एस पी टू नहीं एस पी थ्री से कनेक्टेड है। मतलब ये कॉन्जुगेशन तो यहाँ पे हो ही नहीं रहा है। और जब कॉन्जुगेशन नहीं हो रहा है तो सिंपल सी बात है, इसका तो बॉन्ड लेंथ तो भूल जाओ बहुत कम होगा, ठीक है। So it is single bond length की बात चल रही है यहाँ पे, depends upon conjugation, as conjugation increases single bond length decreases, जैसे हम पढ़ के आ चुके हैं। In compound two chlorine is attach to S P three hybridize, so conjugation is not possible. Just समझा चुका हूँ, कॉन्जुगेशन का मतलब ही होता है पाई इलेक्ट्रॉन्स का मूवमेंट, बट वहाँ पे तो पाई इलेक्ट्रॉन्स है ही नहीं, वहाँ पे एस पी थ्री है, मतलब सिंगल बॉन्ड बना हुआ है। क्लियर हुआ? In compound one and three, compound one and three में देखो कॉन्जुगेशन हो रहा है, इसमें एक ही स्ट्रक्चर बनेगा, कॉन्जुगेट करोगे आप, और नीचे वाले में करोगे तो आपको चार स्ट्रक्चर्स मिल जाएँगे। कहाँ कहाँ पे मिलेंगे हम सीख चुके थे, मेटा पोजीशंस पे नहीं मिलेगा, एक ऑर्थो पे मिला दिख रहा है, और एक पैरा पे मिलेगा, फिर ऑर्थो पे मिलेगा। मीसोमेरिज्म तीन ही जगह पे है, मेटा पे पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो ये थोड़ा याद रखना, मेटा पे पॉसिबल नहीं है, ऑर्थो एंड पैरा पे मिलते हैं। दैट मीन्स जितना मैंने आपको सिखाया था, जितना ज़्यादा कॉन्जुगेशन वैल्यू, जितना ज़्यादा कॉन्जुगेटिंग नंबर, उतना ज़्यादा कॉन्जुगेशन होता है। इस चीज़ को समझते हैं तो मतलब सबसे ज़्यादा कॉन्जुगेशन इसमें ही हुआ, मतलब बॉन्ड लेंथ कॉन्जुगेशन सबसे ज़्यादा उसमें था, तो बॉन्ड लेंथ सबसे कम होना चाहिए, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, समझे हैं इस चीज़ को। मतलब आपका ये जो जेड वाला है वो सबसे लास्ट होना चाहिए। दिख के आपको four consecutive, four member ring आपको मिलेगा, फोर मीजोमेरिक फॉर्म मिल रहा है। यहाँ पे आपको टू मीजोमेरिक फॉर्म मिलता है, वन एंड टू, तो ये मेसोमेरिज्म पॉसिबल है, ठीक है, पर दो ही मिल रहा है, और वाई में तो हो ही नहीं रहा है, तो कोई मतलब नहीं है। बॉन्ड लेंथ की बात करो तो सबसे कम बॉन्ड लेंथ किसमें होगा, इस चीज़ को समझो, सबसे कम होगा जेड में, हम समझ के आ चुके हैं, सिंगल बॉन्ड की बात कर रहा हूँ वहाँ। एक्स में थोड़ा अच्छा होगा एंड वाई में सबसे बेस्ट होगा, ठीक है।
नेक्स्ट एक क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे वही चीज़ मैंने आपको बताया हुआ है कि नंबर ऑफ कॉन्जुगेटिंग स्ट्रक्चर जितना इंक्रीज होगा, जस्ट हम देख के आ चुके हैं, चार कॉन्जुगेटिंग स्ट्रक्चर है, उतना बेस्ट कॉन्जुगेटिंग पोजीशंस पे जितना ज़्यादा पोजीशंस होते हैं उतने ज़्यादा कॉन्जुगेटिंग स्ट्रक्चर्स होते हैं। जैसे कि यहाँ पे चार तीन पोजीशन था, समझ में आ रहा है, एक पोजीशन, दो पोजीशन, तीन position, that means conjugating structures कितने होंगे यहाँ पे, चार होंगे। एक तो ऑफिशियल तो खुद का होगा और ये तीन बन रहे हैं, ठीक है। कंसीडर दी फॉलोइंग कंपाउंड, दूसरा देखते हैं, आई थिंक ये हम पढ़ लेते हैं और यहाँ पे हमारा मीजोमेरिज्म पार्ट वाला जो था वो ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। देखते हैं, देखिए consider the following compound, consider the following compound. यहाँ पे देखिए क्लोरीन मैंने अटैच किया है, यहाँ पे एन एच टू अटैच किया हुआ है, यहाँ पे ओ एम ई अटैच किया है और यहाँ पे मैंने फ्लोरीन अटैच किया है। अब इस चीज़ को समझिए, क्लोरीन आपको पता होगा, जस्ट सिखा के आया हूँ मैंने, थ्री पी ऑर्बिट में आते हैं, ये two P, two P, two P, तो पहले ही ये गेम से बाहर हो चुका है कि कॉन्जुगेशन होगा नहीं, जस्ट हम सीख चुके हैं, क्योंकि कॉन्जुगेशन के लिए पहला क्या रिक्वायरमेंट था हम सीख चुके हैं मीजोमेरिज्म के लिए। पहला रिक्वायरमेंट इज ऑर्बिटल जो हैं वो सिमिलर होने चाहिए, arrange them in increasing order ऐसा बोला गया। तो मतलब जो हमारा एक्स वाला पार्ट है वो तो सबसे गेम के बाहर है, सबसे लास्ट होगा, ये चीज़ समझ गए। तो यहाँ पे वही चीज़ है कि एक्स जो है वो सबसे लास्ट हो गया, चीज़ ये चीज़ क्लियर हुआ। फिर दूसरी बात आती है कि ये देखते हैं, इसमें आपको देखना है सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। देखिए ध्यान से समझने की ट्राई करते हैं, it is problem of double bond. क्यों? क्योंकि देखिए मैंने कहाँ पे ये पूछा हुआ है X Y Z double bond के लिए पूछा हुआ है, वहाँ पे मैंने किसके लिए पूछा था, देखिए सिंगल बॉन्ड के लिए पूछा था। ये बॉन्ड लेंथ सिंगल बॉन्ड के लिए पूछ रहा था, ये प्रॉब्लम किसका है, डबल बॉन्ड लेंथ के लिए मैं पूछ रहा हूँ, किसमें ज़्यादा बॉन्ड लेंथ होगी, डबल बॉन्ड वाले में। तो याद रखना डबल बॉन्ड हम सीख चुके हैं क्या, एक चीज़ हमें पता है कॉन्जुगेशन बढ़ेगा, डबल बॉन्ड लेंथ बढ़ेगी, मतलब सबसे ज़्यादा कॉन्जुगेशन जिसमें होगा सबसे अच्छा बॉन्ड लेंथ उसमें होगा। कॉन्जुगेशन सबसे ज़्यादा कब पॉसिबल होता है, जब कोई उसको याद रखना, यहाँ पे हमने सीख क्या है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत ज़्यादा है, मतलब ये अपनी तरफ खींचेगा, पाई इलेक्ट्रॉन्स को मूव नहीं कराने, कराने देगा, मतलब इसमें कॉन्जुगेशन सबसे कम, मतलब डबल बॉन्ड लेंथ जो है वो सबसे कम, मतलब डब्लू आएगा एक्स के बाद। ये चीज़ क्लियर हुआ, एक्स के बाद डब्लू आ गया, आई थिंक बहुत क्लियर होगा। उसके बाद देखना है और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी नाइट्रोजन और ऑक्सीजन में से किसकी ज़्यादा है, ऑक्सीजन की ज़्यादा है बेटा, तो उसके बाद आ जाएगा आपका जेड, एंड लास्ट में क्या आ जाएगा वाई। ये चीज़ आई थिंक बहुत मैं क्लियर होऊँगा और इससे ज़्यादा डिटेल में आपको बॉन्ड लेंथ वाइज कुछ नहीं बता सकता। हम क्या सीख रहे हैं, कॉन्जुगेशन हमने सीखा, मीजोमेरिज्म सीखा, उसका यूज़ कहाँ पे करना है, क्वेश्चंस किससे सॉल्व करने हैं, बॉन्ड लेंथ का क्वेश्चन सॉल्व करना है आपको, ऐसे करना है। आई थिंक बहुत क्लियर होगा, ठीक है।
तो यहाँ पे हमें समझ में आ चुका है, अगर आप इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी निकालते हो ना तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी यहाँ पे वही मैंने बताया हुआ है, फ्लोरीन की सबसे ज़्यादा है एंड दैट्स द रीज़न वो कम हो जाता है, बॉन्ड लेंथ जो उसके कम हो जाते हैं। तो सबसे ज़्यादा बॉन्ड लेंथ किसका होता है, वाई का होता है। वाई जस्ट हम यहाँ पे सिखा चुके हैं, ठीक, देख लेना एक बार आप अच्छे से, आपको समझ में आ जाएगा। क्वेश्चन यही है, मैंने वापस क्वेश्चन यहाँ पे लिखा था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। सेकेंड इंपॉर्टेंट बॉन्ड लेंथ हमें समझ में आ चुका है। अब सेकेंड इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन मीजोमेरिज्म या कॉन्जुगेशन का कहाँ होता है, हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन। अब बोलो कि सर ये क्या नया चीज़ लेके आ गए आप, हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन, इसको भी समझ लेते हैं। देखिए पाई इलेक्ट्रॉन मतलब आप मूव कर सकते हो, इतना तो हमें समझ में आ रहा है, कॉन्जुगेशन होगा, ठीक है। पर ये जो पाई इलेक्ट्रॉन है, देखिए ये चीज़ में मुझे बताना कि सबसे ज़्यादा स्टेबल कौन है, कार्बन सिंगल बॉन्ड स्टेबल है कि कार्बन डबल बॉन्ड स्टेबल है। हमेशा आप बोलोगे कार्बन सिंगल बॉन्ड स्टेबल है as compare to carbon double bond. क्यों? क्योंकि मैं सिखाया हुआ इन्फ्लुएंस में नहीं है, रिपल्शंस प्रॉब्लमेटिक चल रही है, समझो ऐसा कि वो उसके कार्बन के इन्फ्लुएंस में ही नहीं आ रहे हैं वो इलेक्ट्रॉन, मतलब डबल बॉन्ड जो होते हैं वो अनस्टेबल होते हैं, मतलब पाई इलेक्ट्रॉन्स वाले जो डबल बॉन्ड बना रहे हैं ना, पाई बॉन्ड, वो अनस्टेबल होते हैं एंड दैट्स द रीज़न वो टूट जाते हैं, ठीक है। हम सीख चुके हैं, पीछे सीख चुके हैं। अब यही चीज़ यहाँ पे होने की ट्राई हो रहा है कि डबल बॉन्ड जो है वो वीक है, हमें इसको स्ट्रांग बनाना है, तो कैसे बनाओगे, हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन करा दोगे। अब हमें पता है कि पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं, ये बॉन्ड जो होता है वो पॉजिटिव नेगेटिव से बनता है, तो बॉन्ड को तोड़ दो, एक हो गया आपका पॉजिटिव, एक हो गया आपका नेगेटिव। ऐसा सोच लो एक कार्बन पे पॉजिटिव आया, एक कार्बन पे नेगेटिव आ गया। यही कंसेप्ट यहाँ पे हाइड्रोजन में अप्लाई करो तो दो हाइड्रोजन है, दो हाइड्रोजन को तोड़ो, एक को पॉजिटिव बना दो, एक को नेगेटिव बना दो, और दोनों को अटैच करा देते हैं, ठीक है। अटैच कैसे कराओगे, देखो एक पॉजिटिव है नेगेटिव के साथ चला जाएगा, एक पॉजिटिव है नेगेटिव के साथ चला जाएगा, ऐसा कुछ हो जाएगा। बट जब ऐसा होता है ना, ये डबल बॉन्ड आप तोड़ रहे हो ना, जब भी डबल बॉन्ड टूटता है तो कुछ एनर्जी निकलती है और उस एनर्जी को ही हम क्या बोलते हैं, हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन। प्लीज़ याद रखना, डबल बॉन्ड को तोड़ने के लिए या ट्रिपल बॉन्ड को तोड़ने के लिए अनसैचुरेटेड कार्बन को, मतलब अनसैचुरेटेड मतलब डबल और ट्रिपल बॉन्ड वाले कार्बन को सैचुरेटेड कार्बन बनाने के लिए आपको हाइड्रोजन से रिएक्शन करोगे, कुछ एनर्जी निकलेगी, उसको हम बोलते हैं हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन। इससे एक मेन इंपॉर्टेंट चीज़ हमें पढ़नी है, रेजोनेटिंग स्टेबलाइजेशन एनर्जी या रेजोनेंस स्टेबलाइजेशन एनर्जी। इसीलिए मैं ये आपको समझा रहा हूँ, प्लीज़ ध्यान से समझने की ट्राई करो इसको, ठीक है। तो हमें ये चीज़ समझ में आ गया कि heat of hydrogenation is defined as heat released whenever a double bond is completely hydrogenated, ठीक है। डबल बॉन्ड कंप्लीटली हाइड्रोजनेट होगा, हीट रिलीज होगी, उसको ही हम क्या बोलेंगे, heat of hydrogenation. It is also called enthalpy of hydrogenation, जो आप कभी भी फिजिकल chemistry पढ़ोगे तो वहाँ पे ये वर्ड आपको मिलेगा।
It is always exothermic. क्यों समझ में आ रहा है कि हीट हमेशा रिलीज़ हो रही है और कभी भी कोई चीज़ रिलीज़ होता है तो उसको हम एक्सोथर्मिक बोलते हैं। और साइन क्या लगाते हो, समझो 36 डिग्री सेल्सियस रिलीज़ हो रहा है तो इसको क्या लगाओगे, साइन, नेगेटिव साइन लगाओगे, ठीक है, ये पता चला। ओके, तो ये याद रखना थोड़ा, जैसे कि यहाँ पे मैंने लगाया हुआ है, देखो हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन ऐसे लिखा जाता है, 28.3 किलो कैलोरी निकल रहा है एज़ कंपेयर टू ये डबल बॉन्ड के हिसाब से हम देख रहे हैं, डबल बॉन्ड टूट रहा है इसलिए। और माइनस चार्ज क्या शो कर रहा है वहाँ पे, ये माइनस चार्ज ये शो कर रहा है कि वो रिलीज़ हो रहा है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। कभी-कभी ऐसा समझ लो, कभी-कभी ऐसा आ जाए, देखने की ट्राई करो। अगर मैं बोल दूं आपको 26 और 28 में से कम कौन है, तो हमें ऐसा लगता है ट्वेंटी, माइनस ट्वेंटी एट होगा, पर माइनस जो है ना वो सिर्फ दिखा रहा है रिलीज़ हो रहा है, यहाँ पे लेस कौन है 26। प्लीज़ इस चीज़ को अपने दिमाग में रखना, ठीक है। But if double bond is stable, अगर ये डबल बॉन्ड स्टेबल है, समझिए डबल बॉन्ड मैं फ्लोरीन से ज्वाइन करके रखा हूँ और फ्लोरीन जो है ये डबल बॉन्ड को तोड़ने नहीं देगा, तो हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन जो होता है ना वो बहुत कम हो जाता है, समझे, ज़्यादा हीट नहीं निकल पाती है, इस चीज़ को याद रखना। डबल बॉन्ड जब स्टेबल होता है, जो रेजिस्ट करता है हाइड्रोजनेशन को, is lesser resulting heat of hydrogenation, इतना याद रखना, लेस हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन निकलेगा। समझने की ट्राई करते हैं, आई थिंक ये क्लियर कर दूंगा मैं आपको बहुत अच्छे से। और फिर रेजोनेंस स्टेबलाइजेशन एनर्जी पे हम आएंगे, जो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे ही आपको पता चलेगा, ठीक है। देखिए क्वेश्चन है, find out heat of hydrogenation in all of these cases. तो पहला केस ये मिला, दूसरा केस ये, तीसरा, चौथा, आपको फाइंड करना है। तो पहला केस तो हमें दिख रहा है सिंपल सा है, जस्ट हम पीछे देख के आ चुके हैं और मैं आपको सिखाया भी, माइनस ट्वेंटी एट निकलता है, तो ये समझ में आता है कि यहाँ पे हाइड्रोजनेशन करोगे माइनस ट्वेंटी एट निकल जाएगा। हम ये क्या देख रहे हैं, सब याद रखना थ्योरेटिकल वैल्यू देख रहे हैं, ठीक है। सेकंड कंपाउंड से दिख रहा है यहाँ पे कॉन्जुगेशन ही नहीं हो रहा है क्योंकि एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है, आपको समझ में आया होगा, कॉन्जुगेशन नहीं हो रहा है तो यस सिंपली आराम से ये टूट सकता है और बहुत ज़्यादा हीट निकलेगी, मैं समझा चुका हूँ। जब कॉन्जुगेशन हो, यहाँ याद रखो अभी स्टेबिलिटी अच्छी नहीं है इसलिए आराम से टूट गया, हीट ज़्यादा निकली, बस इतना याद रखो आपके लेवल पे। यहाँ पे कॉन्जुगेशन हो रहा है, अब कॉन्जुगेशन हो रहा है मतलब बहुत स्टेबल बन रहा है कंपाउंड। जब स्टेबल बन रहा है मतलब मूवमेंट हो रही है, स्टेबल बन रहा है, इसके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बन रहे हैं, तो ये जो है वैल्यूज़ कम हो जाती है, ठीक है। पर यहाँ पे ऐसे लिखा गया है, देखो कितना लिखा हूँ मैंने यहाँ पे 28 लिखा, यहाँ पे हम सोचते हैं सिंगल बॉन्ड था इसीलिए 28, डबल बॉन्ड है इसीलिए 56 होना चाहिए, डबल बॉन्ड है इसीलिए 56 होना चाहिए, ट्रिपल बॉन्ड है तो तीन बॉन्ड टूटेगा तो कितना होना चाहिए, माइनस एटी फोर। ऐसा लगता है थ्योरेटिकल वैल्यूज़, पर ऐसे काम नहीं करता हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन, प्लीज़ याद रखना। थ्योरेटिकल वैल्यूज़ बॉन्ड के बेसिस पे हमने कैलकुलेट किया, एक बॉन्ड टूटा 28, दो बॉन्ड 56, दो बॉन्ड 56, तीन बॉन्ड 84 निकला, इसीलिए माइनस साइन।
बट एक्सपेरिमेंटली क्या होता है इस चीज़ को समझो। एक्सपेरिमेंटली क्या होगा, डबल बॉन्डेड है, बहुत अच्छा है, कॉन्जुगेशन हो सकता है, हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन बहुत कम होगा, ठीक है, ऑलमोस्ट 28 हम देख के आ चुके हैं। इस चीज़ को याद रखो, यहाँ कॉन्जुगेशन हो ही नहीं रहा है तो यस इतना ज़्यादा हीट निकल सकता है। यहाँ पे कॉन्जुगेशन होगा तो ये 56 नहीं होगा बेटा, 51 हो जाएगा। और यही चीज़ हमें समझ में आ रहा है क्या, यही चीज़ हमें समझ में आ रहा है, बेंजीन में तो 4 रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बन रहे थे कॉन्जुगेशन के थ्रू, मतलब ये तो और स्टेबल है, तो ये और कम हो जाएगा, हीट जो है वो कम निकलेगी। समझ गए इस चीज़ को? तो यहाँ पे हमें समझ में आया कि सेकंड स्ट्रक्चर और fourth structure, second structure and fourth structure, sorry third structure and fourth structure, double bond is stabilise by conjugation, क्योंकि डबल बॉन्ड कॉन्जुगेशन में जा रहा है, और इसके लिए फिजिकल प्रॉपर्टी जो है हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन वो कम है, हम पीछे पड़ चुके हैं। पर यही चीज़ इसी टर्म से हमें पता चलता है एक चीज़ जिसको बोलते हैं resonance stabilization energy. A term resonance stabilization energy वो क्या होता है? Resonance stabilization energy is a difference between, याद रखो, heat of hydrogenation theoretical value minus experimental value, बस यही था। इसीलिए इतनी देर से हम हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन पढ़ रहे हैं। हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन से ही आप रे-, ये रेजोनेंस स्टेबलाइजेशन एनर्जी निकाल सकते हो। जैसे कि देखो, हम यहाँ पे 1,3 पेंटाडाइन का निकाल रहे हैं, 5 कार्बन है, 1,3 पेंटाडाइन, मतलब इसका मैंने यहाँ पे निकाला है हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन। तो आपको पता होगा ये कितना निकलता है, 51 पॉइंट समथिंग निकलता है। सॉरी यहाँ पे मैंने गलत लिख दिया है, आप एक बार देख लेना, 51 पॉइंट समथिंग निकलेगा। यहाँ पे मैंने ट्राई किया है निकालने की, देखो यहाँ पे 56 लिखा, experimental value, theoretical value minus किया और आपको आंसर मिल गया। ये समझ में आया, इसको बोलते हैं हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन। बस इसी डिफरेंस को बोला जाता है that is resonance stabilization energy, ठीक है। यहाँ पे एक क्वेश्चन कभी-कभी आपको आना चाहिए, दिमाग में आना चाहिए, क्योंकि हम जब भी एरोमेटिक और रेजोनेंस नाम सुनते हैं तो बेंजीन दिमाग में आता है। तो calculate the resonance stabilization energy for benzene. तो बेंजीन के लिए करोगे तो बेंजीन में कितने बॉन्ड्स होते हैं, 3 बॉन्ड होते हैं, तो हमें ये पता चलता है 3 बॉन्ड है तो 84 थ्योरेटिकल वैल्यू होनी चाहिए, और माइनस रियल में कितना है, 43 है, सॉरी 49 है। तो ये हमें समझ में आ जाता है कि कितना होता है, अराउंड माइनस थर्टी सिक्स। और ये बहुत बार आपने पढ़ा होगा कि स्टेबलाइजेशन, रेजोनेंस स्टेबलाइजेशन बेंजीन का क्या होता है, 36 किलो कैलोरी होता है। ये चीज़ क्लियर हुआ। नेक्स्ट इज जनरलाइजेशन। इस चीज़ को और अच्छे से समझने के लिए अभी याद रखो फॉर्मूला क्या होता है, resonance stabilization energy is equal to 28, मतलब सिंगल, क्योंकि एक बॉन्ड तो होगा ना भाई, तो 28 आप लिख देना, इंटू एन करना है आपको। एन मतलब होता है कितनी रिंग है, ठीक है, number of double bond in conjugation, कितने डबल बॉन्ड में कॉन्जुगेशन है, एंड सेम गोज विथ क्या एक्सपेरिमेंटल वैल्यूज़ वाला, जिसको हम बोल रहे हैं heat of hydrogenation. So yes, real formula जो आप बुक में पढ़ रहे हो ना, जनरलाइज फार्मूला, ये आपको मिलता है। प्लीज़ याद रखना कैसे बना है, बहुत अच्छे से मैं समझाया हूँ। ये रेजोनेंस स्टेबलाइजेशन एनर्जी, एक बॉन्ड डबल बॉन्ड ले लो, कितने उसमें कॉन्जुगेट कर रहे हैं उसको ले लो और माइनस कर दो हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन से, इसको ही रेजोनेंस स्टेबलाइजेशन एनर्जी बोलोगे। ठीक है, यहाँ पे मैं एक एग्जांपल के थ्रू आपको समझाने की ट्राई करूँगा। देखो, heat of hydrogenation of compound 1 is इतना, calculate double bond resonance stabilization energy. ठीक है, इसको हम समझने की ट्राई करते हैं। हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन आपको दे दिया गया है, रेजोनेंस स्टेबलाइजेशन एनर्जी निकालना है। देखो यहाँ पे हमें समझ में आता है कितना बॉन्ड है उस चीज़ को। देखो 1 2 3 4, डबल बॉन्ड कितने हैं, तो एन की वैल्यू 4 हो चुकी है। बस एक बॉन्ड का इतना होता है, इसको 4 से मल्टीप्लाई कर दो और रियल में कितना दिया गया उसको रख दो, माइनस करोगे जो भी वैल्यूज़ आपके पास निकलती हैं, एंड दैट इज़ सिंपली क्या हो गया आपका रेजोनेंस स्टेबलाइजेशन एनर्जी। सिंपल सा है, आप कैलकुलेट कर सकते हो। आई थिंक इतना आपको बहुत अच्छे से समझ में आ चुका होगा। ठीक है, एसिडिक कैरेक्टर्स भी देखे जाते हैं, एसिडिक कैरेक्टर्स भी हम इससे देखते हैं, उस चीज़ को समझने की ट्राई करते हैं। एसिडिक कैरेक्टर्स कैसे देखोगे, क्यों? क्योंकि मीजोमेरिज्म इफेक्ट इतना समझ में आता होगा, इंडक्टिव इफेक्ट से आप देख, मैंने जब भी इंडक्टिव इफेक्ट आपको कराया होगा तो इंडक्टिव इफेक्ट में एक चीज़ हमने कॉमनली देखी है, क्या देखी है? इंडक्टिव इफेक्ट जो होता है ना, प्लस और माइनस आई इफेक्ट, वो क्या था? परमानेंट इफेक्ट तो था, परमानेंट इफेक्ट तो था, पर एक चीज़ हमने देखा था क्या, पावर में ये कमज़ोर था। पर हमने बोला था पावरफुल अगर कोई आ जाएगा जैसे मीजोमेरिक इफेक्ट, तो ये जो है वो वीक हो जाता था। तो यस, एसिडिक के लिए भी कभी भी एसिडिक कैरेक्टर्स आपको चेक करने हैं या बेसिक कैरेक्टर्स आपको चेक करने हैं, तो आप सबसे पहले क्या चेक करोगे, मीजोमेरिज्म चेक करोगे। अगर ये नहीं मिले तो कहाँ पे चले जाना, सिंपल सा आप इंडक्टिव इफेक्ट के पास जाना। सॉरी, आई होप इतना आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो रहा होगा। इसके आगे हम लोग बढ़ने की ट्राई करते हैं, इसके आगे हम लोग बढ़ने की ट्राई करते हैं। देखिए एसिडिक कैरेक्टर्स को हम समझते हैं। चलो अब एसिडिक कैरेक्टर्स में यहाँ पे मैं कुछ चीज़ें दिया हूँ। देखो एसिडिक कैरेक्टर कॉन्जुगेशन से ही डिसाइड हो जाता है। यहाँ पे कुछ स्ट्रक्चर्स आपके पास हैं। यहाँ पे सिंपल सा आपको दिखेगा फिनॉल, फिनॉल नहीं है सॉरी, ये अल्कोहल मिलेगा। Second is phenol and the third one is acid.
सबकी पी के ए वैल्यू दी गई है। पी के ए वैल्यू क्या होती है आपके दिमाग में ये भी आएगा, ये तो हम बीस में टेंथ में पढ़ते हो आप। पी के ए वैल्यू याद रखना is minus log of K A, ठीक है। तो मतलब अगर पी के ए वैल्यू ज़्यादा है तो एसिड कैरेक्टर्स कम है, मतलब हायर पी के ए वैल्यू एसिडिटी जो है वो लो है। अभी के लिए सिर्फ इतना याद रखना, मतलब इसमें हायर पी के ए वैल्यू किसका है, इसका है, मतलब ये कम एसिडिक है, फिर ये कम एसिडिक है, और सबसे ज़्यादा एसिडिक कौन है, ये वाला आपको ये एसिड मिल जाता है। दिख रहा है आपको? ओके, चलो इसको और डिटेल में समझने के लिए हमें चीज़ों को और अच्छे से समझना पड़ेगा। जैसे कि कोई ग्रुप एच से ज्वाइंट है, कोई ग्रुप अगर एच से ज्वाइंट है उसको हम तोड़ देते हैं तो एच बाहर निकल जाएगा, इतना तो समझ में आया। एच हमेशा निकलेगा तो पॉजिटिव लेके निकलेगा, ग्रुप पे नेगेटिव चार्ज छोड़ देगा। सो हायर एसिडिक कैरेक्टर्स कैसे पता चलता है, जब जी एच बॉन्ड जो ना मस्ट बी वीक। क्यों? क्योंकि एसिड कब बोलेगा, एसिड कब किसी चीज़ को बोलोगे जब हाइड्रोजन निकल जाएगा। अब हाइड्रोजन निकलने के लिए जी एच बॉन्ड को वीक होना पड़ेगा, मतलब जिसमें भी ग्रुप के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड वीक हो, इजीली हाइड्रोजन निकल जाए, बस वहीं पे समझ जाना आप क्या हो रहा है, एसिडिक कैरेक्टर्स बढ़ रहे हैं। इस चीज़ को और समझने की हम ट्राई करते हैं। जी ए जो है must be stable, G minus जब बन जाता है ना तो वो स्टेबल हो जाता है। देखिए if K A will be higher, इस चीज़ को छोड़ देते हैं, पहले यहाँ पे देखो आप, एक स्ट्रक्चर्स मैं देता हूँ आपको। एक है ये अल्कोहल वाला जो हम पहले देखे, और फिनॉल में डिफरेंसेस क्या है उस चीज़ को हमें समझने की ट्राई करना है। तो पहले देखो अल्कोहल वाला कैरेक्टर्स। अल्कोहल में आप देखोगे कि सिंपली ये जो है ये स्ट्रॉन्ग था, तो इसीलिए जल्दी हाइड्रोजन्स को निकाल नहीं रहा था, और हाइड्रोजन जल्दी नहीं निकल रहा था मतलब ये वीक बन रहा है, ये समझ में आ रहा है। इसीलिए इतना ये वीक हो रहा है क्योंकि ये बहुत स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है, इसलिए निकाल नहीं रहा है। बट इसी चीज़ को जब फिनॉल में आओगे ना आप, जब फिनॉल की बात कर दोगे तो चार रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बन जाते हैं, और चार रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनने के बाद भी एक चीज़ आपको पता चलेगी कि वो जो बॉन्ड है रेजोनेंस की वजह से ये वीक बन जाता है, रेजोनेंस की वजह से ये बॉन्ड वीक बन जाता है। इसको आप डिटेल में मेरे बुक्स में पढ़ सकते हो, नोट्स में पढ़ सकते हो, आपको मिल जाएगा, डाउनलोड कर सकते हो डिस्क्रिप्शन से। समझो यहाँ पे नेगेटिव चार्ज है, ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, सिंपल सी बॉन्ड बात चल रही है कि ऑक्सीजन बॉन्ड जो है वो वीक हो जाता है, हाइड्रोजन इजीली निकल जाता है, एंड दैट्स द रीज़न ये थोड़ा उससे ज़्यादा एसिडिक बन जाएगा। आई होप मैं यहाँ पे क्लियर हूँ। और चीज़ों को ट्राई करने की ट्राई करते हैं तो इनसे भी ज़्यादा, फिनॉल से भी जाना ज़्यादा फिनॉक्साइड आयन जो होता है ना, ओ माइनस आयन, वो सबसे ज़्यादा स्ट्रांग बनेगा एसिड। कैसे, देखो यहाँ पे देख लो, अब यहाँ पे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जब बनाओगे ना तो हम सीख क्या आ चुके हैं, क्या सीख क्या आ चुके हैं, जी माइनस जो होता है वो स्टेबल रहता है, ना कि ये स्टेबल रहेगा। तो ये स्टेबल है, ये स्टेबल है और इसको रेजोनेट कराओगे तो मतलब हमें स्टेबिलिटी सबसे अच्छी मिल जाती है इसमें। मतलब जब मैं बोलूँ कंपैरिजन के लिए तो सबसे वीक तो ये एसिड हो गया, उसके बाद ये थोड़ा अच्छा एसिड है, और इससे भी अच्छा एसिड क्या होगा, फिनॉक्साइड आयन, ठीक है। ओके, आई होप इतना आपको अच्छे से क्लियर हो चुका है। मतलब सबसे ज़्यादा अच्छा एसिड ये होता है। ओके, कंसीडर यही हम चीज़ें किसके अंदर देखते हैं, कार्बोक्सिलिक एसिड में देखने की ट्राई करते हैं। कंसीडर अ कार्बोक्सिलिक एसिड, चलो कार्बोक्सिलिक एसिड लेके देखते हैं। हमने यहाँ पे कार्बोक्सिलिक एसिड लिया। कार्बोक्सिलिक एसिड में क्या हो जाता है, ये देखो, कार्बोक्सिलिक एसिड में क्या हो जाता है, ये जो ऑक्सीजन है ना वो बॉन्ड को कैप्चर करने की ट्राई करता है। ये कैप्चर मतलब यहाँ से होगा और ये कॉन्जुगेशन के थ्रू ट्रांसफ़र हो जाते हैं एक दूसरे में ही। मतलब इसको आप ऐसे रेजोनेट करवा सकते हो, ये समझ में आ रहा है। मतलब यहाँ पे ही रेजोनेंस हो, होता रहेगा। इसी चीज़ को याद रखना, इसमें दो ही कॉनिकल फॉर्म्स मिलते हैं, क्यों? क्योंकि बेंजीन नहीं है, अंदर रेजोनेट नहीं होगा। दिमाग लगा लो थोड़ा, फिनॉल जैसा भी नहीं हो, ये इसके जैसा ही नहीं होगा, देखो अल्कोहल जैसा, क्योंकि इसमें तो रेजोनेंस पॉसिबल नहीं था, पर यहाँ पे रेजोनेंस हो रहा है। तो ये अल्कोहल से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड है, कौन सा, कार्बोक्सिक एसिड। ये क्लियर हुआ, कार्बोक्सिक एसिड जो है वो स्ट्रॉन्ग एसिड है। अब ये चीज़ हम पढ़ने की ट्राई करते हैं। देखो carboxylic acid is more stronger than phenol. क्यों ऐसा? क्योंकि फिनॉल जो है ये वीक बॉन्ड बनाता है, ये तो हमें समझ में आ रहा है। Both resonating structure are symmetrical, charges is distributed between electronegativity of oxygen only. तो यहाँ ऑक्सीजन पे ही वो डिस्ट्रीब्यूट करते रहते हैं और इसीलिए ये क्या है, मोर एसिडिक हैं। ये समझ में आया? आगे बढ़ते हैं। फैक्टर व्हिच स्टेबलाइजेस पीओएच, अभी के लिए सिर्फ अगर नहीं कुछ समझ में आ रहा है तो भूल जाओ चीज़ों को, अब यहाँ पे समझने की ट्राई करो। देखो अगर हम लोग लेते हैं फिनॉल, सिंपल सा फिनॉल लिया, उसमें कोई ग्रुप ज्वाइंट किया, अब ये ग्रुप अगर इसको स्टेबलाइज कर रहा है, ध्यान से देखो, अगर इसको स्टेबलाइज कर रहा है तो इसका मतलब क्या है, वो क्या बढ़ा रहा है, एसिड कैरेक्टर्स फिनॉल की बढ़ा रहा है। और अगर इसको डीस्टेबलाइज कर रहा है, मतलब ऐसा चीज़ ज्वाइंट कर दो जो इलेक्ट्रॉन्स खुद ही खींच रहा है, सॉरी खुद डोनेट कर रहा है, तो ऐसा कुछ जो हमने ज्वाइंट कर दिया जो डोनेट कर रहा है, और डोनेट कर रहा है मतलब उसकी कैरेक्टर्स जो है कम कर रहा है। इस चीज़ को समझने की और डीप में ट्राई करते हैं, प्लीज़ ध्यान पे ध्यान से देखो।
जब इलेक्ट्रॉन्स ऑक्सीजन छोड़ेगा मतलब नेगेटिव चार्ज रेजोनेट करेगा फिनॉल में, और नेगेटिव चार्ज रेजोनेट कर रहा है दैट मीन्स इसीलिए वो एसिड थोड़ा अच्छा बन रहा था, जस्ट हम देख के आ चुके। अब ये ग्रुप के ऊपर डिपेंड करता है, ये ग्रुप में अगर हमने पैरा पोजीशन पे NO2 लगा दिया, नॉर्मल फिनॉल ले लिया, तो ये बताओ इन दोनों में से कौन सबसे ज़्यादा एसिडिक होगा भैया? तो फिनॉल तो एसिडिक हमें पता चलता है, पर इससे भी ज़्यादा NO2 वाला होगा। क्यों ऐसा? क्योंकि ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये जादू हो रहा है। क्या हो रहा है यहाँ पे देखो, जो कॉन्जुगेशन है वो और बड़े लेवल तक एक्सटेंड हो रहा है। Longer the conjugation resulting stabilizes the charges of oxygen. देखो यहाँ पे, यहाँ पे कॉन्जुगेशन यहाँ से हुआ, यहाँ मोमेंट हुआ है। आप देखना, आप पीडीएफ एक बार डाउनलोड कर लो, मैं उतना डीप में नहीं पढ़ा रहा हूँ। क्यों? क्योंकि मैं चार्ज मोमेंट पढ़ाने चला जाऊँगा तो ये chapter जो है बहुत बहुत लंबा निकल जाएगा। सो अभी के लिए मैंने बहुत बॉन्ड्स पीछे के बता चुके हैं कैसे बनते हैं, कैसे चार्ज रेजोनेट करना है आपको, आपको समझ में आएगा। ये बड़े एक्सटेंट तक हो रहा है देखो, और इसकी वजह से ये जो ऑक्सीजन है ना वो स्टेबलाइज हो रहा है, इसलिए ये सबसे ज़्यादा एसिडिक है। देन आपका आ जाएगा फिनॉल। बट ऐसा कुछ ज्वाइंट कर दो, ऐसा कुछ ज्वाइंट कर दो जो क्या कर रहा है, खींच रहा है अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन्स को, ऐसा नहीं है। देखो यहाँ पे देखो NO2 ज्वाइंट किया आपने, इलेक्ट्रॉन्स को खींच रहा था और इलेक्ट्रॉन को खींचा, इसीलिए ऑक्सीजन स्टेबलाइज हो रहा है। ऑक्सीजन स्टेबलाइज हो रहा है मतलब ये अच्छा खासा एसिड बन रहा है। पर ये चीज़ यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगी। देखो ध्यान से, सी एस थ्री है, सी एस थ्री क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन्स को डोनेट कर रहा है, और ये चीज़ें सही नहीं हो रही है। समझ में आ रहा है? यहाँ पे भी एक चीज़ और देखने को मिलेगा कि इनका पॉसिबल स्ट्रक्चर्स अनस्टेबल फॉर्म में बनेगा, वो भी पॉसिबल नहीं हो पाता है। ओके, सो यहाँ पे हमने मीजोमेरिक इफेक्ट को अच्छे से समझ लिया है। आई थिंक मुझे इतना लगता है कि आपने इंडक्टिव इफेक्ट को जाना होगा, क्या मतलब होता है, कहाँ कहाँ पे यूज़ किया जा सकता है, and same goes with mesomeric effect. दोनों में स्ट्रॉन्गर कौन है, मीजोमेरिक इफेक्ट। कभी भी रिएक्शन देखते हो क्या देखना है आपको, मीजोमेरिक इफेक्ट। ठीक है, एक बार वीडियो जरूर देखिएगा, क्यों हो रहा है, क्या हो रहा है, आपको और डिटेल में समझ में आ जाएगा। इसको ही हम आगे बढ़ाते हुए परमानेंट इफेक्ट में हमने एच आई एम करके पढ़ा था, वर्ड याद है, that is mesomeric effect, inductive effect, and next is hyper conjugation. तो हाइपर कॉन्जुगेशन होता क्या है उसको समझने की ट्राई करते हैं। इनिशियली ये क्या होता है, डीलोकलाइजेशन ऑफ अल्फा इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। ठीक है, delocalisation, delocalisation of alpha electrons, उसको ही हम क्या बोलते हैं, हाइपर कॉन्जुगेशन बोलते हैं। देखिए यहाँ पे ध्यान से आपको समझ में आएगा। देखिए ये अल्फा कार्बन है और अल्फा कार्बन के जो ये इलेक्ट्रॉन्स है ना हाइड्रोजन के, वो डीलोकलाइज होते हैं। प्लीज़ याद रखना, डीलोकलाइजेशन ऑफ हाइड्रोजन के अल्फा इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं ना, कार्बन हाइड्रोजन जो बॉन्ड होता है वो टूट जाता है और उसके इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो मूव करते हैं और उसको ही हम बोलते हैं क्या, हाइपर कॉन्जुगेशन। सिंपल सा कंसेप्ट है, कॉन्जुगेशन हम समझ के आ चुके हैं। कॉन्जुगेशन में क्या था, on the behalf of double bond होता था, इतना समझ चुके हैं। बट इतना याद रखो यहाँ पे अल्फ़ा इलेक्ट्रॉन्स निकल जाता है और एक इलेक्ट्रॉन याद निकल जाएगा तो हमने सीखा था क्या कि ये क्या बन जाता है, ऑड इलेक्ट्रॉन वाला या पॉजिटिव चार्ज वाला। ये चीज़ हम बहुत अच्छे से समझ के आ चुके हैं। आई थिंक इतना मैं क्लियर होऊंगा। एक एग्जाम्पल के तरीके से देखने की ट्राई करते हैं, आपको ये चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आ जाएंगी। सपोज़ कीजिए कि बॉन्ड जो होता है वो प्लस और माइनस से बनता है, इतना हमने देखा है, ठीक है। तो ये जो डबल बॉन्ड है इसको आप तोड़ दीजिए और एक कोने में प्लस कर दीजिए, एक कोने में माइनस कर देते हैं। तो हम ऐसा सोचते हैं कि यहाँ पे मैं नेगेटिव चार्ज लगा रहा हूँ जो आप देख सकते हो, और इस कार्बन पे मैंने पॉजिटिव चार्ज लगाया, दैट्स इनफ। इतना आपको फेयरली समझ में आ चुका होगा अच्छे से, आई होप, ठीक है। फिर मैं क्या करता हूँ, हाइड्रोजन जो है वो भी बॉन्ड बना के रखा होगा कार्बन के साथ। अब कार्बन हाइड्रोजन को आप तोड़ना है ये बॉन्ड को, सिग्मा बॉन्ड को, तो किसको प्लस आप चार्ज दोगे? देखो कौन सबसे ज़्यादा पॉजिटिव है, यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, हाइड्रोजन हमेशा प्लस चार्ज लेके निकलता है, कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज आएगा। दैट मीन्स यहाँ पे हाइड्रोजन जो है प्लस चार्ज लेके बैठा रह जाएगा, कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज आ चुका है। अब कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज है, यहाँ पे हमने बताया था पॉजिटिव चार्ज है, प्लस माइनस एक साथ मिलके यहाँ पे आपको डबल बॉन्ड मिल जाएगा, दिखा आपने। तो ये हमने क्या किया, पहले डबल बॉन्ड यहाँ पे था, अब डबल बॉन्ड यहाँ पे आ चुका है, एंड दैट सिंपली यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आ चुका है, और इसको ही हम क्या बोलेंगे, कॉन्जुगेशन। बट ये किसके बेसिस पे हो रहा है, हाइड्रोजन के बेसिस पे हो रहा है, एक बड़े लेवल पे हो रहा है, और इसको ही हम बोलते हैं क्या, हाइपर कॉन्जुगेशन। प्लीज़ याद रखना यहाँ पे हाइड्रोजन जो कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड है वो भी सिग्मा, याद रखिएगा सिग्मा बॉन्ड वाले जो रहते हैं वही टूट के ये कॉन्ट्रीब्यूशन करते हैं। क्लियर हुआ? ओके। इन जनरल ये डीलोकलाइजेशन जो हो रहा है ये पाई इलेक्ट्रॉन्स का होता है। जस्ट मैंने आपको बताया पाई इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से यहाँ मूव होके आ चुका है, तो पाई इलेक्ट्रॉन का डीलोकलाइजेशन होता है, एंड दैट इज़ वाई इसको हम क्या बोलते हैं, सेकेंड ऑर्डर रेजोनेंस। क्योंकि आपने बेंजीन में भी देखा होगा, बेंजीन में भी देखा होगा, पाई इलेक्ट्रॉन्स रेजोनेट करते हैं तो उसको हम रेजोनेंस बोलते हैं। और यहाँ पर पाई इलेक्ट्रॉन रेजोनेट कर रहे हैं मतलब मूव कर रहे हैं, तो उसको हम क्या बोल रहे हैं, second order resonance. That's enough, I think इतना क्लियर हो गया आपको, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। फर्दर हाइड्रोजन जो है, जैसे आपको यहाँ पे दिख रहा होगा हाइड्रोजन हवा में लटक रहा है, so it is freely, freely वो रहता है। हाइड्रोजन जो होता है, ध्यान से देखने की इस चीज़ को ट्राई करना क्योंकि ये क्वेश्चन हमेशा रहता है दिमाग में। Hydrogen remains attached to the molecule. अब आपको लगेगा अरे सर कैसे अटैच्ड है, वो तो अटैच नहीं है। Yes, it is attached by electronic effect, sorry that is attached by electrostatic force, electrostatic force, yes it is attached by electrostatic force. इतना समझ लीजिएगा, हाइड्रोजन और कार्बन के बीच में जो फोर्स है उसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। वो हवा में लटक नहीं रहा है, वह उससे अटैच ही रहता है, वो भी कंपाउंड का एक पार्ट रहेगा। इस चीज़ को अपने दिमाग में रखना, ओके।
और इसीलिए, इसीलिए क्योंकि हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं बना रहा है फिर भी वो कंपाउंड का पार्ट है, और इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं, नो बॉन्ड रेजोनेंस। नाम पता चल रहा है आपको, नाम पता चला होगा, ठीक है। इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं, हाइपर कॉन्जुगेशन का दूसरा नाम क्या है, no bond resonance. That's clear, okay. Number of hydrogenated form जो होते हैं is always equal to number of alpha hydrogen. जितना ज़्यादा अल्फा हाइड्रोजन होगा उतना ज़्यादा बॉन्ड्स बनेंगे। देखिए यहाँ पे डबल बॉन्ड था तो ये तो पहला कार्बन हो गया, इससे ये कार्बन को देखो तो ये अल्फा कार्बन, और इस पे कितने हाइड्रोजन थे, एक दो तीन, तो यहाँ पे कितने स्ट्रक्चर्स आप बना सकते हो, तीन हाइड्रोजन को तीनों बार तोड़ सकते हो और ये तीन स्ट्रक्चर्स रेजोनेट करेगा। यहाँ पे वही बोल रहा है क्या, जितना अल्फा हाइड्रोजन होगा उतना हाइड्रोजनेट हमारा हाइपर कॉन्जुगेटेड फॉर्म बनेगा। आई होप इतना क्लियर हुआ होगा। दैट मीन्स एक चीज़ हमें बहुत अच्छे से समझ में आ गई कि प्रैक्टिकली पर्पज़ के लिए हाइपर कॉन्जुगेशन जो है ना वो क्या कर रहा है, एक्चुअल डीलोकलाइजेशन कर रहा है। आपको यहाँ पे समझ में आ रहा होगा क्या, पूरे बॉन्ड को सच में डीलोकलाइज कर रहा है, दिखा आपको, ठीक है। तो इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं, stronger than inductive effect. Inductive effect में क्या हो रहा था, देखिए इंडक्टिव इफेक्ट में क्या था, C S three C L था, तो हम ऐसा सपोज करते थे कि ये जो सेंटर का इलेक्ट्रॉन है ये यहाँ पे सिर्फ शिफ्ट हो जाएगा, सिर्फ शिफ्ट होगा, पर यहाँ पे शिफ्ट नहीं हो रहा है भाई, पूरा इलेक्ट्रॉन वो ले ले रहा है, हाइड्रोजन हवा में लटक रहा है। तो यहाँ पे इस चीज़ को हमें देख के समझ में आ रहा है क्या कि ये हाइपर कॉन्जुगेशन जो होते हैं वो एक्चुअल डीलोकलाइजेशन करते हैं, और इसीलिए इंडक्टिव इफेक्ट से हाइपर कॉन्जुगेशन स्ट्रांग होता है। सुनिए सुनिए ध्यान से सुनिए, इंडक्टिव इफेक्ट से कौन स्ट्रॉन्गर होगा, हाइपर कॉन्जुगेशन हमेशा स्ट्रांग होता है। बट आपको पता है कि ब्रेकिंग ऑफ सिग्मा बॉन्ड हो रहा है, यहाँ पे जो हाइड्रोजन है वो सिग्मा बॉन्ड बना रहा है, इसको ये तोड़ रहा है। तो ब्रेकिंग ऑफ जहाँ पे भी सिग्मा बॉन्ड होता है वो कंपाउंड को अनस्टेबल थोड़ा कर देता है, and that is why less effective than mesomeric effect. मतलब अगर कोई आपसे सीरीज पूछे कि स्ट्रॉन्गर कौन होगा और सबसे बड़ा फोर्स आपको कौन सा देखना होता है एसिड के लिए, बॉन्ड एंगल के लिए, हर चीज़ के लिए, तो आप क्या बोलोगे, मीसोमेरिक इफेक्ट, देन उसके बाद hyper conjugation and at last inductive effect. इतना क्लियर हुआ आपको? हाइपर कॉन्जुगेशन कुछ एविडेंस भी देता है, कुछ एविडेंस क्या होते हैं उस चीज़ को समझने की ट्राई करते हैं। देखिए यहाँ पे देखिए ये ट्रिपल बॉन्ड है, मतलब यहाँ पे हमें समझ में आ रहा है कि ये जो कार्बन है, ये जो कार्बन है वो क्या बन रहा है आपका, ये कार्बन नंबर वन है, उसके बगल में जो सी एस थ्री है वो क्या हुआ, सिग्मा कार्बन हुआ। उस पर पास कितना हाइड्रोजन है, तीन हाइड्रोजन है, दैट मीन्स तीन बार आप तोड़ सकते हो। जस्ट मैं सिखा के आ चुका हूँ, ऐसे आप बना सकते हो। तो यहाँ पे एक स्ट्रक्चर बनाया गया, सिंपल सा है। पर अगर यही हाइपर कॉन्जुगेशन का हमें फैक्ट जानना है, हाइपर कॉन्जुगेशन में आपको समझ में आएगा कि हाइपर कॉन्जुगेशन का काम क्या होता है। इतने देर से तो आप सर पढ़ा रहे हो, पर हाइपर कॉन्जुगेशन का मतलब क्या होता है, जैसे कि हमने इंडक्टिव इफेक्ट सीखा कहाँ काम आता है, ऐसे ही हमने सीखा mesomeric effect acid and base देखने में अच्छे से आता है, बॉन्ड एंगल हर एक चीज़ देख लिया। ऐसे ही हाइपर कॉन्जुगेशन काम कहाँ आता है, तो एक ही चीज़ में काम आता है बेटा, दैट इज़ अनकॉन्जुगेटेड अल्किन्स जो होते हैं ना, उसको स्टेबिलिटी प्रोवाइड में काम करता है। मतलब ऐसा कोई समझो, अनकॉन्जुगेटेड, अनकॉन्जुगेटेड मतलब मूव नहीं कर पा रहा है कोई अल्किन ऐसा है जिसके इलेक्ट्रॉन्स मूव नहीं कर रहे हैं, उसको स्टेबल करने में ये काम आता है, ठीक है। उसके इलेक्ट्रॉन्स को मूव करा के अच्छे से स्टेबल प्रो-, स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है कंपाउंड को। देखिए यहाँ पे मैंने लिया हुआ, देखो कंपाउंड्स को देखते चलो, दूसरा, तीसरा, चौथा एंड पांचवा। एक चीज़ यहाँ पे बहुत क्लियर होगी, एक चीज़ आपको बहुत क्लियर समझ में आ रहा होगा क्या, कि यहाँ पे अगर हम बात करते हैं पहले स्ट्रक्चर में देखो तो डबल बॉन्ड और यहाँ पे कितना हाइड्रोजन है, यहाँ पे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स कितने बनेंगे, ज़ीरो, कुछ नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे हाइड्रोजन कुछ बन ही नहीं रहा है, क्योंकि अल्फ़ा किसको बोलोगे, ये तो नंबर वन हो गया। नंबर वन कार्बन जो कनेक्ट है ना डबल बॉन्ड, वो किससे कार्बन से कनेक्ट हो और वो हाइड्रोजन से कनेक्ट हो, उसको बोलेंगे alpha carbon and alpha hydrogen. But ऐसा कुछ नहीं है तो यहाँ पे ज़ीरो हाइपर कॉन्जुगेशन होगा। यहाँ पे कितना हो सकता है, यहाँ पे तीन हो सकता है, दिख रहा है, जस्ट हम एग्जांपल देख के आ चुके थे। यहाँ पे कितना हो सकता है, तो ये भी, ये भी देखो यहाँ पे, यहाँ पे दोनों नंबर वन कार्बन है, तो ये भी अल्फ़ा हो गया, ये भी अल्फ़ा हो गया। कितना है टोटली, छः हैं, तो यहाँ पे कितने बन जाएंगे, यहाँ पे छः होगा, यहाँ पे तीन होगा, यहाँ पे ज़ीरो होगा। ये चीज़ समझ में आ रहा होगा आपको बहुत अच्छे से। यहाँ पे देखो तीन अल्फ़ा हाइड्रोजन, तीन अल्फ़ा हाइड्रोजन, तीन अल्फ़ा हाइड्रोजन, टोटली नौ स्ट्रक्चर बना सकते हो। और यहाँ पे सेम गोज बारह स्ट्रक्चर्स बना सकते हो, ठीक है। तो ये हाइपर कॉन्जुगेशन दिखाता है कि कैसे कैसे स्टेबिलिटी बढ़ती चली जाती है। स्टेबिलिटी ऑफ अल्किन्स देखने के लिए काम आता है। अभी आपको नहीं समझ में आया चलेगा, पर हाइपर कॉन्जुगेशन क्या होता है वो आपको समझ में ज़रूर आना चाहिए, ठीक है। अब यही सेम गोज होता है क्या, हाइड्रोजन और फ्लोरीन। आप सोचो, आप मुझे बोलो कि सर मैं सी एस थ्री की जगह सी एफ थ्री लगा देता हूँ तो कुछ चेंजेस होगा क्या, कुछ चेंजेस होगा? हाँ बेटा चेंजेस होगा। क्या इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ रही है तो उसके हिसाब से चेंजेस होगा, देखने की ट्राई करते हैं और उस टर्म को हम अलग तरीके से देखते हैं। देखिए उस टर्म को हम क्या बोलते हैं, रिवर्स हाइपर कॉन्जुगेशन। सिर्फ एक ही कंपाउंड में पॉसिबल होता है, ध्यान से देखने की ट्राई करना। अगर हाइपर कॉन्जुगेशन पॉसिबल है तो रिवर्स भी पॉसिबल है। देखिए यहाँ पे it is due to C F bond, ये एच बॉन्ड नहीं होता है, सी एच बॉन्ड से नहीं होता, ये किससे होता है, सी एफ बॉन्ड से। यहाँ पे हमने एफ लगा दिया है। अब आपको एफ पता होगा ये इसका काम क्या होता है, electron withdrawing group, electron withdraw करेगा, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप का काम कर रहा है, ठीक है। जल्दी जल्दी समझने की ट्राई करते हैं। यहाँ पे देखो सी एफ थ्री लगा दिया है मैंने, तो ये इलेक्ट्रॉन को विड्रॉ करेंगे, यहाँ पे आ जाएंगे। और देखिए यहाँ पे समझ में आया है प्लस माइनस, ये बहुत अच्छे से आप कर सकते हो, मैंने शायद आई थिंक सिखाया होगा। और ये फ्लोरीन माइनस हो सकता है, यहाँ पे डबल बॉन्डेड हो जाएंगे। जस्ट हम पीछे देख के आए हैं, बस यही सोचो फ्लोरीन आ चुका है, बट यहाँ पे इलेक्ट्रॉन उल्टा हो जाता है। हमने वहाँ पे क्या देखा था, ध्यान से देखो, आपने क्या देखा होगा यहाँ पे जो मैंने अभी हाइपर कॉन्जुगेशन बताया, मूवमेंट किस तरफ हो रही है उस चीज़ को समझिए।
पर यहाँ पे ऐसा मोमेंट नहीं हो रहा है, ध्यान से देखो, यहाँ पे ग्रुप जो है वो अपनी तरफ खींच रहा है, तो ये उल्टा हो जाता है। इसको हम क्या बोलते हैं, रिवर्स हाइपर कॉन्जुगेशन। ये सिर्फ कहाँ, फ्लोरीन में ही देखने को मिलता है। आप बोलोगे सर मैं ऐसा कर लूँ कि यहाँ पे क्लोरीन लगा दूँ तो सी सी एल थ्री लगा दूँ तो सी सी एल थ्री नहीं लगा सकते, the reason is steric hindrance हो जाएगा। ये जो क्लोरीन होता है इसकी साइज़ बड़ी होती है, आपको पता होगा थ्री पी ऑर्बिट्स में आता है, हम सीख चुके हैं। और जितनी बड़ी साइज़ आप लगा दोगे ना, यहाँ पे बड़ा साइज़ हो जाएगा तो ये घूम नहीं पाएगा, हाइपर कॉन्जुगेशन नहीं कर पाता है। इस चीज़ को अपने दिमाग में रखना। तो सी एफ थ्री ही पॉसिबल होता है रिवर्स हाइपर कॉन्जुगेशन के लिए, सी सी एल थ्री पॉसिबल नहीं होता है। आई होप मैंने बहुत अच्छे से आपको, आपको हाइपर कॉन्जुगेशन समझा दिया होगा। एक इसी से एक टॉपिक मिलता जुलता निकलता है जिसको हम बोलते हैं Becker Nathan effect. Becker Nathan effect I think 12th standard तक आपके लेवल पे चल जाएगा, आपको नहीं आता चलेगा, कोई इशू नहीं है। बट यस, हायर लेवल पे जब आप पहुंचते हो तो आपको आना चाहिए, ठीक है। इसमें भी ऐसे ही कुछ चीज़ें होती हैं, इसको हम समझने की ट्राई करते हैं। बस एक इफेक्ट हो जाता है, ये याद रखना सिर्फ अल्काइल के लिए होता है, किस कंपाउंड के लिए होता है वो देख लो बस। अभी के लिए आपके लेवल पे सिर्फ देखो, इसको क्या बोलते हैं, एरिल अल्काइल कंपाउंड। मतलब कोई बेंजीन रिंग है उस पर सी एस थ्री अगर जब ज्वाइंट होगा ना तब ये ऐसा कुछ होता है। यहाँ पे भी क्या काम करता है, हाइपर कॉन्जुगेशन काम करता है। देखिए ये हाइड्रोजन है ना, ये टूट जाएगा और ये इलेक्ट्रॉन का मोमेंट चालू कर देता है रिंग के अंदर, ठीक है, ये मोमेंट चालू कर देता है। और इसी इफेक्ट को हम बेकर नाथन इफेक्ट बोलते हैं, सॉरी इसको ही हम क्या बोलते हैं, बेकर नाथन इफेक्ट बोलते हैं। ईजी है बट आपके लेवल पे नहीं जानने की ज़रूरत है, इतना याद रखना। ये सिर्फ क्या हो सकता है, आपको किसके अंदर देखने मिल सकता है, टॉलविन के अंदर देखने मिल सकता है बस, ठीक है। टॉलविन के अंदर भी आपको कोई पूछता है हाइपर कॉन्जुगेशन हो रहा है तो यस इजीली आप बता सकते हो, हो रहा है, बेकर नाथन इफेक्ट के थ्रू हो रहा है। चलिए अब साइन के रिलेटेड हम कुछ देखने की ट्राई करते हैं, अलग-अलग साइंस को देखने की ट्राई करते हैं। जब भी साइंस की बात करोगे ना, यहाँ तक हमने सब समझ लिया है, परमानेंट इफेक्ट मैंने आपको बहुत अच्छे से समझा दिए है, परमानेंट इफेक्ट हमारा हो चुका है, परमानेंट इफेक्ट तो अच्छे से समझ लिए, बट अब साइन देखना पड़ेगा क्योंकि कोई स्ट्रक्चर में कभी समझो ये कोई स्ट्रक्चर मैं आपको बना दिया, यहाँ पे एन ओ टू ज्वाइन कर दिया और यहाँ पे ओ एच ज्वाइन कर दिया। अब ये स्ट्रक्चर आपको मैं दे दिया है, मैंने आपको बोला कि बताओ कि एसिडिक, इसको किसी के साथ कंपेयर कर दिया, समझ लो फिनॉल के साथ कंपेयर किया, और आपको मैं पूछता हूँ कि कौन सबसे ज़्यादा एसिडिक होगा, कौन बेसिक होगा, ऐसे क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। तो इतना जो हमने पढ़ा है ना उसको अप्लाई करने का बारी आता है, ठीक है। तो आपको इतना पता रहना चाहिए। एक चीज़ हम देख के आ चुके हैं, जस्ट मैंने आपको सीरीज बताया था, inductive effect low, hyper conjugation उससे ज़्यादा, और सबसे ज़्यादा मीजोमेरिक इफेक्ट। अपने दिमाग में इस चीज़ को रख लेना, ठीक है।
तो किसी स्ट्रक्चर में ज़्यादा करके चांसेस होते हैं कि इंडक्टिव इफेक्ट ही दिखता है, इंडक्टिव इफेक्ट दिखता है और मीजोमेरिक इफेक्ट दिखता है। अब ये कैसा काम है, जैसे ध्यान से सुनना, सबसे डोमिनेट कौन करता है? मीजोमेरिक इफेक्ट। तो सोचो कोई स्कूल है, ठीक है, सपोज करो ये आपका स्कूल है, स्कूल में प्रिंसिपल होता है और same goes with vice principal होता है। तो प्रिंसिपल जो है समझो बाहर कहीं गया है, लीव पे नहीं गया है, सोचो लीव पे नहीं गया पर ऐसे ही बाहर कहीं गया है, स्कूल में नहीं है। तो वाइस प्रिंसिपल अगर कोई एक्शन लेगा तो सिंपल सी बात है इसके एक्शन को नल एंड वॉइड कर दिया जाएगा। क्यों? क्योंकि अभी भी प्रिंसिपल एक्टिव फॉर्म में है, इतना समझ के। तो किसी रिएक्शन में अगर सोचो इंडक्टिव इफेक्ट भी हो रहा है, मीसोमेरिक इफेक्ट भी हो रहा है, तो किसको तुम लोगे? जो रियल प्रिंसिपल है। रियल मतलब जो सबसे बड़ा है। कौन बड़ा है? मीसोमेरिक इफेक्ट बड़ा है। आई थिंक इतना मैं बहुत अच्छे से क्लियर हूँगा। पर यही सोचो प्रिंसिपल जानबूझ के कहाँ पे गया है? लीव पे गया है, अब है ही नहीं, है ही नहीं। हमने देखा था मीजोमेरिक इफेक्ट, मैंने आपको बताया होगा, मीजोमेरिक इफेक्ट बहुत बार बताया होगा कि मेटा पोजीशंस पे नहीं होता। आप देखो पूरा लेक्चर देखा होगा, आपके समझ में आया होगा। तो यहाँ पे समझो प्रिंसिपल, मेन प्रिंसिपल है ही नहीं, तो यहाँ पे क्या देखने लगोगे आप? प्लस आई और माइनस आई इफेक्ट देखने लगोगे। समझ में आया? इसके थ्रू आप एसिड का फाइंड करोगे। ये चीज़ बहुत क्लियर हुई। आई थिंक मैं मेरे थॉट्स के थ्रू आपको अच्छे से समझाने की ट्राई कर रहा हूँ, ठीक है। बट कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है, एक और केस होता है, उसको हम समझेंगे, इतना आप समझ के रखिएगा। तो इस चीज़ को समझते हैं, समझो फर्स्ट हम लोग क्लासिफिकेशन ऑफ पोलर साइंस के थ्रू बात करते हैं। तो समझो आपको दिया गया है माइनस आई इफेक्ट किसी में, माइनस एम इफेक्ट शो हो रहा है और माइनस आई इफेक्ट हो रहा है। दोनों का मतलब क्या होता है ध्यान से देखना। इलेक्ट्रॉन विड्रोइंग, उसको हम क्या बोलते हैं, मीजो में, जो इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींचेगा। और ऐसे सेम ही होता है इलेक्ट्रॉन अट्रैक्टिंग, उसको हम क्या बोलते हैं, इंडक्टिव इफेक्ट। कौन सा inductive effect? Minus I effect, ठीक है। इतना आई थिंक बहुत अच्छे से क्लियर होगा आपको। सच इज ऑलवेज क्या क्रिएट कर देंगे वहाँ पे, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी। जैसे कि यहाँ पे सोचो सी एल लगा दिया है कार्बन के ऊपर, ठीक है, तो यहाँ से ये इलेक्ट्रॉन्स अपनी तरफ खींच रहे हैं, अपनी तरफ खींच रहे हैं। तो यहाँ पे क्या आपको देखने मिलेगा कि ये क्या हो रहा है, माइनस आई इफेक्ट, यहाँ पे प्लस आई इफेक्ट। तो ये प्लस आई जिस पे कार्बन पे हो रहा है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी हो रही है। तो याद रखना हमेशा plus M effect minus M effect, electrons अपनी तरफ पुल करते हैं, और जो जिससे पुल कर रहे हैं, जिस मॉलिक्यूल से, वहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी देखने मिलती है। अब आपके दिमाग में आएगा सर ये माइनस आई इफेक्ट और प्लस आई इफेक्ट कौन कौन से ग्रुप शो करते हैं, तो मैंने यहाँ पे ग्रुप्स को शो कर दिया है, आप देख लो पीडीएफ में अच्छे से। आई थिंक आपको समझ में आया होगा। सी एन हमने देख लिया था, ये माइनस आई इफेक्ट शो करता है, बहुत बार हमने देखा हुआ है। देखो यहाँ पे हमने अल्डिहाइड ले लिया, यहाँ पे कीटोन ले लिया, यहाँ पे एसिड ले लिया है। यहाँ पे देख लो आप ऐसे ही चीज़ें चल रही हैं, चीज़ें चल रही हैं, ठीक है। एसिड अनहाइड्राइड हो गया, क्लोराइड हो चुका है, सारी चीज़ें ये चल रही हैं। देखो अमाइड ले लिया हमने, ऐसी चीज़ें चल रही हैं। बस आपको ये चीज़ क्लियर होना चाहिए, ये पढ़ लेना एक बार, आपको समझ में आ जाएगा। अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो उस चीज़ को समझ लेंगे। अब दिमाग में आता होगा कि सर समझो कोई ऐसा कंपाउंड है जिसमें प्लस माइनस एम इफेक्ट भी दिख रहा है, माइनस आई इफेक्ट भी दिख रहा है, तो हम किसको लें? तो मैं आपको सिखाया प्रिंसिपल कौन है, बड़ा कौन है, माइनस एम को लो, माइनस एम को लो, ठीक है। आई थिंक इतना क्लियर होगा। आगे बढ़ते हैं। किसी कंपाउंड में ऐसा हो जाए कि प्लस एम और माइनस, प्लस एम और प्लस आई इफेक्ट किसमें शो करेगा, जिसमें इलेक्ट्रॉन रिच होगा, मतलब ये इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं, जैसे कि C S three. C S three का काम क्या होता है, इलेक्ट्रॉन देना किसी के ऊपर, ठीक है। तो इतना याद रखना, ये इलेक्ट्रॉन रिच बनाते हैं सामने वाले मॉलिक्यूल को, ठीक है। क्या होते हैं एग्जाम्पल्स हम देख चुके थे, O minus, C S three, फिर ऐसे हमने देखा था सी एस थ्री आर, और ऐसे ही देखा था हमने क्या सी एच आर टू। ये सब चीज़ें हम बहुत अच्छे से देख के आ चुके हैं। आई थिंक मैं मेरे थॉट्स के थ्रू आपके लिए बहुत क्लियर हूँ, ठीक है। सेम गोज विथ, ये आप याद कर लेना एक बार, आपको समझ में आएगा। हम देखेंगे, हम कंपैरिजन करेंगे, अभी टेंशन मत लो, हम कंपेयर नहीं कर रहे, अभी सिर्फ हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट इज माइनस आई और प्लस एम इफेक्ट कहाँ पे शो होगा, देखिए ये ज़्यादा करके शो होता है, ये ज़्यादा करके कंपाउंड्स में, ये आपको ज़्यादा करके कंपाउंड्स में देखने मिलेगा। देखिए ये देखिए ओ एच ग्रुप, ये आपको बहुत बार देखने मिलेगा। ये ग्रुप्स कहीं पे भी दिखते हैं, आप इतना सोचो कि ये चीज़ें देखने मिलेंगी। कैसे सर, माइनस आई तो होता है, माइनस आई अब ये आपने सीखा है इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा, और प्लस एम का तो काम है इलेक्ट्रॉन्स फेंकना, तो ये तो कैसे हो सकता है? तो भैया यहाँ पे दोनों चीज़ हो रहा है। देखो ऑक्सीजन अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन खींच रहा है और आर ग्रुप जो है वो इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है, दोनों चीज़ देखने मिलती है। तो इसमें किसको हम लेंगे? अगर किसी कंपाउंड में ऐसा है तो हम उसको क्या काउंट करेंगे, वो हम पढ़ेंगे, टेंशन मत लो आप। इसमें फिनाइल भी आता है, ठीक है, इसमें फिनाइल भी आता है। सेम गोज विथ, ऐसा कोई हो जाए कि ये अपोजिट हो जाए, जैसे कि माइनस आई हो जाए प्लस एम हो जाए, ये बहुत कम में देखने मिलता है, बहुत लेस अमाउंट में देखने मिलता है। सिर्फ फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन जो ऐसे रहते हैं जो बहुत ज़्यादा इंडक्टिव इफेक्ट शो करेंगे, उसमें ही देखने मिलता है। यहाँ पे हम क्या बताने की ट्राई कर रहे हैं, देखो एक चीज़ ध्यान देना, जब ऐसा रहेगा तो, तो आपको समझ में आ रहा है कि सिंपली क्या हो रहा है कि इलेक्ट्रॉन्स डोनेट हो रहे हैं, उसके हिसाब से एसिड और बेस समझ लेना, ठीक है। यहाँ पे क्या हो रहा है ध्यान से देखो, इलेक्ट्रॉन अट्रैक्ट कर रहा है सामने वाले की तरफ, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी हो रही है, कमी हो रही है, तो हमें समझ में आता है। यहाँ पे देखो उसी चीज़ को मैं समझा दिया था, प्लीज़ याद रखना माइनस आई इफेक्ट होगा, मतलब इलेक्ट्रॉन्स अगर कोई अट्रैक्ट कर रहा होगा तो उसको हम बोलते हैं स्ट्रॉन्गर एसिड। हम पढ़ के आ चुके हैं, प्लीज़ नहीं समझ में आया होगा तो लेक्चर देख लो वापस, ठीक है, इतना हम सब सीख चुके हैं। अगर प्लस आई इफेक्ट शो कर रहा है तो वो क्या शो कर रहा है, बेस, ये हमें बहुत क्लियर है।
पर जब भी इसमें कंफ्यूजन हो माइनस आई और प्लस एम एम में, तो याद रखो भैया, याद रखो कि सबसे बड़ा कौन है, प्रिंसिपल है, तो मतलब प्लस एम को आपको लेना है, इंडक्टिव इफेक्ट को नहीं लेना है, इस चीज़ को याद कर लेना। बट कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि प्लस एम आ जाता है और माइनस आई, और बड़ा कौन हो जाता है, इंडक्टिव। कहाँ पे होगा, जहाँ पे मैंने आपको सिखाया था, जहाँ पे मैंने आपको सिखाया था, कहाँ पे सिखाया था मैंने, मीजोमेरिक इफेक्ट है ही नहीं, मीजोमेरिक इफेक्ट है ही नहीं। यहाँ पे समझो फ्लोरीन लगा दिया, यहाँ पे मीजोमेरिक इफेक्ट दिखता ही नहीं है मेटा पे, मेटा पे मीजोमेरिक इफेक्ट दिखता नहीं है, तो इतना तो आपको समझ में आ रहा होगा, इतना तो समझ में आ रहा होगा कि यहाँ पे क्या शो करोगे आप, माइनस आई इफेक्ट शो करोगे। समझ गए इस चीज़ को, आई थिंक मैं क्लियर होऊँगा यहाँ पे, ठीक है। यही चीज़ अगर माइनस प्लस आई और माइनस आई के लिए बात करो तो ये देखो ये ग्रुप्स जो हैं वो क्या शो करते हैं, माइनस आई इफेक्ट शो करते हैं। हम पीछे पढ़ चुके हैं, इंडक्टिव में मैंने पढ़ा दिया है आपको। एंड ऐसे सी एस थ्री के लिए प्लस आई इफेक्ट शो करते हैं। आई थिंक ये कंपैरिजन हमें बहुत अच्छे से समझ में आया। चलो इस चीज़ को आप तो याद कर लोगे। फिर बारी आती है कि सर अगर मीजोमेरिक इफेक्ट भी है और इंडक्टिव इफेक्ट भी है तो क्या करना है, दोनों चीज़ अगर कहीं दिख रहा है, जैसे कि आप ये पहले वाले में बताए, ऐसा कुछ दिख रहा है तो किसको लेंगे, ऐसा कुछ दिख रहा है तो किसको लेंगे, ऐसा दिमाग में कभी-कभी आएगा। जब क्वेश्चंस आप करोगे ना उसमें दोनों चीज़ दिखेगा तो क्या लोगे आप। तो मैं बोल चुका हूँ आपको प्रिंसिपल वाइस प्रिंसिपल की कहानी याद कर लेना। यहाँ पे देख लो, inductive effect take place only when mesomeric effect does not take place. बस याद रखना, मेटा पोजीशन पे कुछ लगा होगा, मेटा पोजीशन पे कुछ लगा होगा तभी पॉसिबल है कि इंडक्टिव इफेक्ट होगा, नहीं तो हमेशा हर बार डिसीजंस कौन से लेगा, प्रिंसिपल लेगा। मतलब मीजोमेरिक से ही आपको एसिड बेस हर एक चीज़ डिसाइड करनी है। आई थिंक, आई थिंक यहाँ पे बहुत अच्छे से मैं आपके लिए क्लियर करके बता दिया हूँ, ठीक है। देखिए आगे चलते हैं, आगे चलोगे तो आपको ये चीज़ें और भी अच्छे से समझ में आने लगेंगी। जैसे देखो यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स मैंने आपके लिए रखे हुए हैं। देखो ये मेटा पोजीशंस पे दे दिया है, ध्यान से देखना, और यहाँ पैरा पोजीशंस पे है, ठीक है। तो ये देखो पी के ए वैल्यू, ये देखो पी के ए वैल्यू, कुछ चेंजेस दिख रहा है आपको? यस, हाँ चेंजेस तो दिख रहा है सर, आप बोलोगे, क्योंकि ये आई इफेक्ट जो है वो वीक हो गया है यहाँ पे, क्योंकि पैरा पोजीशन पे हमने देखा आई इफेक्ट शो ही नहीं करता बेटा, यहाँ पे आई इफेक्ट शो करेगा, माइनस आई इफेक्ट शो करेगा, हम देख चुके हैं इलेक्ट्रॉन्स अपनी तरफ कैप्चर करेगा, जब इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ कैप्चर करेगा तो पी के ए वैल्यू बढ़ेगा, और पी के ए वैल्यू बढ़ेगा मतलब उतना ज़्यादा बेस बन रहा है। इस चीज़ को समझिए, थोड़ा कंसेप्ट को आप समझने की ट्राई करोगे आपको समझ में आएगा, और कुछ ना समझ में आए तो इतना याद रखना, मेटा पोजीशंस पे इंडक्टिव इफेक्ट एक्टिवेट रहता है, mesomeric effect ortho and para पे रहता है, ऑर्थो और पैरा पे। मी-, मीजोमेरिक इफेक्ट को समझ लो वीडियो से वापस देख के, इंडक्टिव इफेक्ट को वापस समझ लो, एसिड बेस क्या काम करता है अच्छे से समझ लो, एंड वही चीज़ों को हर बार आप लगाने की ट्राई करना, ठीक है। यहाँ पे क्या देखना गया है, it is expected that paranitro, paranitrophenol should be lesser acidic.
कम एसिडिक होगा। क्यों? मैं बता चुका हूँ, क्योंकि मीजोमेरिक इफेक्ट वहाँ पे शो हो रहा है तो लेस एसिड होगा। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स को रिलीज नहीं कर पाएगा, हाइड्रोजन को रिलीज नहीं कर पाएगा। But both ortho and para are found equally stable. तो यहाँ पे ऐसा हो जाता है कि ऑर्थो एंड पैरा दोनों स्टेबल पाए जाते हैं। ऑर्थो एंड पैरा, सिर्फ ऑर्थो एंड पैरा, प्लीज़ इस चीज़ को याद रखना, ऑर्थो एंड पैरा दोनों स्टेबल पाए जाते हैं, मेटा नहीं पाया जाता। ऑर्थो पैरा दोनों स्टेबल, पी के वैल्यू दोनों देखो सेम है। द रीज़न मैं समझा चुका हूँ, दोनों जगह पे मीजोमेरिक इफेक्ट शो करेगा। तो ये तो हमें समझ में आ रहा है, अच्छे से क्लियर हो रहा होगा आपको। मेटा इफेक्ट चेंज हो रहा है, देखो क्यों चेंज हो रहा है मैं समझा चुका हूँ, यहाँ पे मीजोमेरिक इफेक्ट एक्टिवेट नहीं है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। लास्ट, लास्ट टॉपिक जो मैं आपको समझाने वाला हूँ इस वीडियो के थ्रू, एंड देन फिर पूरा रिवीजन करते हैं और फिर अप्लाई करने की ट्राई करते हैं कि कितना आपको समझ में आया है। इतनी देर से आप मुझे देख रहे हो, कितना आपको समझ में आया है, ठीक है। देखो कभी-कभी फ्लोरीन लगा रहता है, तो फ्लोरीन जो होता है ना, फ्लोरीन का एक अलग ही है, अलग ही दबाव चल रहा है। वो क्या समझ रहा है अपने आप को, सबसे ज़्यादा स्ट्रांग हूँ मैं, और सच में सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी फ्लोरीन की है। तो फ्लोरीन जब किसी के साथ लग जाता है तो वहाँ पे सिर्फ याद रखना इंडक्टिव इफेक्ट देखना है आपको, वहाँ पे सिर्फ इंडक्टिव इफेक्ट देखो और कुछ मत देखो। प्लीज़ इस चीज़ को याद रख लेना, इंडक्टिव इफेक्ट ही देखो और कुछ मत देखो। चीज़ों को ट्राई करने की ट्राई करते हैं। देखो पहला तो फिनॉल, ये तो चलो साइड में इसको रख दो। यहाँ पे देखो, यहाँ पे ऑर्थो पे लगा है, मेटा पे लगा है, पैरा पे लगा है फ्लोरीन, ठीक है। अब इसको क्लासीफाई करते हैं, चलो ध्यान से देखना। तो यहाँ पे हम ध्यान से देखो, ऑर्थो में क्या हो जाएगा, माइनस आई इफेक्ट शो करेगा, हाँ शो करेगा भाई, माइनस आई इफेक्ट तो शो करेगा। साथ में प्लस एम इफेक्ट शो करेगा, हाँ प्लस एम इफेक्ट भी शो करेगा, मैं समझा चुका हूँ आपको। पर प्लस एम इफेक्ट जो होता है वो स्मॉल एम शो करेगा, क्यों? क्योंकि ये जो फ्लोरीन है वो अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन्स को बहुत कैप्चर कर रहा है, ठीक है। मेटा पोजीशन पे तो आपको तो पता ही है कि मीजोमेरिक ज़ीरो हो जाएगा, इंडक्टिव इफेक्ट शो होगा, माइनस आई इफेक्ट शो होगा। जब हम आ जाते हैं पैरा पोजीशन पे, तो पैरा पोजीशन पे इंडक्टिव इफेक्ट कम हो जाता है, आपको ये चीज़ याद रखना पड़ेगा। इंडक्टिव इफेक्ट बिल्कुल छोटा सा हो जाएगा, इंडक्टिव इफेक्ट का कुछ काम ही नहीं है। सबसे बड़ा कौन सा हो जाएगा, मीजोमेरिक इफेक्ट। तो ये चीज़ों को आपको समझ में आना चाहिए कि किसमें मीजोमेरिक दिख रहा है, किसमें आपको इंडक्टिव दिख रहा है। इस चीज़ को समझोगे, बार बार करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। वीडियोज़ को देखो इफेक्टिवली, आपको समझ में आएगा। पीके वैल्यू क्लियरली सजेस्ट क्या कर रहा है, only role of inductive effect, because mesomeric effect is negligible. यहाँ पे मीजोमेरिक इफेक्ट जो है नेग्लिजिबल है, आपको दिख रहा होगा, मैं समझाया, यहाँ पे मीजोमेरिक कुछ है ही नहीं, यहाँ पे है ही नहीं, यहीं पे सिर्फ मीजोमेरिक इफेक्ट थोड़ा सा दिखने का ट्राई किया है और सब में दोनों में कंपाउंड्स में दिख ही नहीं रहा है। That is high electronegativity of fluorine है, तो इंडक्टिव इफेक्ट Decreases the distance. ये थोड़ा आपको पता होगा, इंडक्टिव इफेक्ट जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ता है वैसे डिक्रीज हो जाता है। तो इसमें इंडक्टिव इफेक्ट बहुत ज़्यादा, बड़ा आई बनाया हूँ, छोटा आई और सबसे छोटा आई, ये चीज़ मैं दिखाने की ट्राई कर रहा हूँ कि इंडक्टिव इफेक्ट कैसे कैसे डिक्रीज हो रहा है। तो स्टेबिलिटी की बात करोगे तो ये सबसे ज़्यादा स्टेबल, देन इसके बाद ये स्टेबल एंड देन ये, ठीक है। आई थिंक क्लियर होगा। चलो आगे बढ़ें। From this example it is clear that mesomeric and inductive effect are clearly demarcated. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि दोनों आपको अलग-अलग देखना पड़ेगा, ठीक है, इतना याद रखिएगा। One thing is observe that one of the essential condition for mesomerism is planarity. बस मीजोमेरिज्म के लिए आप ये इंडक्टिव के लिए हमने देख लिया, मतलब जब भी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत हाई रहेगी तो मीजोमेरिक इफेक्ट कुछ काम नहीं कर पाता, समझो, इतना याद रखो। इंडक्टिव इफेक्ट बहुत ज़्यादा रहेगा तो मीजोमेरिक इफेक्ट कुछ काम नहीं कर पाता। कहाँ पे हमने देखा था, हम देख के आ चुके हैं, ये चीज़ देख के आ चुके हैं। देखो mesomeric effect plus M effect कुछ काम नहीं करेगा, वहाँ पे आपको क्या लेना है, माइनस आई इफेक्ट लेना है, हम देख चुके हैं इस चीज़ को, ठीक है। आई थिंक इतना बहुत आपको क्लियर हो चुका होगा। बट मीजोमेरिक इफेक्ट के लिए एक चीज़ कॉमन होती है, वो होती है प्लेनरिटी। प्लेनरिटी को समझने की ट्राई करते हैं। जैसे जैसे प्लेनरिटी बढ़ती है, देखो प्लेनरिटी जब भी बढ़ता है तो एक प्रॉब्लम आता है और उसको हम बोलते हैं स्टेरिक इनहिबिशन ऑफ रेजोनेंस। इसको क्या बोलते हो आप? स्टेरिक इनहिबिशन ऑफ रेजोनेंस। मतलब रेजोनेंस अगर हो रहा है तो उसको रोकने की ट्राई करता है प्लेनरिटी में अगर मॉलिक्यूल नहीं होता। एक एग्जाम्पल मैं यहाँ पे दूँगा और लेक्चर को यहाँ पे हम लोग एंड करेंगे, ठीक है। An interesting example for this case, देखो यहाँ पे मैंने ये लिया हुआ सिंपल सा, देखो यहाँ पे आपको C S three, C S three and N O two देखने मिलेगा। यही चीज़ चेंज कर दिया है, ये सी एस थ्री को हमने ऑर्थो पोजीशंस पे लगा दिया, मेटा को हटा दिया है। एक चीज़ आपको कॉमनली देखने मिलेगी, देखो पी के वैल्यूज़ दोनों में चेंज हुए, मतलब कुछ तो चेंजेस हो रहा है। अब आपको बताना है कौन मोर एसिडिक है, ये मोर एसिडिक है, क्यों ऐसा? आपके दिमाग में आएगा क्यों ऐसा। तो पहला केस जो देख रहे हो, पहला केस जो देख रहे हो उसमें रिपल्शन हो रहा है। किसके बीच में रिपल्शन हो रहा है? ये सी एस थ्री, ये सी एस थ्री और ये एन ओ टू के बीच में रिपल्शन हो रहा है। एंड ये रिपल्शन की वजह से ये एन ओ टू जो है वो प्लेन के बाहर निकल जाता है। ये सी एस थ्री और ये सी एस थ्री ही रेजोनेट कर रहे हैं। इस चीज़ को समझे आप। यहाँ पे मैंने एग्जांपल्स के थ्रू आपको बताने की ट्राई किया। देखो एन जो है वो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में कुछ काम ही नहीं कर रहे। देखो एन ओ टू कुछ काम नहीं कर रहा है, क्यों? क्योंकि वो प्लेन से बाहर है। काम कौन कर रहे हैं रेजोनेट करने का? यहाँ पे हम देख रहे हैं, आप देखो आपको समझ में आ जाएगा फिगर्स के थ्रू अच्छे से। बट ये सेकेंड स्ट्रक्चर में ऐसा कुछ नहीं होता। क्यों ऐसा नहीं होता? क्योंकि OH की जो साइज़ है ना वो बहुत छोटी होती है। OH की जो साइज़ है वो छोटी होती है, सो नो रिपल्शन। इसकी साइज़ छोटी है, ये बड़े भी हो जाएंगे तो भी रिपल्शंस नहीं हो रहे हैं। एंड दैट इज़ ऑर्थो पोजीशन पे कोई ग्रुप लगा हुआ है तो वहाँ पे आपको एम इफेक्ट जो है वो अच्छे से देखने मिलता है। अच्छे से देखने मिलेगा तो अच्छा खासा एसिड बनेगा और इसीलिए वो मोर एसिडिक है। आई थिंक क्लियर होगा। माइनस आई इफेक्ट की जब भी बात करोगे तो C N N O two fluorine ये वेरी हाई होते हैं। जस्ट हम पीछे देख के आ चुके हैं फ्लोरीन की कितनी माइनस आई इफेक्ट कितना ज़्यादा निकल रहा था, इतना हम देख चुके हैं। तो ये थोड़ा आप बेसिक एग्जाम्पल्स हैं, आप थोड़ा याद कर लोगे चल जाएगा। जहाँ तक मैं सपोज कर रहा हूँ आपको आता ही होगा, बट अभी के लिए जितना याद कर सकते हो उतना याद कर लो। यहाँ चीज़ मैंने वही समझाने की ट्राई की है, यहाँ पे मैंने वही समझाने की ट्राई की है। देखो यहाँ पे एन ओ टू एक्टिवेटेड नहीं था, ठीक है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे सी एस थ्री का रिपल्शन हो रहा था, बट यहाँ पे ऐसा नहीं हो रहा है। देखो यहाँ पे जो है ओ एच जो है ना, ओ एच जो है वो खुद पार्टिसिपेट कर रहा है, दिख रहा होगा आपको यहाँ पे ये खुद पार्टिसिपेट कर रहा है। द रीज़न है उसकी साइज जो छोटी है और खुद पार्टिसिपेट कर सकता है रिंग में, तो ज़्यादा स्ट्रक्चर्स बनेंगे और जितना ज़्यादा स्ट्रक्चर्स बन रहा है वहाँ स्टेबिलिटी आपकी बढ़ती चली जा रही है। ये चीज़ क्लियर हो रहा, ये चीज़ क्लियर हुआ। दूसरा चीज़ क्या हो रहा है कि जैसे हमने देखा था एक स्ट्रक्चर में, क्या इसको बोलते हैं लॉन्ग कॉन्जुगेशन। लॉन्ग कॉन्जुगेशन होगा तो स्ट्रक्चर और ज़्यादा स्टेबल होते चला जाएगा। दैट्स रीज़न ये सबसे ज़्यादा स्टेबल है as compare to this one in terms of acidity. ठीक है, आई थिंक इतना क्लियर हो गया। ठीक है, एक और स्ट्रक्चर देख लो। ठीक है, देखो यहाँ पे हमने क्या लिया है, सिंपल सा एसिड है, उसके साथ हमने एच को लगाया है। दूसरे में एच को रिप्लेस करके हमने क्या सी एस थ्री लगा दिया, पी के वैल्यू चेंज हो गया। अब आपको पता होगा पी के ए जो रहता है वो इंक्रीज होगा तो एसिडिटी कम हो जाती है, क्योंकि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है दोनों। मतलब यहाँ पे एसिड कौन सबसे ज़्यादा है, ये है, ये देखो ये पी के वैल्यू ज़्यादा है मतलब एसिडिक कैरेक्टर्स कम है। यहाँ पे पी के वैल्यू कम है तो एसिडिक कैरेक्टर्स ज़्यादा है। इतना क्लियर हुआ, मतलब ये मोर एसिडिक है। कौन सा मोर एसिडिक है? Formic acid as compare to acetic acid. Clear हुआ? एसिटिक एसिड से फॉर्मिक एसिड मोर एसिडिक कैसे हो सकता है, आपके दिमाग में आना चाहिए, ये क्वेश्चंस पूछा जाएगा। और ऐसा ही करो, अगर ये सी एस थ्री को हम फिनाइल लगा दें तो क्या बन जाता है, बेंजोइक एसिड। तो यहाँ पे अगर मैं स्टेबिलिटी की बात करूँ तो सबसे पहले आपका आ जाएगा बेंजोइक एसिड। ठीक है, benzoic acid is more stable than हमारा क्या था, फॉर्मिक एसिड।
एंड देन आएगा सबसे बाद में क्या आएगा, एसिटिक एसिड। क्यों ऐसा हो रहा है देखने की ट्राई करते हैं एक एक करके, ठीक है। तो पहले तो हम बात करते हैं, देखो बेंजोइक एसिड की ट्राई करते हैं। बेंजोइक एसिड में आप देखोगे क्रॉस कॉन्जुगेशन हो रहा है, यहाँ पे दिखा आपने, ये देखो ओ एच जो है वो हमने देखा था क्रॉस कॉन्जुगेशन होता है, खुद इलेक्ट्रॉन्स यहीं पे रेजोनेट होते हैं ओ के साथ, और इसको बोलते हैं stabilization of benzoate ion. Benzoate ion जो है वो स्टेबलाइज हो गया। पर इसमें एक इशू है, एक इशू क्या है, रिंग भी एक्टिवेट हो जाती है उस टाइम पे, रिंग भी एक्टिवेट, तो यहाँ पे इसीलिए नाम क्या है, क्रॉस कॉन्जुगेशन, क्योंकि एक कॉन्जुगेशन तो यहाँ पे हमारा बेंजोएट आयन के साथ हो रहा है और एक कॉन्जुगेशन बेंजीन के साथ हो रहा है, तो ये क्या कर देता है, डिस्टेबलाइज करता है, फिर ये स्टेबलाइज करता है, और ऐसे चलता रहता है, चलता रहता है। इस चीज़ को समझ लिए। तो मतलब ये चीज़ हमें समझ में आया कि बेंजोएट आयन जो है वो स्टेबलाइज कर रहा है क्या, मीजोमेरिक इफेक्ट कार्बनिक ग्रुप में, और एसिडिक एसिड में देखो बेंजोएट आयन जो है वो स्टेबलाइज कर रहा है बाय मीजोमेरिक इफेक्ट, इतना हमें क्लियर होगा। Carboxyl group is an as in acetic acid, but यही चीज़ अगर मैं बात करता हूँ डिस्टेबलाइज कर रहा है क्रॉस कॉन्जुगेशन को, जस्ट मैं यही आपको यहाँ पे बताया हूँ। देखो यहाँ पे कार्बोक्सिलेट आयन जो है वो क्या कर रहा है, अपने आप को स्टेबलाइज कर रहा है खुद में रेजोनेट करके, ठीक है, मतलब खुद का कॉन्जुगेशन कर रहा है। पर यहाँ पे वो चीज़ नहीं हो रहा है। देखो ये चीज़ रिंग भी उसके ऊपर इफेक्ट डाल रही है, उसको बोल रहे हैं हम लोग क्रॉस कॉन्जुगेशन, क्योंकि एक रिंग कॉन्जुगेट कर रहा है और एक हमारा एसिटेट आयन कर रहा है। ये चीज़ आपको समझ, बेंजोएट आयन कर रहा है, ये चीज़ आपको बहुत अच्छे से समझ में आए होगी। तो एक स्टेबलाइज कर रहा है, दूसरा डिस्टेबलाइज कर रहा है, and that is why benzoic acid is more stronger as compare to acetic acid, क्योंकि एसिटिक एसिड में ऐसा कुछ देखने नहीं मिलता, तो इसलिए बेंजोइक एसिड में जैसे ही डिस्टेबलाइज होता है फिर वापस स्टेबलाइज हो जाता है और ऐसे चलता रहता है। ये मोर स्ट्रॉन्गर है देन फॉर्मिक एसिड। तो हमें समझ में आया क्या है ऐसे, but less stronger than formic acid. तो ये ऐसा कुछ बनेगा, फॉर्मिक एसिड, देन फिर क्या बनेगा हमारा बेंजोइक एसिड, देन क्या बनेगा आपका एसिटिक एसिड। ये थोड़ा याद रखना, रीजंस मैंने यहाँ पे बताने की ट्राई की है। आई थिंक आपके लेवल पे नहीं जा रहा है, आप नहीं समझ पा रहे हो, चल जाएगा, कोई इशू नहीं है, बट जो हमने पीछे पढ़ा हुआ है उन चीज़ों को आपको याद रखने की ट्राई करनी है, ठीक है। आई होप इतना मैं क्लियर होऊंगा। एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा कि एक चीज़ आप दिमाग में अपने डाल लेना, एक चीज़ अपने दिमाग में इस चीज़ को आप हमेशा रखना कि एक चेंजेस यहाँ पे आपको देखने मिलेंगे। देखो ऑर्थो नाइट्रो के बारे में मैंने यहाँ पे क्यों लिखा है, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट जो है आपको नोट करके रखना है इस चीज़ को, अपने दिमाग में इस चीज़ को डाल दीजिए। क्या हो रहा है देखो, यहाँ पे इसमें से आपको एसिडिटी बतानी है, कौन सबसे ज़्यादा एसिडिक होगा, ध्यान से समझने की ट्राई करो। माइनस आई इफेक्ट मैंने सिखाया था आपको, माइनस आई इफेक्ट शो होगा तो एसिडिक प्रॉपर्टी बढ़ जाएगी। तो यहाँ माइनस आई इफेक्ट मतलब सबसे ज़्यादा एसिड अप्लाई कर रहे हैं हम लोग। हाँ, यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे प्लस आई इफेक्ट शो हो रहा है, देख रहे हो, प्लस आई इफेक्ट मतलब इलेक्ट्रॉन को डोनेट करने वाला है, तो प्लस आई इफेक्ट। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये जो है लेस एसिडिक होगा क्योंकि प्लस आई इफेक्ट है। यहाँ पे माइनस आई इफेक्ट तो मोर एसिडिक होगा, और ये तो नॉर्मल है ही। यहाँ पे हम चीज़ों को अप्लाई कर रहे हैं, ध्यान से देखने को ट्राई करो, हम यहाँ पे चीज़ों को अप्लाई कर रहे हैं। That's enough for this lecture. I hope ये लेक्चर आपको पसंद ज़रूर आया होगा। एक बार हम रिवीजन कर लेते हैं हमने क्या-क्या पढ़ा हुआ है इस लेक्चर के अंदर, ठीक है। एक बार रिवीजन कर लेते हैं हमने क्या-क्या चीज़ें पढ़ी हुई हैं इस लेक्चर के अंदर। स्टार्टिंग टू एंड मैं आपको एक बार रिवाइज करा देता हूँ। आई होप मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगा, जब भी इस लेक्चर को देख रहे हो तो बार-बार एक लगातार मत देखो, आप ब्रेक्स ले लेके इस चीज़ों को पढ़ सकते हो, तो आई थिंक वो ज़्यादा बेटर रहेगा जहाँ तक मैं जानता हूँ। नहीं तो प्रॉब्लमेटिक हो जाएगा आपके लिए, क्योंकि आप उतने बड़े लेवल तक आप पढ़ नहीं पाओगे, ठीक है। इतने बड़े लेवल तक आप पढ़ने जाओगे तो प्रॉब्लमेटिक प्रॉब्लम हो जाएगी आपके लिए। तो हमने इनिशियली देखा क्या organic कंपाउंड्स क्या होते हैं, इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स क्या होते हैं। आई थिंक आपको ये क्लियर होगा। नेक्स्ट थिंग मैंने बताया कि इतने सारे organic कंपाउंड्स क्यों बनते हैं धरती पे, आज इतने सारे organic कंपाउंड्स क्यों हैं, तो हमने एक प्रॉपर्टी पढ़ी थी कैटिनेशन, उसकी वजह से ये सब चीज़ें हो रही हैं। organic कंपाउंड का हमने नेचर देखा कि organic कंपाउंड का नेचर क्या होता है। आई थिंक मैंने समझा दिया था आपको, कोवेलेंट होता है, इसीलिए बॉन्ड्स कभी भी रेजोनेट नहीं होते, मूव नहीं होते, ये चीज़ हमने देख लिया। अब मूव नहीं होते तो कुछ चीज़ें लेके आती हैं, तो इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट आती है। इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट में ये इलेक्ट्रॉन मूव करने लगते हैं, तो इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट किस टाइप के होते हैं, तो हमने देखा था परमानेंट होते हैं, टेम्पररी होते हैं। इसको मैंने याद करने का भी ट्रिक आपको दिया है। इंडक्टिव, मीसोमेरिक, हाइपर कॉन्जुगेशन हमने सीख लिया। टेम्पररी क्यों नहीं सीखा, क्योंकि वो किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है बेटा, वो किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, रिएजेंट्स के ऊपर, और रिएजेंट जैसा होगा वैसा वो शो करेगा, तो रिएजेंट के ऊपर डिपेंड करेगा। वो हर एक रिएक्शन में अलग-अलग मेथड्स लग जाती है। पर हमें याद रखना, जितने भी कंसेप्ट हैं organic chemistry में, जब भी पढ़ोगे, जो भी चीज़ें पढ़ोगे, वो सिर्फ ये तीन चीज़ों पे डिपेंड होती हैं। कोई भी रिएक्शन ये तीन चीज़ों पे ही सॉल्व किया जाता है। अपने दिमाग में इस चीज़ को डाल दो। इंडक्टिव इफेक्ट हमने सीख लिया। इंडक्टिव इफेक्ट में मैंने आपको सारी चीज़ें समझाई, क्या इंडक्टिव इफेक्ट होता है, plus I effect, minus I effect क्या होते हैं, कि कैसे किसे फैक्टर्स पे वो डिपेंड करता है, तो वो हमने देखा हुआ है कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पे डिपेंड करता है, एस कैरेक्टर पे डिपेंड करता है, ऑक्सीडेशन पे डिपेंड करता है। ये चीज़ हमने बहुत डिटेल में पढ़ ली है।
देन मैंने कुछ आपको बताया होगा कि रोल क्या है इंडक्टिव इफेक्ट का, तो रोल्स हमने देखे हुए हैं कि रिएक्शंस नहीं होगा अगर इंडक्टिव इफेक्ट नहीं होगा, तो वो भी चीज़ें हमने देख ली हैं। और भी चीज़ें मैंने बताया था कि बॉन्ड बॉन्ड मोमेंट कैसे होता है, and same goes with dipole moments कैसे पॉसिबल हो पा रहे हैं। तो डायपोल मोमेंट्स का मैंने फ्लोरीन एंड ऑल का एग्जांपल्स आपको दिया था। आप रिएक्शंस देख, आप पूरा वीडियो देखोगे आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। फिर हमने देखा कि हेड ऑन हेड कोलिजन हो रहा है तो सिग्मा बॉन्ड फॉर्मेशन होता है और इसीलिए वो लोकलाइज रहता है और इसीलिए कभी भी बॉन्ड मूव नहीं हो पाता, सिग्मा बॉन्ड कभी टूटता ही नहीं है, मूव ही नहीं हो पा रहा है। बट ऐसा नहीं होता है पाई बॉन्ड में, पाई बॉन्ड तो आराम से फ्रीली मूव कर रहा है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे देखो, यहाँ पे वो कार्बन के इन्फ्लुएंस में नहीं आता। वीडियो देखना, वीडियो देखना आप, आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो यही चीज़ को, इसी प्रोसेस को हमने क्या बोला, ये जो पाई बॉन्ड है वो डीलोकलाइज होता है, एक जगह से दूसरी जगह पे जा सकता है। क्यों? क्योंकि वो इन्फ्लुएंस में नहीं है कार्बन के, और इसी प्रोसेस को हमने मीजोमेरिज्म बोला था। मीजोमेरिज्म का एक्सटेंशन हो जाता है, मतलब एक नंबर पे नहीं होता वो दूसरे नंबर्स पे चेंज हो जाता है। मतलब समझो एक दो यहीं पे हो जाए अगर मोमेंट तो इसको हम बोलेंगे मीजोमेरिज्म। पर एक दो के बजाय ये कहाँ पे चार देखने मिलता है, एक और चार पे देखने मिलता है, तो ये एक्सटेंड हो गया है। वीडियो देखोगे आपको समझ में आएगा। तो इसको ही हम बोलते हैं क्या, कॉन्जुगेशन। फिर कॉन्जुगेशन मैंने और डिटेल में पढ़ाया था आपको। मेसोमेरिक इफेक्ट मैंने आपको बताया कि मेटा पोजीशंस पे क्यों नहीं होता, क्योंकि जब हम रेजोनेट कराते हैं तो मेटा पोजीशन पे कभी भी चार्ज ही नहीं बनते, ऑर्थो एंड पैरा पे ही बनते हैं। मैंने यहाँ पे फिगर्स के थ्रू आपको बताया था। तो मेटा पोजीशन खाली रहता है और वहाँ पे सिर्फ इंडक्टिव इफेक्ट शो करता है। याद रखना, मेटा पोजीशन कभी कभी भी मेटा जो होता है एक्टिवेट नहीं होता है मीजोमेरिज्म के लिए। मेटा पोजीशन कभी भी एक्टिवेट नहीं होता मीजोमेरिज्म के लिए। देन हमने कुछ सिम्बॉल्स देखे, आई थिंक ये सब चीज़ें आपको क्लियर होंगी। कंडीशंस देखा, कॉन्जुगेशन क्यों हो सकता है, तो प्लेनरिटी हमने देख दिया। सेम मैंने आपको लास्ट में अभी जब कंपेयर कर रहा था तो मीजोमेरिज्म में भी आपको समझाया कि प्लेनरिटी बहुत मच इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन होगा तभी तो पाई बॉन्ड बनेंगे, और एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन होगा तभी तो पाई इलेक्ट्रॉन का डीलोकलाइजेशन कराओगे और उसको ही तो मीजोमेरिज्म हम बोल रहे हैं, समझ रहे हो। इसके बाद हमने और भी चीज़ें देखी कि कब इफेक्टिव हुआ, कब मीजोमेरिज्म या कंजक्शन सॉरी कॉन्जुगेशन जो है वो इफेक्टिव नहीं होगा, ये सब चीज़ें हमने देखा। रोल क्या होता है कॉन्जुगेशन का, वो चीज़ मैंने आपको बताया। रोल में हमने देखा हुआ है कि बॉन्ड, बॉन्ड लेंथ को ये समझाता है, बॉन्ड लेंथ को तो हमने सिंगल बॉन्ड लेंथ ऐसे ही समझा, डबल बॉन्ड लेंथ को अच्छे से मैंने आपको बताया, सिंगल बॉन्ड लेंथ और डबल बॉन्ड लेंथ समझा, क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, कुछ एग्जाम्पल्स के थ्रू मैंने आपको समझाने की ट्राई किया। आई थिंक ये सब चीज़ें बहुत क्लियर होंगी आपके लिए, ठीक है।
नेक्स्ट हमने ऐसे ही चीज़ों से फिर हमने देखा है हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन, ये किसका पार्ट है, सेकेंड इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन मेसोमेरिज्म का। हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन से हमने एक और टर्म लेके आए जिसको हम क्या बोल रहे हैं, रेजोनेंस स्टेबलाइजेशन एनर्जी, ये चीज़ हमने सीख लिया। ये सब बेसिक चीज़ें हैं जो आपको काम आएंगे। रेजोनेंस स्टेबलाइजेशन एनर्जी कैसे हम क्या करते हैं, उसको कैलकुलेट करते हैं, वो कैसे आपने सीखा, वो भी चीज़ें हमने देख लिया है। एसिडिक, जैसे कि मेसोमेरिज्म हमेशा ज़्यादा करके एसिडिक कैरेक्टर्स और बेसिक कैरेक्टर बताता है, क्यों बताता है वो चीज़ हमने सीखा। सेम गोज विथ, यही अब याद रखना, कार्बोक्सिलिक एसिड के एग्जाम्पल्स के थ्रू मैंने सिखाया ये सब चीज़ें आपको, कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ पे बहुत सारे आपको बताए। लास्ट में हम जैसे ही चालू करते गए लेक्चर्स, हम आ गए हाइपर कॉन्जुगेशन की तरफ, जो तीसरा था परमानेंट रूल, यहाँ पे हमने हाइपर कॉन्जुगेशन समझा। हाइपर कॉन्जुगेशन याद रखना इंडक्टिव से स्ट्रॉन्गर क्यों हो वो चीज़ मैंने बताया, और हाइपर कॉन्जुगेशन से भी ज़्यादा स्ट्रॉन्गर कौन है, मीजोमेरिज्म, वो भी मैंने आपको समझाया। सेम गोज विथ कुछ एग्जांपल्स बताने के बाद मैंने हाई रिवर्स हाइपर कॉन्जुगेशन आपको समझाया। बेकर नाथर इफेक्ट आपके लेवल पे उतना पढ़ना नहीं है, बट आपको मैंने बोला कि यहाँ पे भी हाइपर कॉन्जुगेशन शो होता है, किसमें, टॉलविन में, वो चीज़ हमने देखा। फिर कंपैरिजन जो आपको याद करनी है, क्यों, क्योंकि 12th लेवल पे ये सब क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तो प्लस आई माइनस आई कौन से ग्रुप शो करते हैं और क्या शो शो कर सकते हैं, एसिड एंड ऑल पीछे हम देख के आ चुके हैं, उस चीज़ को अप्लाई कर सकते हो आप। माइनस आई एंड ऑल को देख चुके हैं। जब प्लस एम इफेक्ट और माइनस आई इफेक्ट शो करेगा तो किसको आप समझोगे, तो हमेशा प्लस एम को समझोगे। अगर यही चीज़ हो जाए माइनस आई इफेक्ट शो कर रहा है और प्लस एम इफेक्ट शो कर रहा है, पर ग्रुप्स ये हैं, देखो ग्रुप ये हैं, तो किसको आप समझ लोगे, तो किसको समझना है आपको, इसको समझना है। ये चीज़ें मैंने बहुत अच्छे से आपको समझाया है, ठीक है। आई थिंक इतना आपको बहुत अच्छे से क्लियर होगा। देन हमने रिलेशनशिप समझा कि मीजोमेरिज्म और इंडक्टिव इफेक्ट का क्या होता है, प्रिंसिपल एंड वाइस प्रिंसिपल वाला जस्ट मैंने आपको स्टोरी सुनाई है, वो चीज़ बहुत आपको अच्छे से क्लियर होगी, ठीक है। एंड यही आगे आगे चलते चलते हमने बताया कि स्टेरिक हिंड्रेंस की वजह से भी कुछ चीज़ें कभी-कभी नहीं हो पाती हैं। जस्ट मैंने यहाँ पर रिएक्शंस आपको स्टेबलाइज करके बताया। इतने लेवल पर भी नहीं आप पहुँच पा रहे हो तो भी चल जाएगा, कोई इशू नहीं है, बट आपको इतना आना चाहिए, ठीक है। I think that will be enough for this video.
Thank you so much. मैं चाहता हूँ कि अगर आपको ये वीडियो लगी है अच्छी तो ज़रूर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। मे बी कोई ऐसा स्टूडेंट होगा जिसको इस वीडियो की रिक्वायरमेंट होगी। एंड टेलीग्राम चैनल पे आप हमें ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पे आप hand written note, previous year questions और बहुत सारे पीडीएफ्स आपको मिल जाएंगे। इस लेक्चर के भी पीडीएफ आप वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हो। ऑलमोस्ट 500 स्टूडेंट पहले से ही कनेक्टेड हैं, तो आप जाइए टेलीग्राम पे सर्च कीजिए get a reaction और इस फैमिली का आप भी मेंबर बन जाइए। आगे बढ़ते हैं कि ये हमें, मैं एक चीज़ आपसे बोलना चाहूँगा कि सब्सक्राइब तो हमें 93% स्टूडेंट्स ने नहीं किया है। आप वीडियोस देख रहे हो उसमें से सिर्फ 6% स्टूडेंट ने सब्सक्राइब किया हुआ चैनल। ये आप समझिए मेरे एफर्ट्स लग रहे हैं, प्लीज़ आपको सिर्फ सब्सक्राइब करना है, चैनल को लाइक करना है। अगर आपके लिए यूजफुल लग रहा है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। उनके लिए मे भी शायद कोई ये एक हेल्पफुल हो जाए, एक हेल्पफुल वीडियो हो जाए कि मे भी शायद उनके मार्क्स को एनहेंस कर दे, उनके एग्जाम के प्रिपरेशंस को बूस्ट करने के लिए। Thank you, thank you so much and ऐसे ही सपोर्ट करते रहना। कुछ भी डाउट होता है तो ज़रूर मुझे आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। Thank you, thank you very much.